दौलतमन बनने के दो रास्ते हैं एक तो लौटरी लग जाना, दूसरा इन्वेस्टमेंट अब लौटरी लगने के चांसे इस तो बहुत कम है लेकिन इन्वेस्टमेंट के जरीए पैसे का धेर लगाया जा सकता है लेकिन उसपे भी ये परिशानी है कि कौन सरदत पाले रोज एक नई आडवाईस मिलती है और कन्फूजन और बढ़ जाती है और अगर हिम्मत करके इन्वेस्टमेंट की गलियों में निकल भी जाते हैं तो भी ये सवाल है कि पैसे डाले कहा जाए जब बात होती है इन्वेस्टमेंट की तो हम लोग हद से हद FD में पैसा डाल देते हैं या फिर म्यूचल फ़ंट और कोई शेर्स में इन्वेस्ट करनी की बात होती है तो हम जोतीशियों के पास चले जाते हैं कि बाबा कौन से शेर में पैसा लगा है और आप बाबा के mutual funds की SIP बन जाते हैं बाबा उसी गाड़ी में घुमने लगते हैं जो आप कुछ आईए थी उसी घर में जो आप कुछ आईए था उसी life partner के साथ चलिए छोड़िए असल में टिप देने वाले बहुत हैं और उससे जादा लोग guarantee देते हैं लेकिन पैसा डूब गया तो आप phone मिलाते रह जाओगे लेकिन कोई जवाब नहीं मिलेगा इंवस्टमेंट की गलियों में तीन सवाल पीछा नहीं छोड़ते पैसा कहां लगाना है रिस्क कैसे कम करना है और कोई simple सा system है या नहीं इसको follow करके आप investment के जरीए अच्छे returns कमा भी पाएं तो डेविड मेकिन की ये किताब आपके लिए लेकर आ रही है simple समाधान How to grow your own money इसके तरीके बहुत ही simple है आपका डर खत्म कर देते हैं और आपके पैसे ऐसी जगह लगवाते हैं जहां बहतर return मिल सके और risk कम हो सके ये आपको अलादिन का चिराग नहीं देते बलकि ऐसी समझ देती हैं जिससे आप खुद अलादिन के चिराग बन सकते हैं आपको पता चलता है कि पैसे से पैसे का धेर लगाया जा सकता है और ये उतना मुश्किल भी नहीं है हाँ आज 100 रुपे डालके परसों लाग बनाने का सपना मत देखिएगा नहीं तो आपका दिल तूट जाएगा डेविट मेकिन आपके पैसों की जिम्मदारी आपको बहतर तरीके से समझा कर आपको एक नई दिशा देंगे पैसों को और इन्वेस्मेंट को देखने का एक नया नजरिया देंगे और बताएंगे कि आपने जो सपना देखा है अच्छे घर, अच्छी गाड़ी और अच्छी जिंदगी का उस सपने में आप समझदारी से भरे फैसलों से रंग कैसे भर सकते हैं मैं हूँ आरजे शांतनू और आप सुन रहे हैं तो फटाफट तयार हो जाएए इन्वेस्ट करके दौलत बनाने के लिए मेरे साथ बूलिए मैं इन्वेस्मेंट से डरूंगा नहीं अपने फैसले खुद लूंगा और बहुत दौलत कमाऊंगा आईए सीखते हैं अपना पैसा खुद कैसे ग्रो करना है ये किताब पैसों के बारे में है जी हाँ सही सुना आपने ये किताब आपके पैसों के बारे में है और ये किताब बताती हैं कि आप अपने पैसों को grow कैसे कर सकते हैं चाहें आपके पास कम amount में cash हो या फिर जादा amount में लेकिन cash के साथ हमेशा एक दूबिधा रहती है कि उस cash के साथ क्या किया जाए ये बेहत जरूरी है कि आप इसका सही फैसला ले क्योंकि आप अपने पैसे के साथ आज जो कुछ भी करेंगे उसका आपकी future lifestyle पर गहरा असर पड़ेगा आप चाहें तो अपने पैसों को अपने बिस्तर के नीचे भी रख सकते हैं मगर सच यही है कि आप अपने पैसों से पैसा बनाना चाहते हैं जो सिर्फ उन्हें कहीं invest करके ही हो सकता है investing मुश्किल नहीं है invest करने का objective हमेशा यही रहता है कि कुछ पैसे से शुरू करके उनसे ज्यादा पैसे बनाये जाए लोगों को लगता है कि पैसा कमाने के लिए आपको कोई नौकरी करनी पड़ती है जिसमें आपका employer आपको आपके time के बदले salary देता है लेकिन आप उसके बदले अपने time का सौधा कर रहे होते है पता नहीं ये बात practice में है या नहीं अगर theory के हिसाब से आप अपना जितना ज्यादा time invest करेंगे उतना ही ज्यादा आप पैसा कमाएंगे लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि आप तो पैसों के लिए काम कर ही रहे हो लेकिन साथ साथ पैसा भी आपके लिए काम कर रहा हो तो कितना अच्छा होगा investing यानि invest करने का मतलब ही यही है कि आपका पैसा आपके लिए काम करें ये पूरी किताब सिर्फ इसी skill set को develop करने के लिए dedicated है तक ही आप अच्छी investment और बुरी investment के बीच के फर्क को समझ पाए अगर आप ऐसा करने में काम्याब हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि आप एक bright future की तरफ बढ़ रहे हैं और खुशी की बात यह है कि आपको ऐसा करने के लिए एक financial expert होने की जरूरत भी नहीं है हाँ इतना जरूर है कि इस रास्ते पर चलते हुए आपको कुछ technicalities के उपर ध्यान देना होगा लेकिन आप फिक्र मित कीजिए इस रास्ते पर चलते हुए आपको जो भी financial benefit होगा वो इस कभी कबार होने वाले सरदत की यादों को पूरी तरह भुला देगा मैं अपनी presentations में अकसर कहता हूँ कि शांदार खाना बनाने के लिए आपको दुनिया का बहतरीन शेफ होने की जरूरत नहीं है सिर्फ basics अच्छे होने चाहिए जिन principles के उपर investing के दुनिया काम करती है वो बेहत सीधे हैं लेकिन बहुत से लोग investing के दुनिया से इन दो कारणों की वज़े से दूर रहते हैं पहला मैं अपना पैसा खोना नहीं चाहता और दूसरा मेरे पास वक्त नहीं है लेकिन ये दोनों ही कारण investing को लेकर बनी हमारी गलत धालनाओं की वज़े से पैदा होते हैं तो आईए आगे बढ़ने से पहले मैं आपकी इन ही गलत धालनाओं को दूर करता हूँ लोगों के अंदर अपने पैसों को खोने का डर होता है और वो इसलिए ऐसी किसी भी activity से दूर रहते हैं जो उनके पैसों को risk में डाल सकती है ये बात सच है कि investing के अंदर risk होता है लेकिन risk तो हर चीज में होता है सडक पार करने में भी risk है क्या पता आपको कोई गाड़ी टक्कर मार जाए और इस दुरगटना का परिणाम कितना serious हो सकता है ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं मगर इसके बाभजूद हम हर रोज सडक पार करने के लिए तयार रहते है लेकिन क्या आप जानते है जब हमें पहले से ही किसी खत्रे के बारे में पता होता है तो हम साबधान रहकर उस खत्रे की संभावना को कम कर देते है जैसे सडक पार करने के लिए पहला कदम उठाने से पहले हम दाएं बाएं देखते हैं कि कोई गाड़ी तो नहीं आ रही हम दूर के ट्राफिक के आवाज भी सुनते हैं जो इतना दूर होता है कि हमें नजर नहीं आ रहा होता और उसके बाद हम जेबरा क्रॉसिंग का इस्तमाल करते हुए सड़क पर चलन इन्वेस्टिंग के साथ भी ऐसा ही होता है एक सक्सेस्फुल इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर के लिए सबसे जरूरी क्राइटीरिया हैं कि वो हर खत्रे के प्रती अवेर हो और सबसे ज्यादा जरूरी बात ये हैं कि उसे ये पता होना चाहिए कि हर तरह के खत्रे को मैन नए अफसर पैदा करती है, नहीं समझे, चलिए कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ, मान लीजे कि एक investment है जो आपको हर साल 5% का rate of interest देने की guarantee देती है, इसका positive point ये है कि ये completely risk free है, मगर आप इस investment में 5% से ज़ादा earn नहीं कर सकते, जो कि इस investment का सबसे बड़ा negative point है, लेकिन अगर कोई भी rate of return guarantee नहीं होगी, तो आपके पास इसे investment पर 5% से भी ज़्यादा कमाने का अफसर होगा, अगर आप भी एक successful independent investor बनना चाहते हैं, तो आपको इस तरह के चोटे बड़े risk से दूर भागने की जगह है, उन्हें गले लगाना सीखना ही होगा, इसके बाद आते हैं investing को लेकर बनी दूसरी गलत धारना पर, लोगों को लगता है कि investment करने में बहुत time लगता है, जो उनके पास नहीं है, लेकिन मैं पूछता हूँ कि investment से जो benefits हमें मिलते हैं, क्या उसके बदले हमारा उस investment पर हमारी time को खर्श करना, हमारी लिए फायदे का सौधा हैं? नहीं, मेरे इसाब से तो बिल्कुल भी नहीं, investing का मतलब है अपने पैसों को अपनी लिए काम पर लगाना, अगर आप कहां investment करनी है, यही decision लेने में बहुत ज़ादा time लगाएंगे, तो आप invest करने से पहले ही अपने उसके एक incentive को खोव देंगे, चलिए इस बात को भी मैं आपको एक example के थूँ समझाता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, अगर आपसे यह कहा जाएं कि एक investment आपको next year 1000 डॉलर की return दिलबा सकती है, तो आप उस investment को करने का decision लेने में maximum कितना time लगाएंगे, सोचे सोचे, क्या हुआ, कुछ समझ नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, मैं इसे आपके लिए थोड़ा simplify कर देता हूँ, अगर 1000 डॉलर की return के investment का decision लेने में आपको केवल आदा घंटा लगता है, तो ये एक फायदे का सौधा माना जा सकता है, लेकिन अगर इसके लिए आप पूरा महिना लगा देते हैं, तो इसका मतलब यही होगा कि आप invest नहीं कर रहे हैं, बलकी ज्यादा पैसे कमाने के लिए आप एक part-time job और कर रहे हैं, ऐसा ना हो, इसके लिए आपको investment से हुने वाले benefits, और उस investment को करने में लगने वाले time के बीच संतुलन बनाना सीखना होगा, अब आई मेरी बात समझ में, क्या कहां आपने, तो अच्छा, थोड़ी-थोड़ी समझ में आई, डोंट वारी, अब इसे आपको एक आसायन से example से समझाने की कोशिश करता हो, मान लीजिए, मान लीजिए, आप 30 गंटे में 2000 डॉलर कमाते हैं, लेकिन अगर आप 1000 डॉलर की रिटर्न के इन्वेस्टमेंट प्लान में इन्वेस्ट करने का डिसिजन लेने में 30 गंटे लगाएंगे, तो ये एक घाटे का सोधा होगा, लेकिन अगर इसी इन्वेस्टमेंट प्लान की रिटर्न, 1000 की जगा 4000 होती, तो इस पर अपनी 30 घंटे खर्श किये जा सकते थे क्योंकि रिटर्न हमेशा उस पर खर्श किये गया आपकी टाइम की कीमत से जादा ही होनी चाहिए अब अगर इन्वेस्टिंग को लेकर आपकी सभी गलत धारनाएं दूर हो गई हो तो आईए अब एक नए टॉपिक पर बात करते हैं ये टॉपिक इन्वेस्टर से संबंदित है इसमें हम एक इन्वेस्टर को कैसा होना चाहिए इस पर बात करेंगे एक investor independently भी invest कर सकता है और वो इस काम के लिए किसी की service भी ले सकता है जब बात investment decisions लेनी की हो तो life के अन्य कई कामों की तरह इन्हें दो तरह से लिया जा सकता है पहला do it yourself यानि कि आप ये खुद करेंगे और दूसरा है GSI यानि getting someone in यनि कि इस काम के लिए किसी expert को आप hire करेंगे मान लीजे कि आपके living room को paint करनी की जरूरत है अगर आप ये काम खुद करनी की सोच रहे हैं तो इसमें आपका बहुत समय जाएगा और ये भी हो सकता है कि आपकी painting skills काम को perfectly करनी के लिए उतनी improved ही नहीं है अगर किसी दूसरे से ये काम करवाने में भी एक दिक्कत है और वो ये हैं कि वो अपनी services के लिए आपको charge करेगा अब मान लीजे कि आप GSI वाली approach चुनते हैं यनि आप इस काम के लिए किसी को hire करते हैं तो आपको इसके लिए दो बातों पर बहुत अच्छे से convince होना होगा पहला ये कि वो आपका बहुत सारा time बचाएंगे और दूसरा ये कि वो आपसे अच्छा काम करेंगे investing भी इससे बहुत ज़्यादा अलग नहीं है सवाल वहीं उठता है कि ये आपको खुद करनी चाहिए या किसे और से करवानी चाहिए लेकिन इस stage के उपर ये similarity खत्म हो जाती है आप अपने living room को नया look देने के लिए एक decorator को contact करते हैं और देखते हैं कि उसकी fees fixed हैं और advance में pay करनी है decorator कहता है कि color scheme क्या रहेगी और किस quality और brand के paint खरीदने है और क्या material इस्तमाल करना है ये सारी चीज़े वो तै करेगा इससे या तो आपका living room बहुत शांदार लगने लगेगा या फिर ये भी हो सकता है कि वो जैसा है उससे भी बहुत जादा खराब लगने लगे लेकिन दोनों ही condition में आपको इस decorator को fees तो देनी ही पड़ेगी अब बताइए इस deal को लेकर आपको कैसा महसूस हो रहा है ऐसे ही same offer आपको तब मिलती है जब आप अपना पैसा किसी और को invest करने के लिए कहते है वो आपका पैसा सही जगह invest करे या ना करे आपको इस investment पर अच्छी return मिले या ना मिले आपको उन्हें उनकी service के बदले payment तो करनी होगे क्या आप किसी ऐसी दूसरी industry के बारे में सोच सकते है जो कहती है कि आप जो चाहते हैं वो आपको मिले या ना मिले मगर आपको उनकी service के लिए उन्हें पैसे देने होंगे यहाँ चिंता का विशह ये है कि financial sector अपनी services की ऐसी value set करने में पूरी तरह कामियाब हो चुका है चलिए अब फिर से मेरे एक प्रशन का जवाब दीजिए आपके पास एक लाग डॉलर हैं और आप इसे invest करके इससे अगली 20 सालों में एक अच्छा खासा amount बनाना चाहते हैं तो आप मुझे बताइए कि अगर आप investing में किसी की मदद लेते हैं तो आप उसे कितने पैसे देने के लिए तयार होंगे अगर आप एक financial advisor की service लेते हैं तो अपनी service के लिए आपसे एक fees चार्ज करेंगे हो सकता है ये fees पूरे fund की value का 1% हो एक लाग डॉलर के हिसाब से ये amount होगा 1000 डॉलर एक लाग डॉलर पर 1000 डॉलर खर्षना ज़्यादा बुरा नहीं लगता है ना लेकिन ये बात यहां इतने पर ही खत्म नहीं होती इसके बहुत ज़्यादा chances है कि वो advisor आपके इन पैसों को कही invest करने के लिए आगे एक fund manager को देगा जो आपकी fund value पर अपनी 1% annual fees के साथ साथ कुछ 0.5% administration charges भी लगाएगा जो कुल मिला कर 50000 डॉलर हो जाते हैं ये amount ज़्यादा तो हैं लेकिन बात 1,00,000 डॉलर की fund value की हो रही है तो उस पर 50000 डॉलर खर्षे जा सकते हैं मगर ये खर्षा इतने पर ही आगर नहीं रुप जाता अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो इस कहानी का सबसे बड़ा twist है ये 50000 डॉलर का खर्षा आपको अगले 20 सालों तक हर साल करना होगा जो कुल मिला कर 50,000 डॉलर बैटता है यानि जितना पैसा आप इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं उसका आधा अमाउंट आप उसे इन्वेस्ट करने पर खर्ष कर देंगे और अगर आपके एक लाग डॉलर बढ़कर उससे जाधा हो जाते हैं तो ये 50000 डॉलर का अमाउंट भी बढ़ जाएगा तो अगर आप सचमुच इस काम के लिए किसी को हायर करने का सोच रहे हैं तो अच्छी तरह सोच समझ करें फैसला लीजिए क्या आपने नोटिस किया कि ये एक्जाम्पल यहां एक इंडिपेंडेंट इंवेस्टर होने के सबसे बड़े अड़ांटेज को हायलाइट कर रहा है इससे आप एडवाईजर को भारी भरकम फीज देने से तो बच्छी जाएंगे और साथ ही आपका आपके फैनाइंसेस पर पूरा कंट्रोल भी रहेगा ये आप तैय करेंगे कि आपका पैसा कहा जाएगा इंवेस्ट ना करना कोई आप्शन नहीं है इसके आगे बढ़ने से पहले आपको अपनी एक बहुत बुरी आदत को यहीं हमेशा हमेशा के लिए छोड़ना होगा बहुत सारे लोग इंवेस्टिंग के दुनिया को इसलिए अवाइड करते हैं क्योंकि वो अपने पैसों के डूब जाने के डर से डरते हैं लेकिन इंवेस्ट ना करने का डिसिजन लेकर वो एक तरह से खुद अपने पैसों में आग लगा देते हैं अब आप पूछेंगे क्या ऐसा कैसे जब उन्होंने कुछ किया ही नहीं है उनके पैसों का नुकसान कैसे होगा आपके इस प्रिश्ण का जवाब देने के लिए आईए मैं आपको आपकी मेहनत की कमाई के सबसे बड़े दुश्मन इंफलेशन से मिलाता हूँ इंफलेशन को हिंदी में मुद्रा स्फिती कहा जाता है इंफलेशन का अर्थ है कि समय के साथ सामान और सर्विस की कीमत भी बढ़ जाएगी और ये बड़े ही दुख की बात है कि दुनिया के अधिकतर देशों में इंफलेशन की मौजूदगी साफ देखी जा सकती है इसलिए आपको अपना पैसा कभी गद्दे के नीचे तो कभी चीनी के डब्बे में तो कभी कोई ऐसी जगह छिपा कर नहीं रखना चाहिए जा रखकर आपको ये लगता है कि वहाँ आपका पैसा सुरक्षित है इस बात को भी आईए एक एक्जांपल से समझते हैं मान लीजे कि आपके पास इस वक्त 2000 डॉलर कैश है इतने पैसों से एक शांदार साउंड वाला टेलिविजन सिस्टम खरीदा जा सकता है लेकिन आपको नहीं लगता कि इस खर्ष को जस्टिफाई किया जा सकता है तो आप अगले साल तक की लिए इस पैसे को किसी डब्बे में डाल कर उसे सुरक्षित कर देते हैं मगर इस दौरान आपके सपनों के टेलिविजन सिस्टम की कीमत पांच टका बढ़ जाती है लेकिन आपके पास अभी भी 2000 डॉलर ही है जबकि उस टीवी की कीमत अब 2100 डॉलर हो चुकी है और अब आप इसको अफॉर्ड नहीं कर सकते सही समय पर उन 2000 डॉलर को इन्वेस्ट ना करके आपने खुद अपना नुकसान कर लिया इससे पता चलता है कि अगर आप अपने कैश की परचेसिंग पावर को बचा के रखना चाहते हैं तो आपके पास इन्वेस्ट करने के अलावा कोई और चॉइस नहीं है जाते जाते चलिए इस एपिसोड में बता आई गई बातों का एक छोटा सा रीकैप हो जाए इन्वेस्टिंग मुश्किल नहीं है एक सक्सेस्फुल इंडिपेंडन इन्वेस्टर होने के लिए आपको बस बेसिक्स में अच्छा होने की जरूरत है आप साफधान रहकर हर तरह के रिस्क को कम कर सकते हैं बस जरूरत है तो संभावित रिस्क के प्रती अवेर होने की इन्वेस्टिंग को बहुत जादा टाइम कंजूमिंग नहीं होना चाहिए इन्वेस्टिंग में जितना वक्त आपने लगाया है इन्वेस्टिंग से मना करना कोई आप्शन नहीं है नहीं करेंगे तो इन्फलेशन आपकी मेहनत की कमाई की पर्शेसिंग पावर को खा जाएगे न्यूस में फैनांस की दुनिया के बारे में रोज ही बात होती है पॉलिटिकली या एकोनॉमिकली कोई भी क्राइसिस आता है तो उसका डिरिकली या इंडिरिकली असर आपके फैनेंशिल वेल बिंग पर पड़ता है या आपके घर की, इन्वेस्टमेंट की और यहां तक कि आपकी पेंशिन पर भी असर डालते है ऐसे में आप अगर खुद को फैनेंशिल रोलर कोस्टर पर सवार पाते हैं तो इसमें हैरानी वाली कोई बात नहीं है आप अपने फैनास पर अपना कंट्रोल करना चाहते है आप अपने पैसों को कहीं इन्वेस्ट करना चाहते है लेकिन प्रशन ये उटता है कि इसके लिए आप किस पर भरोसा करें। किसी भी यूनिबर्सल टूथ की तरह ये बात भी बिल्कुल सच है कि आप से ज़दा आपके पैसों की फिक्रिक किसी को भी नहीं है। बैंक के घोटाले, जुए में इंस्टन पैसा कमाने वालों की सोच रखने वाले फंड मैनेजर, फर्ज इंवेस्टमेंट की स्कीमें और बिना किसी ऑथराइजेशन के सट्टे की तरह पैसा लगाने वाले धोके बाजों की कहानियों ने इस नजरिये को ज़्यादा ताकत दे था कि यहां कोई भी एक्सपर्ट नहीं है, किसी को भी फ्यूचर के बारे में निश्चित रूप से नहीं पता है, अलाकि उस क्रेडिट क्रेंश पर बहुत सारे एक्स्प्लेनेशन दिये गए थे और बहुत सारी किताबे भी लिखी गई है, लेकिन ये स्थिती पैदा होने के पीछे की वज़ा बहुत ही ज़्यादा बेसिक थी, फैनेशल इंस्टिडूशन्स बहुत ही खराब फैसले ले रहे थे, वो जो पैसा उधार पर दे रहे थे, उसका वापसाना बहुत मुश्किल था, वो उन बिजनेस के अंदर इंवेस्ट कर रहे थे जो फेल हो रहे हैं, और साथ ही उन्होंने ऐसे फैनेशल इंस्टूमेंट्स लाइक बॉंड्ड्स और शेर्स भी खरीद लिये थे, जिनकी उन्हें समझ भी नहीं थे, उनके इंवेस्टमेंट के ये डिसिजन इतने भयानक थे, कि उसने इस पूरी दुनिया की एकनॉमी को हिला कर रख दिया था, ये एक्सपर्ट्स इंवेस्टिंग के फंडमेंटल प्रिंसिपल्स को इग्नोर कर रहे थे, जो था रिस्क और रिवार्ट की बीच का संतुलन, जिन इन्वेस्टमेंट के अंदर रिस्क कम होता है, उनमें रिटर्ण भी कमाता है, इसके opposite जो इन्वेस्टमेंट जादा रिस्क वाली होती है, वो जादा rate of return ओफर करती है, ये बहुत बीसिक चीज है, इन्वेस्टर चाहे कोई भी हो, उसे इसके बारे में पता होता है वो इसके importance को भी समझता है लेकिन फिर भी सालों से इसे नजरंदास किया जा रहा है Financial institutions जादा return पाने की raise का हिस्सा तो बनना चाहते हैं लेकिन वो इसके साथ आने वाले risk को पूरी तरह ignore कर देते हैं जो आगे चल कर उनके loss का current बनता है हर तरह की investment के फैसले को एक जरूरी चीज सहारा देती है और वो है भरोसा आप अपने पैसों के साथ किस पर भरोसा करते हैं Credit Crunch ने हमें सिखाया है कि अगर आप किसी तीसरी party को अपने पैसे invest करने के लिए देने वाले हो तो आपके अंदर इतना confidence होना चाहिए कि वो third party दिल से आपका फायदा चाहती है एक organization जो आपके लिए पैसे बनाना चाहती है और एक organization जो आप से पैसे बनाना चाहती है इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है एक independent investor के तौर पर मैंने एक बात अच्छी तरह से गाठ बांध रखी है कि आप से ज़्यादा आपके पैसे की परवाग किसी को नहीं है अब मैं अपने सारे investment के फैसले खुद ही लेता हूँ और मुझे genuinely विश्वास है कि मैं financially पहले से काफी ज़्यादा बहतर कर रहा हूँ अगर मैं अपनी investment पर मिलने वाले return के graph को ignore भी कर देता हूँ तो जो fees के पैसे मेरे पास बच जाते हैं वो एक अच्छा खासा amount होता है अब आप ये तो जानी गये हैं कि एक independent investor होने के क्या-क्या फायदे हैं लेकिन इसके बाद ये बात आती हैं कि एक independent investor को successful बनने के लिए क्या करना चाहिए अगर आप एक successful independent investor बनना चाहते हैं तो एक बात आपके fever में जाती हैं और वो क्या है ध्यान से सुनिए मैं बताता हूँ जब आपके पास पैसा होता है तो आपके पास तीन option होते हैं option इस बात कि कि आप उस पैसे से क्या-क्या कर सकते हैं पहला option है आप उन पैसों को अपनी day-to-day life के activities पर खर्श कर दो जैसे बाहर खाना खाना या फिर कही छुटिया मनाने चले जाना दूसरा option ये कहता है कि आप उन पैसों से अपने घर का कोई सामान भी खरीच सकते हैं जैसे टीवी, फ्रिज, म्यूजिक सिस्टम, फोन, कार यनि ये ऐसी assets है जिनकी value टाइम के साथ कम होती जाएगी वही तीसरा option आप से आपके पैसों को किसी ऐसी asset में invest करने के लिए कहता है जिसकी value future में बढ़ेगी और जो शायद आपकी regular income का source भी बन जाए और example, जमीन, घर, जमीन को lease पर देकर और घर को rent पर देकर आप extra earn कर सकते हैं इस तरह की properties आपकी wealth को बढ़ाती हैं इससे आगे बढ़ने से पहले, मैं यहाँ एक चीज क्लियर करना चाहूंगा लोग जब भी कहीं wealth शब्त को सुनते हैं उनका mind तुरंत, बंगला, private jet या फिर gold को imagine करने लगता है लेकिन आपका wealthy होना और आपके पास wealth का होना ये दोनों चीजें एक बराबर नहीं है जादातर लोगों के पास wealth होती हैं ये कम या जादा हो सकती हैं, लेकिन होती तो हैं ही wealth का simply मतलब होता हैं वो चीजें जो आप own करते हैं चाहे कम हो या जादा और किसी के पास wealth के नाम पर कुछ ना कुछ तो होता ही है जब हम आपके पैसों को grow करने की बात करते हैं तो हम simply आपकी wealth की value को बढ़ाने की बात कर रहे हैं आपके एक छोटे से fund को future में एक बड़े fund में बदल देनी की बात करते हैं यनि आपकी अभी की wealth को grow करके आपको wealthy बनाने की बात करते हैं इन तीनो options में से किसी एक को चुनने से पहले आपके लिए इन तीनो options के applications के बारे में पता होना चाहिए आईए मैं आपको इस बारे में detail में बताता हूँ अगर आप आज 100 dollar रोजाना यूज होने वाली चोटी चोटी चीज़ों पर या फिर होटल में खाना खाते हुए या थेटर में कोई movie देखने में खर्श करते हैं तो आपको उन 100 dollar के बदले 100 dollar की कीमत का ही सामान या service में लेगे इससे आपकी wealth में कोई बढ़ोतरी नहीं होगी ये खर्शा consumption कहा जाता है यानि आपने ये पैसा उन चीज़ों पर खर्श किया है जो आप यूज कर रहे है मैं ये नहीं कह रहा कि आपको इन चीज़ों पर पैसा खर्श नहीं करना चाहिए या इस तरह का खर्शा करना पूरी बात है लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि हर एक dollar जो इस तरह के सामान और सर्विस के ऊपर खर्शा किया गया है वो आपकी future wealth को बढ़ाने के लिए invest भी किया जा सकता है वहीं दूसरी तरफ depreciate होने वाली assets इससे थोड़ी से अलग है अगर आप आज इस पर 100 dollar खर्श करते हैं तो आप 100 dollar की कीमत की ऐसी asset हासिल कर लेंगे जो कुछ सालों तक आपको फायदा देगी जैसे एक TV के उपर 2000 dollar खर्श करने से आपको काफी सालों तक टेलिविजन देखने का सुख मिलेगा लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा उस system की value कम होती जाएगी और फिर जैसे की सामान और सर्विस वाले केस में हुआ था इस तरीके का खर्चा भी आपकी wealth को कम करेगा अगर इन दोनों बातों में फर्क ये हैं कि depreciate होने वाली assets के अंदर आपकी wealth इसकी तुलना में धीरे धीरे कम होगी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको अपनी wealth बढ़ानी है तो आपके पास एक ही option बचता है वो है आप आपकी wealth की value बढ़ने वाली assets में अपना पैसा invest करें जिसे घर और जमीन इस option का चुनाफ करने का मतलब है कि अगर आप आज 100 dollar invest करते हैं तो future के अंदर आपको 100 dollar से काफी ज्यादा पैसा मिल सकता है आईए अब इस बात को Harry और Adam के example से समझते हैं ये दोनों ही हर साल 50,000 dollar कमाते हैं और ये दोनों 40 साल तक काम करते हैं मान लीजे, Adam जो कुछ कमाता है वो उसे पूरा खर्श कर देता है यानि अपनी 40 साल की working life में वो 20,000,000 dollar खर्श करने की काबिलियत रखता है दूसरी तरफ Harry अपनी income का कुछ हिस्सा हर साल invest करता है ताकि वो अपनी working life के दौरान 20,000,000 dollar की additional wealth create कर सके ऐसा करके Harry अपनी हैसियत 40,000,000 dollar खर्श करने की बना लेगा ये दोनों ही आम लोग है जिनके पास एक जैसी नौकरी है लेकिन उसके बाद भी Harry एक luxury life जीता है क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ पर Harry की कौन सी बात उसे Adam से अलग करती है चलिए मैं ही बता देता हूँ Harry सिर्फ पैसे के लिए काम करने नहीं चाता था बलकि वो अपने पैसों को अपने लिए काम करने पर भी लगाता था तो चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूँ है एक ऐसी journey पर जो आपको आपके पैसे से पैसा बनाना सिखाएगी अब तक आप ये जान चुके हैं कि आपके पास आपके पैसे से करने के लिए क्या-क्या बेसिक आप्शन है अगर आप एक छोटी से फंड से शुरू करके उसे एक बड़े फंड में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए अगला लॉजिकल स्टेप ये होगा कि आप ये पता लगाएं कि आपकी current worth कितनी है ज्यादा तर लोग जानते हैं कि वो कितना कमाते हैं लेकिन बहुत कम को पता होता है कि उनकी worth क्या है अपनी worth यानि अपनी value पता करने के लिए आपको एक balance sheet तयार करनी होगी ये एक ऐसा document है जिसमें दो column होते हैं एक asset का और दूसरा liability का asset के column में आपको उन सब चीजों की कीमत लिखनी होगी जिन पर आपका अधिकार हैं जैसे cash, property, gold, car अब अगर आपको किसी का उधार नहीं चुकाना है तो इन सब का जो total amount आएगा वही आपकी worth होगी लेकिन दुख की बात ये हैं कि अधिकतर लोगों पर किसी ना किसी तरह का करजा होता है और यही करजा आपकी liabilities कहलाता है इसलिए अपनी real और net worth का पता करने के लिए आपको अपनी total assets में से अपनी total liability को minus करना होगा और फिर जो amount आएगा वो आपकी net worth होगी चलिए अब मैं यही बात आपको एक example से समझाता हूँ डेविट के पास चार लाग डॉलर की ऐसी assets है जिनकी value समय के साथ बढ़ेगी ऐसी assets को wealth creating assets कहा जाता है उसके पास एक लाग डॉलर की ऐसी assets भी है जिनकी कीमत समय के साथ कम होती जाएगी ऐसी assets को depreciating assets कहा जाता है यानि उनके पास कुल मिलाकर 5 लाग डॉलर की assets हुई इसके अलावा उसके उपर 3.5 लाग डॉलर का loan भी है अब अगर हमें उसकी net worth पता करनी है तो हम 5 लाग डॉलर में से वो 3.5 लाग डॉलर माइनस कर देंगे इस तरह डेविड की net worth होती है 1.5 लाग ये तो हुए एक simple सी calculation लेकिन डेविड ने अपनी total assets और total liabilities की value calculate करने में किन-किन चीजों का ध्यान रखा ये बात चलिए मैं आपको थोड़े विस्तार से समझाता हूँ उनकी एक list बनाता है यानि उसकी सभी assets की उसने इन assets को हासिल करने के लिए कोई उधार लिया है या नहीं इस बात का इस list पर कोई फरक नहीं पड़ता मुद्दे की बात ये हैं कि उसके पास ये assets है यानि कि अगर उसके घर की कीमत तीन लाग डॉलर है और उसके उपर दो लाग चालीस हजार डॉलर का लोन है तो तब भी वो एक तीन लाग डॉलर की कीमत वाले घर का मालिक ही रहेगा ये उसकी एक asset है मगर हाँ जो लोन है वो उसकी liability है ये balance sheet बना कर डेविट को ये तो पता चल गया कि उसके पास चार लाग डॉलर की ऐसी assets है जिनसे वो अपनी wealth की value को बढ़ा सकता है इन assets के अंदर saving account, company share, pension fund और property जैसी item शामिल होती है बाकी के बचे हुए एक लाग डॉलर depreciating asset है इन में आम तोर पर car, furniture, equipments और कपडों जैसी चीज होती है इन चीजों की अपनी value दीरे-दीरे कम होती जाती है इसकी वज़ा से डेविट के पास पहले ही एक challenge आ जाता है challenge ये कि उसे अपने अभी के financial status को maintain करने के लिए ये assure करना होगा कि उसके wealth create करने वाले assets कम से कम इतनी additional wealth तो create करें कि उससे वो अपनी depreciating assets की वज़ा से होने वाले loss को cover कर सके अगर वो ऐसा करने में fail हो जाता है तो उसकी overall wealth ultimately कम ही होगी और जो वो हासिल करना चाहता है वो उसे कभी हासिल नहीं कर पाएगा डेविट जो जो चीज own करता है वो सारी चीज लिखने के बाद वो हर उस चीज को जोडता है जो उसे चुकानी है यनि कि उसकी liability बहुत से लोगों के लिए ये एक डरावनी चीज होती है आमतोर पर इन liabilities में home loan, car loan, credit card का bill, tax और इन जैसी चीज़ें आ जाती है यहामें ये बात भी mention कर दू कि जब आप अपने लिए एक balance sheet बना रहे हो तो आपको 100% accurate होने की ज़रूरत नहीं है अंदाजे से भी काम चल जाता है आप सिर्फ ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि आपकी अभी की worth कितनी है डेविट के case में उसके पास 5 लाग डॉलर की assets है और उसकी liability 3.5 लाग डॉलर की है तो हम देख सकते हैं कि उसकी net assets 1.5 लाग डॉलर की हुई इस calculation में से हमें ये पता चलता है कि डेविट जो कुछ भी own करता है अगर वो उसे बेज देता है और अपनी सारी liability को चुका देता है तो तब भी उसके पास ये डेड़ लाग डॉलर बच जाएंगे और यहीं उसकी current wealth या net worth होगे जब आप पहली बार अपनी balance sheet बनाएंगे तो हो सकता है कि इसे बनाने में आपको थोड़ा time लग जाए और मैं ये भी मानता हूँ कि इसे बनाने में आपको वो thrill भी नहीं आएगा जो आपको sky diving करते हुए या फिर marathon में दोड़ते हुए मिलता है लेकिन balance sheet बनाने से आप अपनी wealth को बढ़ाने के एक कदम और करीब पहुँच जाएंगे और शायद इस वजह से आपका investing में interest भी बरकरार रहें ये balance sheet आपको अभी की वर्थ ही नहीं बताएगी बलकि ये future में आपकी financial progress को monitor कर पाने का एक जरिया भी है साल में एक बार balance sheet बनाना आपकी investment skill को परखने का एक बहुत ही शानदार तरीका भी है अब आते हैं अगले section पर क्या आप जानते हैं risk और reward की बीच में trade-off होता है इसका मतलब कुछ समझाया नहीं चलिए कोई बात नहीं मैं बताता हूँ अपनी balance sheet तयार करने के बाद भी आप खुद को एक successful independent investor की रूप में देखते हैं तो आपको risk और reward के trade-off को समझने की जरूरत है यानि कि आपको पता होना चाहिए कि कितना risk लेने पर आपको कितना reward मिलता है या मिल सकता है आपके पास पैसा है लेकिन आपको नहीं पता उस पैसे से आप क्या करे आप उसे किसी saving account में रख कर उससे interest कमा सकते हैं ये एक save option है या फिर आपने शायद corporate bond के बारे में तो सुना ही होगा आप इन में भी invest कर सकते हैं लेकिन आपको इनके बारे में कुछ नहीं पता पैसा invest करने के लिए stock market भी एक option है इसके बारे में जब भी लोगों से पूछो तो वो यही कहते हैं इस stock market में invest करने का आज से अच्छा time कोई नहीं है प्रोपटी भी एक और option है लेकिन आपको अपने retirement के लिए भी कुछ पैसा थोड़ा थोड़ा बचा कर रखना है लेकिन इतने सारे options में से एक sensible option को चुनना भी एक challenge है अब बात करते हैं आपके reward के बारे में इसके लिए आपको rate of return के concept को समझना होगा आप जो भी पैसा invest करते हैं उसकी एक साल बात जितनी भी value बढ़ती है उसे आप अगर percentage में calculate करेंगे तो आपको आपकी rate of return मिल जाएगे यही आपका reward भी होता है तो कहिए ये बात समझ में आई या नहीं चलिए इसे थोड़ा और आसान बनाने के लिए मैं आपको एक example देता हूँ अगर आपसे कोई कहें कि अगर आप उन्हें अभी 1000 डॉलर देंगे तो वो एक साल के बाद आपको इस पर 10 डॉलर बढ़ा कर देंगे यानि वो 110 डॉलर देंगे तो क्या आप उनका ये offer accept करेंगे या फिर कोई दूसरा आप से कहें कि आप मुझे 1000 डॉलर दीजिए और मैं आपको एक साल के बाद 1500 डॉलर वापस करूँगा तो क्या आप उसकी ये offer accept करेंगे अधिकतर लोगों की तरह आप भी शायद पहला offer reject करके दूसरा accept कर लेंगे और ऐसा करने की वज़ये इसके reward में चिपी है पहली offer में rate of return इतना नहीं है कि आप अपना पैसा किसी और को देने का risk लें लेकिन दूसरी offer में rate of return अच्छा है जिसके लिए आप अपना पैसा किसी और को देने का risk उठाने के लिए भी तयार हो जाएंगे यानि investment में जो चीज मैटर करती है वो है rate of return जैसे इस पहली offer में आपको कीवल एक टका return मिल रहा है दूसरी offer में 50 टका इसलिए आपने इन दोनों में से दूसरा option चुना सिर्फ एक सवाल के जवाब के आधार पर आप ये decide कर सकते हैं कि आप अपना पैसा कहां और कैसे खर्च करेंगे फिर चाहें आप पैसा खर्च कहीं भी कर रहे हैं रोजमरा के services और सामान या फिर depreciating assets पर या फिर wealth create करने वाली asset के अंदर investment वो सवाल है कि आप आज पीज़ा खाना पसंद करेंगे या फिर future में किसी 5 star hotel में dinner आपको future में क्या benefit मिलने वाला है इसको आप अभी जो sacrifice करने वाले हैं उसके साथ compare करके देखना ही investing का सबसे जरूरी principle है आप ये भी कह सकते हैं कि ये principle ही investing का आधार है किसी भी investment decision की जब बात होती है तो सबसे पहली यही discipline सामने आता है जब कभी भी आप किसी investment opportunity को consider कर रहे होते हैं तो आपको खुझ से एक सवाल पूछना होता है जो पैसा मैं आज sacrifice करने वाला हूँ उससे मुझे rate of return कितना मिलने वाला है मुझे यह जानकर बहुत दुख होता है कि मैं बहुत सारे ऐसे लोगों से मिला हूँ जिनोंने अपना पैसा उस पर मिलने वाले rate of return को जाने बिना ही कहीं invest कर दिया है यह तो हुई investment पर मिलने वाले reward की बात अब आईए मैं आपको investment के साथ आने वाले risk के बारे में बताता हूँ अभी तक के discussion के हिसाब से ऐसा लग सकता है कि investing का मतलब सिर्फ इतना है कि उन opportunities को ढूंडा जाए जहाँ पर सबसे जादा rate of return मिल रहा हो लेकिन practice में जो अच्छे investor होते हैं वो ऐसा बहुत कम ही करते हैं लेकिन ऐसा क्यों क्योंकि जब आप rate of return को देखते हैं तो आप potential rate of return को देखते हैं यानि कि ये rate of return आपको मिल ही जाएगा इसकी कोई guarantee नहीं है जब आप पैसा invest करते हैं तो आप इस उमीद में अपने पैसे को अपने से दूर करते हैं कि वो आपको future में अच्छा rate of return देगा अब यहाँ problem ये आती है कि क्योंकि आप future के साथ deal कर रहे हैं तो आपको अपनी investment पर expected rate of return मिलने की guarantee नहीं मिल सकती इसका मतलब है कि जब आप investing कर रहे होते हैं तो आप investing के जरिये risk की दुनिया में कदम रख रहे होते हैं जादा तर लोग risk को इतना ही समझते हैं कि risk का मतलब होता है कुछ गलत होने की possibility यहाँ जो सबसे basic चीज गलत हो सकती है वो यह है कि आपकी investment की कोई value ही न बचे या फिर आपने जितना invest किया है आपको उससे कम मिले यही बहुत से लोगों का सबसे बड़ा डर होता है अब high risk वाली investment की तरफ आकरशित हो इसके लिए इनसे मिलने वाला rate of return भी जादा होना चाहिए यह सब जानकर यह चीज हैरान नहीं करते कि reward और risk के बीच trade off होता है हमें यह पता चलता है कि उनके बीच संतुलन होना क्यों जरूरी है आप जितना ज्यादा rate of return अचीव करना चाहते हैं आपको उतना ही ज्यादा risk लेने के लिए भी तयार रहना होगा तो इसलिए सारा खेल इस बात के उपर आ जाता है कि आप अपने लिए सही wealth create करने वाली assets को पहचान सके आपको सिर्फ potential reward नहीं देखना है बलकि आपको उसके साथ आने वाले risk को भी देखना है लेकिन risk की संभावना होने के बावजूद अच्छी बात यह हैं कि risk को manage किया जा सकता है आपको risk manage करने के लिए एक skill set को develop करने की जरूरत है मान लीजे कि आप cake बनाने जा रहे हैं और आपके पास खाना बनाने का कोई भी experience नहीं है आपके आजपास ऐसे शांदार ingredients हैं जो खूबसूरत रंग वाले हैं और उनमें से अलग-अलग तरीके की शांदार खुश्बु आ रही है अब problem यह हैं कि आपको नहीं पता इनमें से कौन सी चीज क्या है आप हद से हद इतना ही कर सकते हैं कि आप उनमें से कुछ चीजें मिला दे और उनसे कुछ अच्छा बनने की उम्मीद करे लेकिन इस situation में इस तरह कुछ भी अच्छा बनने की chances बहुत कम है अच्छा तो खेर दूर की बात है इस तरह कुछ खाने लाइक बनने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं यही इसका रिस्क है लेकिन अगर आप वक्त लगा कर कुछ इंग्रीडियंट्स के बारे में सीख लेते हैं तो सफल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे आप जितना जादा इंग्रीडियंट्स के बारे में सीखेंगे आप उतने ही जादा कॉन्फिडेंट होते जाएंगे इंवेस्मेंट की नॉलेज होने से आपको दो बहतरीन एडवांटेज मिलते हैं पहला ये कि आप पुटेंशिल गेन का फायदा उठा सकते हैं यनि कि आपको पता होता है कि किस इंवेस्मेंट पर आपको जादा से जादा रिटन मिलती हैं दूसरा ये कि आप अपने नुकसान को कम करने की एक बहतर स्थिती में होते हैं ये कहा जाता है कि इंवेस्मेंट जितनी जादा रिस्की होगी आपको उसके लिए उतनी ही जादा नॉलेज डेवलप करने की जरूरत पड़ेगी ये बिलकुल अन्रियलिस्टिक होगा कि आपसे उम्मीद की जा है कि आप इन्वेस्टमेंट का हर एक फैसला सही ही ले ले नॉलेज को डेवलप करने का मकसद है कि जो फायदा आपको होगा वो कभी कबार होने वाले नुकसान से कहीं जादा होगा इस अप्रोच ने तो मेरी लिए बहुत काम किया है मैं अपने इन्वेस्टमेंट के हर गलत डिसीजन को एक लर्निंग ऑपोचिनिटी की तरह देखता हूँ मैं उन सब हालातों को याद करता हूँ जिनके कारण मैंने वो डिसीजन लिया था और वो चीज पहचानने की कोशिश करता हूँ जो मुझे यहीं गलती फ्यूचर में दोहराने से रोख सकती है रिस्क इकलौती कंसिडरेशन नहीं है आप ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर से मिलेंगे जिनका विश्वास है कि इन्वेस्टिंग का मतलब रिस्क और रिवार्ट के ट्रेड ओफ को मैनेज करना ही होता है लेकिन प्रॉब्लम इतनी सीधी नहीं है मान लीजे कि आपने कंपनी में हजार डॉलर इन्वेस्टर करके उसके कुछ शेर खरीदें और 6 मेने बाद उनकी कीमत 900 डॉलर हो गए लेकिन 2 साल बाद वो 1500 डॉलर के हो गए तो अगर आपने उन्हें 6 मेने के बाद बेचा होगा तो यकीनन आपका नुक्सानी होगा लेकिन अगर आपने 2 साल बाद बेचा होगा तो आपका फायदा होगा इससे पता चलता है कि लोग shares के अंदर invest करने के लिए तैयार क्यों होते हैं हो सकता है कि उनकी investment short term में कम हो जाए लेकिन उन्हें उम्मीद रहती है कि इसकी value long term के अंदर बढ़ेगे इससे हमें पता चलता है कि risk और rate of return का जो trade off है वो उतना ज़्यादा clear cut नहीं है जितना आप expect कर रहे होंगे तो अगर आप कुछ महीने के लिए shares के अंदर invest करना चाह रहे हैं तो यखीनन बहुत ज़्यादा risk है और ये possibility भी exist करती हैं कि आपने जितने पैसे से शुरू किया था आपके पास अंत में उससे कम पैसे हो इसका उल्टा अगर आप पैसे को कई सालों के लिए invest करने के लिए तयार है तो पैसे का नुकसान होने का risk बहुत कम हो जाता है यानि कि हमने अभी अभी ये सीखा कि risk term से effect होता है term यानि कि long term, short term basically आप कितने वक्त के लिए अपने cash को उस जगा पर लगाने के लिए तयार है तो इससे हमें पता चलता है कि जब हम किसी investment का फैसला ले रहे होते हैं तो risk और term दोनों ही चीज relevant होती है लेकिन कुछ दूसरी considerations भी होती है बहुत सारे लोगों के लिए अपनी जरूरत के समय अपने cash को access नहीं कर पाना सबसे खराब situation होती है ये एक बहुत ताकतवर motive है जिसकी वजह से लोग किसी एक bank account में या फिर ऐसे saving account के अंदर पैसा रखते हैं जहां आपको जब जरूरत हो उसके हिसाब से cash निकाला जा सके अगर आपको बहुत short notice पर cash की जरूरत है तो आपके लिए अचानक से liquidity बहुत important हो गई liquidity का मतलब है कि आपके पास cash का access है तो जब आप एक investment की opportunity का सामना करे तब इस consideration को भी धान में रखना चाहिए एक और ज़रूरी चीज है जो आपको consider करनी होगी capital यानि कि वो amount जो आपको investment करनी के लिए चाहिए savings account के लिए बहुत कम capital की जरूरत होती है आप जानते हैं कि zero balance account भी खोले जा सकते हैं लेकिन जब बात होती है property की तब लाखो करोडो डॉलर की भी जरूरत पड़ती है आप बिना अपना risk बढ़ाए अपने return को बहतर कर सकते हैं हाला कि liquidity, term और capital भी investment से जुड़े होए हैं लेकिन ज़ादातर investors के मन में सबसे ज़रूरी trade-off, risk और reward के बीच का trade-off होता है आप जितना ज़ादा risk लेने के लिए तयार होते हैं आपके potential rate of return उतने ही ज़ादा बढ़ जाते हैं चलिए अब समय है finance के जादूगर से मिलने का finance का एक principle है जो आपको बिना risk के आपको investment पर बहतर return दिलवा सकता है और वो है compounding investment की दुनिया में compounding का मतलब है अपनी income को दबारा से invest करना इसका आपकी wealth create करने की ability के उपर बहुत ही शानदार असर पड़ सकता है जब आप किसी भी investment से पैसा बनाते हैं तो जो पैसा आपको मिलता है उसके साथ कुछ भी करने के लिए आपके पास दो option होते हैं या तो आप उस पैसों को खर्श कर सकते हैं या फिर आप उसे reinvest कर सकते हैं मान लीजे के आपने 20 साल की उम्र में 40 साल के लिए 30,000 डॉलर को invest किया और इसके लिए आपको annual rate of return मिल रहा है 10% अगर आप हर साल इस पर होने वाली 10% की return को withdraw करते हैं तो आपको हर साल 3,000 डॉलर मिलेंगे जो 40 साल के हिसाब से 1,20,000 डॉलर बैठते हैं और ये भी मत भूलिएगा कि आपको आपके 30,000 डॉलर की original investment भी वापस मिलेगे यानि कि आपने 30,000 डॉलर की investment को 40 साल के अंदर 1,5,000 में बदल दिया ये भी कोई बुरा सौदा नहीं है अब मान लीजे कि आपने हर साल उस 3,000 के income को निकालने की जगा 10% के rate पर ही दोबारा से invest किया था तो बताइए इससे आपके investment की value कितनी बढ़ जाएगे जैसा कि आपने 20 साल के उमर में 40 साल के लिए 30,000 डॉलर invest किये 10% के annual rate of return के हिसाब से invest किये थे एक साल बाद उस पर आपको 3,000 की return मिले इससे आपके investment 30,000 डॉलर से बढ़कर 10-30,000 डॉलर हो गई अब आप अगर इस पूरे amount को फिर से 10% की return पर invest कर देते हैं तो उस साल के अंत में इस पर आपको 10-300 डॉलर का return मिलेगा और आपकी original investment की total value हो जाएगी 30,300 डॉलर और अगर आप फिर से इसी amount को 10% के annual rate of return पर invest कर देते हैं तो यह आपको उस साल के अंत में 3630 डॉलर की return देगा और आपकी original investment की value बढ़कर 49,930 डॉलर हो जाएगी अगर इसी principle के साथ आप आगे बढ़ते रहे तो आने वाले सालों में आपकी original investment और rate of return इसी तरह बढ़ता जाएगा इस strategy को अगर आप pursue करते रहें तो 40 सालों के अंदर आपको इस investment से कुछ नहीं मिलेगा लेकिन जब आपकी उम्र 60 साल हो जाएगी तो आपके पास 13,57,777 डॉलर होंगे 30,000 डॉलर को 1,5 लाक में बदलने की जगा आपने उस 30,000 डॉलर को 1.3 मिलियन डॉलर में बदल दिया होगा और यह आपको बिना किसी additional risk के हासिल होगा आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको अपनी income दुबारा से invest कर देनी है यहीं है compounding की ताकत आप देखे तो मिलियनेर होना मुश्किल नहीं है असल challenge है कि ऐसी investment ढूणना जो 10% का rate of return दे रही है जानते हैं आप investing के दो पक्के दोस्त हैं rate of return और time और compounding इन दोनों दोस्तों को यानि की concepts को एक साथ लेकर आती है इसी ताकत का पूरी तरह एहसास करने के लिए हम आपकी 10% हर साल कमाने वाली 30,000 के investment को दोबारा से visit करेंगे इसको समझने के लिए हमें एक table बनाने की जरूरत है तो अगर आपका दिमाग चाचा चौधरी से तेज नहीं चलता है तो एक pen और paper लीजिए और उस पर 3 column बना लीजिए पहले column में लिखिए investment period यानि कि हम इन 30,000 डॉलर को कितने वक्त के लिए invest करने वाले हैं और इस column में लिख लीजिए 10 साल, 20 साल, 30 साल और 40 साल अब दूसरे column पर चलिए इसमें वो amount आएगा जो तब आता अगर हम reinvest नहीं करते अगर हम compounding principle के हिसाब से नहीं चल रहे हैं तो 10% के rate of return के हिसाब से 30,000 डॉलर पर 10 साल बाद हमें 30,000 डॉलर की return मिलेगे और हमारी total investment बढ़कर 60,000 डॉलर हो जाएगे यहीं 20 साल के लिए किया जाता है तो 90,000 30 के लिए 1,20,000 और 40 के लिए 1,50,000 अब तीसरे column की तरफ चलते हैं यहाँ पर हमें पता चलेगा कि इस rate of return को reinvest करने पर हमें कितना amount मिलता 10 साल में हमें मिलता 77,812 20 साल में मिलता 2,1824 30 साल में 5,23,482 और 40 में 13,57,777 अभी आपके पास आगया है data अब हम देखेंगे कि इस data का मतलब क्या है हमारे पास 3 चीज़े है term term के बाद कितना पैसा मिलेगा और अगर उस पर compounding कर दी जाए तो कितना पैसा मिलेगा अगर आप हर साल अपनी income निकाल लेते हैं तो 10 साल के बाद आपके पास 30,000 का profit होगा क्योंकि आपको total मिलेंगे 60,000 और आपने शुरुआत में लगाये थे 30,000 अगर आप 20 साल तक इंतजार कर सकते हैं तो आपका profit बढ़कर 60,000 हो जाएगा तो दूसरे शब्दों में आप हर साल income निकाल लेते हैं तो आपके investment period को 10 की जगह 20 साल करने पर यानि कि double करने पर आपका profit भी double हो जाता है जादातर लोग यहीं expect कर रहे होंगे लेकिन जब आप income को reinvest करने के लिए तयार होते हैं तो ऐसा नहीं होता 20 साल के बाद यह profit बढ़के 1,71,824 हो जाता है क्योंकि आपको मिलेंगे 2,1,824 इस case में जब आपने investment time को double किया तो आपका profit 260 टका बड़ा है अब जितना जादा वक्त के लिए अपना पैसा invest करेंगे इसका असर उतना ही जादा बड़ा होता जाएगा अगर आप अपने पैसे को 40 साल invest करने के लिए तयार है तो आपको मिलते हैं 13,57,777 और आपका profit हो जाता है 13,27,777 तो जब आप investment period को 20 की जगा 40 साल कर देते हैं यानि कि 20 का double तो आपका profit 1,71,824 से बढ़कर 13,27,777 हो जाता है यानि कि 640 टका profit बढ़ गया ये compounding का एक बहुत important feature है जब आप अपनी investment की duration को बढ़ा देते हैं तो आपका profit भी ज़ादा हो जाता है जितनी ज़ादा वक के लिए आप अपने पैसे को invest करेंगे profit उतना ही शानदार हो जाएगा फिर चाहे आप अपनी investment के उपर हर साल 5 टका कमा रहे हो या फिर 50 टका ये basic principle ऐसे ही काम करेगा इसलिए अपने return को maximize करने के लिए अपनी income को reinvest कीजे compounding के principle के हिसाब से आपको जो पैसा अंत में मिलेगा वो तीन factor के उपर तै होगा पहला original investment की value दूसरा आपको आपकी investment के उपर मिलने वाला annual rate of return तीसरा आप कितने वक्त के लिए पैसा invest करते हैं इन तीनों में से किसी भी एक चीज़ को बढ़ाने से future में आपकी wealth की value बढ़ जाएगी तो आईए अगले एपिसोड पर बढ़ने से पहले मैं आपको वो सब बातें एक बार फिर से remind करवा देता हूँ जो इस एपिसोड में आपने मेरे साथ जानी है जैसे कहीं भी investment करने से पहले अपनी एक personal balance sheet बनाईए जो आपको आपकी total present wealth के बारे में बताएगी उससे आपको ये आईडिया हो जाएगा कि आने वाले सालों में आप उससे कितना पैसा बना सकते है कहीं भी investment करने से पहले उससे मिलने वाले rate of return को जरूर देखिए उससे मिलने वाले potential rate of return को confirm कीजिए liquidity, risk, term और capital इन चारों को consider कीजिए एक investment opportunity कितनी appealing हो सकती है ये चारों इस बात के उपर असर डालते हैं अब आखरी और सबसे जरूरी बात compounding करना मत भूलिए income को reinvest करने से शानदार तरीके से ये बढ़ता जाएगा अगर आप अपने पैसे को grow करना चाहते हैं तो आपके पास उसे wealth create करने वाली assets में invest करने के अलावा और कोई option नहीं है यानि कि ऐसी assets जो या तो income generate कर रही हो या फिर वो value में बढ़ रही हो या फिर आपको उससे इन दोनों option का फायदा मिल रहा हो ऐसी बहुत सारी assets है जो ये opportunity दे सकती है for example fine wine, art और gold ये वो area हैं जिनने specialist area कहा जाता है और इस area में सिर्फ उसी को कदम रखना चाहिए जो इस तरह की market की एक एक चीज को जानता हो कम risk quality investment जैसे की peer to peer lending यानि की अपने पैसों को ब्याज पर लोगों को उधार देना आजकल अपनी wealth को बढ़ाने का ये तरीका भी काफी popular है लेकिन इस तरह की चीजों को भी सावधानी के साथ ही अप्रोच करना चाहिए इसलिए जादातर investors फिर चाहे वो कोई independent investor हो या फिर कोई financial institution वो अपनी पूरी attention सिर्फ चार market में लगाते हैं जिने the big four भी कहा जाता है इनमें पहला है savings account दूसरा है bond तीसरा है shares और चौता है property आपको अपनी investment का control अपने हाथों में लेने के लिए सिर्फ इन चार market को समझने की ज़रूरत है लेकिन यहाँ समस्या इन चारो market को समझने में नहीं बलकिन चारो में से अपने लिए एक का चुनाफ करने में है इनमें से आपके लिए कौन सी सही रहेगी यह जानने के लिए चलिए मैं आपको इन सब की speciality के बारे में बताता हूँ इनमें सबसे पहले आता है savings account इस category में कई तरह के savings account available है लेकिन यह सारे के सारे एक ही तरीके से काम करते है यानि कि जब आप एक savings account खोलते हैं तो आप एक financial institution जैसे बैंक को अपने पैसे उधार पर दे रहे होते हैं आपके fund के इस्तमाल के बदले में वो institution आपको interest पे करता है उसके पास आपके पैसों का पूरा control होता है रिस्क, term और capital के हिसाब से आप इस option का चुनाफ करने की क्या कीमत चुका रहे हैं बहुत सारे investor के लिए liquidity एक ऐसा जरूरी issue होता है जो उनके investment decision को पूरी तरह rule करता है liquidity यानि कि जब उन्हें जरूरत हो वो तब अपना पैसा निकाल सके यही benefit savings account को और भी ज्यादा attractive बना देता है क्योंकि ज्यादा दर savings account में आपके पास किसी भी समय अपना पैसा निकालने की पूरी freedom होती है मगर हाँ, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि अगर आप पहले notice दिये बिना अपना सारा पैसा withdraw कर लेते हैं तो आपके उपर penalty लग जाती है जब risk की बात होती हैं तो हाला कि savings account को आम तोर पर कम risk वाला माना जाता है लेकिन ये risk free नहीं है जैसे financial institutions like banks कभी भी fail हो सकते हैं हाला कि अगर आपने साबधानी से अपना financial institution चुना है तो इसके बहुत कम chances है कि आपके investment डूब जाए जहां तक बात है term की यानि कि कितने समय तक savings account में पैसा छोड़ने तक आपको उस पर interest मिलना शुरू होगा तो मैं आपको बता दूँ कि savings account के अंदर जब पैसा डाला जाता है तब से ही उसके उपर interest मिलना शुरू हो जाता है अगर आपने इसमें कुछ दिन के लिए भी invest किया हो तो आप उसके उपर कुछ तो return expect कर ही सकते हैं अब बात आती है capital की यानि कि कितने पैसों से ये saving account ओपन किया जा सकता है हाला कि इस तरह के कुछ account शुरू करने के लिए एक minimum balance की ज़रूरत पड़ती है लेकिन इसी category में कुछ accounts ऐसे भी है जो zero balance से खोले जा सकते हैं इन सब फायदों का मजा लेने के लिए investors बाकी investment के मुकाबले में इस पर मिलने वाली कम rate of interest को भी accept करने के लिए तयार हो जाते हैं इसलिए savings accounts को wealth increase करने से ज्यादा inflation की मार से अपने funds को बचाने के एक जरिया के रूप में भी देखा जाता है वहीं दूसरी तरफ इस चीज के chances भी कम है कि आप किसी ऐसे इंसान से मिलो जिसने savings account में पैसा रखकर करोड कमाए हो चलिए अब हम potential rate of interest और savings account के साथ जुड़े हुए trade-off को ध्यान में रखते हुए savings account के कुछ features के बारे में बात करेंगे और savings account के बाद bond और उसके बाद share और उसके बाद property सबसे पहले मैं आपको बता दूँ की इन features को पांच चीजों के आधार पर देखा जाता है और वो है return, liquidity, risk, term और capital किसी भी तरह की investment के लिए इन पांच चीजों की समझ होना बहुत ज़रूरी है कुलमिला के बात ये है कि savings account में return कम मिलता है इसलिए liquidity, risk, term और capital बहुत ज़ादा हैं मुद्दे नहीं होते है चलिए अब बात करते हैं दब बिग 4 की दूसरे market यानि bonds की इसके features के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आखिर ये bonds होते क्या है अगर आप अपने risk को बहुत ज़ादा ना बढ़ाते हुए अपनी investment पर ज़्यादा return पाना चाहते हैं तो bonds आपके लिए best option है ये savings accounts के मुकाबले ज़्यादा better rate of return देते हैं साथ ही इनमें shares के मुकाबले कम risk होता है इतने attractive benefit के होते हुए भी बहुत कम independent investors को इनकी importance और benefits की समझ होती है सरकार चाहे देश की हो या राज्य की या दोनों की है उसे भी company की तरह पैसा उधार पर लेने की ज़रूरत पड़ती है लेकिन जितना पैसा चाहिए होता है वो इतना ज़्यादा होता है कि वो अपने आप में एक परिशानी होती है मान लिजे कि एक company को अगले 20 साल के लिए 500 मिलियन डॉलर उधार लेने की जरूरत है एक तरीका तो ये है कि सीधे सीधे लोन ले लिया जाए लेकिन बहुत कम और्गनाजेशन ऐसी होंगी जो इतनी बड़ी रकम को इतने लंबे समय तक के लिए उधार देने के लिए राजी होंगी एक दूसरी अप्रोच ये है कि पूरे लोन को 1000-1000 डॉलर के बॉन्ड के अंदर बांट दिया जाए बॉन्ड वो financial instrument होते हैं जिने कोई company या organization funds raise करने के लिए इस्यू करती है जिसके बदले में वो इसे खरीदने वालों को एक निशित समय तक के लिए interest पे करती है और जब ये निशित समय पूरा हो जाता है तब वो उसे उसका पूरा पैसा भी वापस कर देती है और क्योंकि उसे इशू करने वाली organization चाहती है कि वो अपनी इस financial commitment को पूरा करें इसलिए शुरुआत में ही इस पर दिये जाने वाले rate of interest को fix कर दिया जाता है यही वजह हैं कि इन bonds को अकसर fixed income security के रूप में भी देखा जाता है मान लीजी कि आपने किसी company के 1000 डॉलर वाले bonds खरीदे इन पर आपको वो company 5 टका annual return देती है और ये 31 December 2016 को repayable भी हो जाएंगे यानि कि इस तारीख पर आपका पैसा आपको मिल जाएगा लेकिन यहाँ ध्यान रखनी की बात ये हैं कि bond tradable होते हैं इनको आसानी से खरीदा और बेचा जा सकता है और ये बात आपके favor में जाती है क्योंकि अगर आपको immediate cash की ज़रूरत है तो आप किसी दूसरे investor को कभी भी ये bonds बेच सकते हैं जो आपकी जगह आपके द्वारा bonds के बदले दिये गए loan का मालिक हो जाएगा overall देखे तो bonds हमें दो तरह के potential benefits देते हैं पहला ये कि इनसे हमें interest के रूप में एक regular income मिलती है दूसरा ये कि इनसे हमें capital gain भी होता है capital gain किसी भी investment की बड़ी हुई value के लिए आम तोर पर इस्तमाल किये जाने वाली एक term है I think यहाँ पर capital gain को थोड़ा explain करनी की ज़रूरत है देखे जैसे घरों की कीमत समय और परिस्तिती के अनुसार घटती बढ़ती रहती है वैसे ही bonds की कीमत में भी उतार चड़ावाते रहते हैं चलिए इसे मैं आपको अभी थोड़ी दिर पहले बताये गए example की help से समझाता हूँ उस example के according आपने 1000 डॉलर की कीमत के कुछ bonds करीदे थे हो सकता है कि जब आप अपने bonds बेचने जाए तो आपको अपने हर bond की कीमत 1000 डॉलर से ज्यादा ही मिल जाए ये काफी हद तक उसे खरीदने वाले के perspective और उस दिन की market की position पर depend करता है बहुत से investors bonds की तरफ सिर्फ इसलिए attract होते हैं क्योंकि वो savings account से ज्यादा rate of interest दे सकते हैं अगर आप अपना risk कम से कम रखना चाहते हैं तो इस approach के साथ आगे बढ़ा जा सकता है इसके अलावा एक दूसरी strategy ये भी है इसमें risk थोड़ा सा जादा है इसमें bonds के price की अस्थिर्था का फायदा उठाते हुए इस उमीद में bonds खरीदे जाते हैं कि जब future में इनके prices बढ़ेंगे तो इने बेज कर profit कमाया जा सकता है लेकिन ये केवल एक अनुमान है और इस आधार पर इसे पैसा बनाने वाले का एक असरदार तरीका नहीं माना जाना चाहिए जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि किसी भी investment का decision return, liquidity, risk, term और capital इन पांच चीजों के आधार पर लिया जाता है आए अब इनी के आधार पर bonds की key features पर एक नजर डालते हैं bonds पर मिलने वाली returns के बारे में कि जब भी कभी आप इने बेचेंगे तब हो सकता है आपको इनकी कीमत इन पर खर्श किये गए पैसों से कम भी मिल सकती है और जादा भी इसके बाद बाद आती हैं इससे जुड़े risk की किसी भी investment में सबसे बड़ा risk यही होता है कि कही वो default हो गई तो इसकी value पूरी तरह से खत्म हो गई तो bonds के साथ भी ऐसा ही हो सकता है जैसे जिसने भी यह bonds issue किये हुए हैं वो इन पर आपको मिलने वाला interest पे नहीं कर पाया तो bonds का बहुत कम या बहुत ज़ादा risk की range में होना यह बहुत हद तक इने issue करने वाले पर निर्भर करता है For example, जो bonds दुनिया की economy lead करने वाली government issue करती हैं, उन्हें सबसे ज़ादा safe form of investment माना जाता है दूसरी तरफ, जो bonds struggle करने ही कमपनियों द्वारा issue होते हैं, उन्हें बहुत ज़ादा risk की माना जाता है अगर आप सिर्फ low risk वाली government और company bond में ही invest करते हैं, तो आपकी investment के default होने के chance बहुत ही कम हो जाएंगे, जब बात terms की हो तो bonds कुछ दिनों से लेकर 30 सालों या उससे अधिक समय तक guaranteed rate of interest pay करने के promise के साथ मिलते हैं एक general principle के अनुसार redemption की term जितनी लंबी होगी उस पर उतना ही ज़ादा rate of interest मिलता है जाहिर सी बात है इसलिए investors bonds को कुछ समय के लिए नहीं बलकि एक long term investment के रूप में देखते हैं अब अगर बात bonds से capital commitment की करें तो अक्सर जो bond issue होते हैं उनकी minimum purchase value 1000 डॉलर की होते हैं जो अपने आप में कोई छोटा amount नहीं है इसलिए bonds में invest करने का decision लेने से पहले इस बात का ध्यान जरूर रखें कि आपके पास कम से कम इतना पैसा तो हो bonds के बाद अब बात करते हैं shares की चाहें आप अपना पैसा savings account में रखें या bond में invest करें ऐसा करके आप सरकार, bank या किसी trading company के साथ एक loan agreement से जुड़ जाते हैं हाला कि ये भी एक risk होता है लेकिन अधिकतर bonds में आपका पैसा सुरक्षिती रहता है यही वज़य हैं कि इन पर मिलने वाले rate of return बहुत जादा भी नहीं होता अगर future में आप अपने पैसों को कही गुना बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं तो आपको investment के दूसरे options पर भी नज़र डालनी होगे अपने पैसों को एक शांदार तरीके से बढ़ता हुआ देखने की opportunity आपको cable दो तरह की wealth creating assets दे सकती हैं वो हैं shares और property shares को आम तोर पर investment का सबसे जटिल रूप माना जाता हैं अलाकि इसे define करने वाले principles वास्तव में काफी सीधे और सरल होते हैं आपने देखा होगा कि कैसे टीवी पर trading room में anchors अपने desk पर बैठें उची आवाज में चिलाते हुए आपको share market का हाल बताते हैं और उनके पीछे screen पर कभी न खत्म होने वाले data डिस्पले हो रहे होते हैं जो लोगों के mind में shares को लेकर बसे डर को कम करने में जरा भी उनकी मदद नहीं करता In fact, अगर आप shares में invest करके एक effective तरीके से पैसा आंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले खुद को काम और relax रखना सीखना होगा चलिए, अब मैं shares को लेकर आपकी confusion को दूर करता हूँ इसके लिए सबसे पहला step है, shares के concept को समझना अपना business चलाने के लिए हर company को funds raise करने की जरूरत पढ़ती है कोई एक व्यक्ती उन्हें इतना सारा fund उधार नहीं दे सकता इसी problem के solution के तौर पर company shares issue करती है जो उसके business में हिस्सेदारी को represent करता है यानि अगर एक company 10 लाख shares issue करती है और उसके पास उसका एक share है तो आप उस company के 10 लाख वे हिस्से के मालिक होते है अगर आपके पास 5 लाख shares है तो आप एक चौथा ही company के मालिक है और अगर आपके पास 5 लाख shares है तो आधी company के कभी-कभी shares को stock या equity कहकर भी refer किया जाता है तो जब आप लोगों को stock holder या equity holder के बारे में बात करते हुए सुनते हैं तो वो share holders की ही बात कर रहे होते हैं अब ये सवाल उठता है कि जब आप shares खरीदते हैं तो exactly आपका अधिकार किस चीज़ पर होता है सबसे पहले तो आप assets का एक हिस्सा own करते हैं अगर आप एक company के 10 टके share खरीदते हैं और company की factory की की कीमत 10 million dollar है तो theory के हिसाब से उस building का 10 टका own करते हैं और साथ ही आप company के future में होने वाले profit पर 10 टके का हग भी रखते हैं पहले के profit जा चुके हैं आप जो चीज़ खरीद रहे हैं वो future का एक हिस्सा है इसी वज़़े से share के price उपर नीचे होते हैं अगर एक company से उम्मीद की जाती हैं कि वो future में बहुत ज़्यादा profitable होगी तो उसके share की कीमत ज़्यादा होगी वहीं दूसरी जगह हैं अगर किसी company को लेकर शक है कि future में इसकी performance अच्छी नहीं होगी तो उसके share की कीमत कम हो जाएगी bonds की तरह share के भी दो potential benefit होते हैं पहला अगर company dividend day रही हैं तो आपके पास एक regular income होगी dividend एक तरीके से shareholder का profit होता है जो हर बार कुछ महिनों बाद उन्हें मिलता है दूसरा अगर वो value के अंदर बढ़ जाते हैं तो share भी capital gain दे सकते हैं आपको जो return मिलेगा वो इन दूनों चीज़ों के combination के उपर निर्भर करता है अगर आप 100 dollar के shares करीदते हैं और आपको साल में 5 dollar का dividend मिलता है और साथ ही अगर shares की कीमत 15 dollar से बढ़कर 115 dollar हो जाती है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने 100 dollar की investment पर 20 dollar का return मनाया है अब देखते हैं कि shares को क्या चीज savings account और bonds से अलग करती है यही वो चीज़ है जो बहुत सारे लोगों को shares में invest करने से रोकती भी है savings accounts और bonds की case में आपको पहले से ही पता होता है कि return क्या रहेगा लेकिन shares के case में आपको नहीं पता होता है जिन लोगों के पास shares की specialized knowledge नहीं होती है उनके लिए shares में invest ना करने के लिए यह वज़ा काफी है लेकिन future return का पता नहीं होना ही इनका सबसे बड़ा attraction भी है क्योंकि अगर इसके बारे में पहले ही पता होगा तो इस पर आपको मिलने वाले return भी कम हो जाएगा क्योंकि ये बात इसके risk को कम कर दिएगी और high risk ही वो factor होता है जिसकी वज़ा से return भी जादा मिलती है अगर आप एक अच्छी opportunity को भैचान लेते हैं तो मुम्किन है कि आप छूटी investment पर भी शांदा return मना सकते हैं मैंने अपने कुछ shares को कुछ ही समय में 2 गुना और 3 गुना होते होए देखा है लेकिन ये एक exception है, rule नहीं है याने कि ऐसा हो सकता है, जरूरी नहीं है कि ऐसा ही होगा मेरे पास कुछ ऐसे shares भी हैं जिनकी value बढ़ने की बजाए कम हुई है लेकिन दूसरे shares पर मैंने इतना profit कमा लिया है कि मुझे इनकी चिंता नहीं होती जब shares में invest किया जाता है, तो बहुत सारे shares का एक portfolio बनाना एक common practice है इसके पीछे intention सिर्फ ये नहीं होनी चाहिए कि आपको उन shares का पता लग जाए, जिनकी value सिर्फ बढ़ें, घटे नहीं बलकि ये हो कि इन पर जो भी return आपको मिले, वो आपको होने वाले losses से कहीं ज़ादा हो अगर आप ऐसा कर पाते हैं, तो आप हमेशा अपनी investment पर अच्छी return enjoy करते रहेंगे Shares के साथ में challenge ये है कि किसी को भी नहीं पता होता कि future में क्या होने वाला है इसी वज़े से share prices में बहुत ज़ादा उतार चड़ाव आता है इस quality की वज़े से market में दो तरीके के participants आ जाते हैं पहला share traders, दूसरा share investors एक trader इस उमीद में shares को regularly खरीदता है और बेशता है कि छोटे वक्त की fluctuation के अंदर वो पैसा बना सकता है इस तरह की activity के लिए common term दी गई है day trading ये बहुत ज़ादा potential return offer करती है लेकिन इसमें बहुत ज़ादा risk भी है खास तोर पर उनके लिए जो specialized knowledge नहीं रखते shares की कीमत अगले एक या दो साल के अंदर क्या होगी ये expect करना एक बात है लेकिन अगले घंडे में क्या होने वाली है इसका अनुमान लगा पाना दूसरी हालांकि reward इतने बड़े हो सकते हैं कि Mount Everest की चोटी चूले लेकिन नुकसान भी इतना बड़ा हो सकता है कि आप आसमान से जमीन पर आ गिरें करोड और डॉलर का नुकसान उठाने वाले major financial institution के अंदर काम करने वाले experience traders की कहानियों के हिजाब से ये एक तरह का जुआ ही है एक share investor एक long term view के हिजाब से काम करता है और उन companies को ढूण रहा होता है जो savings accounts और bonds से ज़ादा return दे सके और ऐसा करते हुए वो ये बात अच्छी तरह से जानता है कि वो जितने return की उमीद कर रहा है वो उसे 2 या 3 साल में नहीं मिलेगी अपने इस नजरिये से उसे 2 potential benefits मिलता है बहुत सारी studies में देखा गया है कि बहुत सारे साल तक जब rate of return shares के उपर मिलता है तो वो savings account और bond से मिलने वाले return से कहीं ज़ादा होता है इसका सबूत overwhelm करने वाला है साथ ही ये आपको एक ऐसी position के अंदर डाल देता है जहां आप share की कीमत की short term volatility को ignore करके जिंदगी में ज़ादा relax रह सकते हैं और आपके पास एक optimism भी होगा जो आपके दोस्तों और परिवार की जिंदगी को भैतर बना सकता है शांदार rate of return के मामले में shares बहुत ज़ादा attractive लग सकते हैं लेकिन हमें liquidity, risk, term और capital के हिसाब से भी इसको देखने की ज़रूरत है bonds की तरह ही shares को भी ज़रूरत के हिसाब से बेचा जा सकता है लेकिन shares की कीमत भी उपर नीचे हो जाती है और dividend की guarantee नहीं होती shares के अंदर अच्छी खासी liquidity तो होती है लेकिन साथ में risk भी होता है जहां तक बात है term की shares को medium से long term investment माना जा सकता है अगर आप इसमें पैसा invest कर रहे हैं तो कम से कम 2-3 साल का सोच कर ही आगे कदम बढ़ाए इसके बाद बारी आती है capital की जब आप shares खरीदते हैं तब आप trading की fees देते हैं और बेचते वक्त दूसरी fees देते हैं इस fees के अशर को कम करने के लिए आप कम से कम एक company में 1000 डॉलर invest करते हैं जादातर investor कहते हैं कि अगर आप shares में invest कर रहे हैं तो आपको एक साथ कहीं company के shares में invest करना चाहिए अगर अपने सारे अंडे एक टोकरी में डाल दिये तो टोकरी को कुछ होते ही सारे अंडे बरवाद होने का risk होगा और इसलिए एक ही जगा सारा पैसा लगाने से ये एक high risk वाली strategy हो जाती है इस problem से निपटने के लिए आपको कुछ हजार से ही शुरू करना होगा इसके बाद हम बात करेंगे property के shares को आपको long term के अंदर अपनी wealth को एक बहुत शांदार तरीके से बढ़ाने की opportunity देते हैं वही property आपको इससे भी ज़ादा तेजी से wealth को बढ़ाने की opportunity देते हैं bonds और shares की तरह ही property से भी आपको दो potential benefit मिलते हैं पहला अगर property की value बढ़ जाती है तो capital gain होगा दूसरा अगर property को rent पर दिया जाता है तो उससे income आ सकती है इसकी वज़े से तीन टाइप के property investors होते हैं पहला property trader दूसरा property developer और तीसरा landlord एक trader property को खरीद के और बेज के पैसा बनाता है यानि कि market value से कम पर खरीदने की कोशिश करता है और इस उमीद में कि वो उसे जादा कीमत पर बेज पाएगा एक developer property को बहतर बना कर पैसे कमाता है हो सकता है कि वो जमीन का plot खरीदें जिस पर वो नहीं property बना सके या फिर उन properties को खरीदें जिन में restoration की जरूरत हो या फिर उन्हें और जादा develop करना हो इसमें intention ये होती है कि जरूरी काम कर दिया जाए और उसके बाद property को profit के लिए बेचा जाए उसके बाद आते हैं landlord ये लोग property को खरीदने और बेचने के काम में नहीं होते हैं बलकि ये property इसलिए चाह रहा होते हैं कि उनके पास rental income का एक reliable source हो trader, developer और landlord की मौझूदगी की वजह से प्रोपर्टी में invest करने की दो अलग-अलग approach बन गई है पहली बेचने के लिए खरीदना दूसरी रेंट के लिए खरीदना traders और property developers दोनों ही बेचने के लिए खरीदने वाली approach को adopt करते हैं जबकि दूसरी जगा landlord रेंट के लिए खरीदने की approach adopt करता है इसमें कोई शक नहीं कि अगर property पर potential rate of return हाई है तो risk भी उतना ही बड़ा है चारों investment opportunities में से property सबसे ज़्यादा कम liquidity वाली investment opportunity है एक property को बेचने के लिए महिने लग सकते हैं और कई बार उससे ज़्यादा भी experience ने दिखाया है कि वक्त वक्त पर property की value उपर भी जा सकती है और नीचे भी इसलिए इसमें risk भी जुड़ा हुआ है साथ ही rental income होगी इसकी guarantee नहीं दी जा सकती जहां तक बात है term की तो आपको अपने investment के उपर return बनाने के लिए महिनों तक या फिर कभी कभी सालों तक इंतजार करना पड़ सकता है लेकिन जब property को बाकी type की wealth create करने वाली assets के साथ compare किया जाता है तो असली फर्क capital की ज़रूरत में दिखाई पड़ता है property की कीमत अकसर 1000 लाखों डॉलर में होती है इसलिए आप property में तभी पैसे लगाएं उपर है कि आप अपनी परिस्थितियों के हिसाफ से इन चारों wealth बनाने वाली assets में किसका चुनाफ करते है आपके चुनाफ पर इनसे मिलने वाले offers का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है अलाकि इसके अलावा और भी कहीं चीज़े हैं लेकिन जब बात होती हैं सही investment चुनने की तो ज़्यादातर investor के लिए सबसे एहम होता है risk और reward की बीच का trade-off जितना ज़्यादा risk होगा, rate of return भी उतना ही ज़्यादा होगा savings account काफी ज़्यादा secure माने जाते हैं इसलिए इन्हें low risk investment की तरह देखा जाता है अगर banks fail होते हैं तो आपके investment default होने की chances बहुत-बहुत कम होते हैं इसलिए इन पर rate of return भी कम होता है savings account के मुकाबले में bonds ज़्यादा rate of return देते हैं लेकिन bonds के price कम ज़्यादा होते रहते हैं और साथ ही इन्हें issue करने वाले के default कर जानी की possibility भी बनी रहते हैं अगर आप अच्छी तरह से सोच समझ कर इसका चुनाफ करते हैं तो इनमें risk कम हो जाता है लेकिन savings account से फिर भी ज़्यादा ही रहता है shares की कीमतों में अचानक ही बहुत ज़्यादा उतार चड़ावा जाते हैं लेकिन इसके बावजूद ये बहुत ही rare है इस stock market में आपका सारा पैसा डूब जाए लेकिन shares में bonds के मुकाबले ज़्यादा risk होता है अगर ज़्यादा risk के बदले वो आपको ज़्यादा return भी तो देते हैं property की बात करें तो property की कीमत बढ़ भी सकती हैं और घट भी सकती हैं property के साथ ये problem भी है कि बहुत सारा पैसा एक single asset में block हो जाता है अगर वो specific asset की कीमत घटती हैं तो chances है कि आपको भारी loss का सामना करना पड़े इसलिए property सभी wealth creating assets या investment में सबसे ज़्यादा risk है लेकिन इसमें इस higher risk के बदले एक शांदार return हासिल करने का potential भी बहुत है return, liquidity, risk, term और capital, savings account में सबसे कम return होता है, bond में उससे ज़्यादा, shares में उससे भी ज़्यादा और property में सबसे ज़्यादा, savings accounts, bonds और shares इन तीनों को चुनते समय, liquidity एक important key factor होता है जबकि property में नहीं, savings accounts और bonds में risk उतना बड़ा मुद्दा नहीं है, जितना share और properties में होता है savings account में term इतना matter नहीं करती, जितना bonds, shares और properties में savings accounts में capital भी इतना बड़ा issue नहीं है, जितना bonds, shares और property में है इनके आधार पर हमें कुछ चीज़े समझ में आती है, जैसे कि savings account में liquidity बहुत ज़्यादा होती है, कम risk होता है short term में ही return दे सकता है, और savings accounts में बहुत कम capital investment की ज़रूवत होती है वहीं दूसरी तरफ, properties सबसे ज़्यादा risk वाली investment होती है liquidity भी बहुत ज़्यादा नहीं होती ऐसे return देती हैं जिसको achieve करने के लिए बहुत लंबे वक्त की ज़रूवत पड़ती है और बहुत ज़्यादा capital की भी ज़रूवत होती है आपके लिए कौनसी wealth creating assets सही है, ये फैसला लेने के लिए आपको decide करना है कि higher rate of return हासिल करने के लिए आप किस हद तक जा सकते हैं आप अपनी life की किस stage पर खड़े हैं ये बात भी अपने लिए एक सही wealth creating asset के चुनाफ पर असर डालती हैं जब आप अपने career की शुरुवात में होते हैं तो आपके पास funds बहुत काम होते हैं आपके पास उस समय जितना भी पैसा होता है आप उसे inflation से protect करना चाहते हैं तो ये जाहिर सी बात है कि इस stage पर savings accounts आपको अपने लिए सबसे जादा safe option लगता है जैसे जैसे आप अपनी working life में grow करते हैं आपकी income भी बढ़ती हैं ये वो time होता है जब आप अपने living standard को बढ़ाने और अपनी retirement के लिए एक fund तयार करने के लिए अपनी wealth को बढ़ाने पर focus करना चाहते हैं ऐसे में shares और property ही वो दो main opportunity हैं जो आपकी जरूरत को पूरा करती हैं ये वो stage है जब बहुत सारे लोग financial advisor ये fund manager जैसी third party को approach करते हैं ताकि वो उनके लिए investment decision ले सके हम अगर जैसा मैंने पहले भी कहा हैं कि अगर आप अपनी investment खुद करने का फैसला करते हैं तो आप fees का काफी पैसा बचा लेते हैं जिसकी वज़ा से आपका return बहुत ज़ादा बढ़ जाता हैं इसके अलावा अगर सिर्फ retirement के perspective से सोचा जाए तो retirement के बाद एक regular income पाने के लिए bonds सबसे अच्छा option है क्योंकि ये कम risk पर कई सालों तक fixed rate of interest दे सकते हैं तो ये थी investment की कुछ और varieties जिनमें पैसा invest करके आप अपनी wealth की value को बढ़ा सकते हैं लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी life के हर mode पर सिर्फ एक तरह की investment करें करियर की बीच और आखिर में अधिकतर लोग अपना काफी पैसा property और shares में invest करते हैं लेकिन उनके साथ savings account और bonds में भी कुछ पैसा invest किया जा सकता है retirement तक आते आते कई लोग अपना share portfolio भी maintain कर रहे होते हैं इसका मतलब यही हुआ कि आप अपनी life में एक साथ एक ही समय पर या फिर अलग-अलग समय पर इन चारों टाइप्स की investment में अपना पैसा invest कर सकते हैं चलिए अब अगले episodes पर जाने से पहले मैं आपको इन episodes की highlights बता दूँ जिने पैसा invest करने वालों के लिए याद रखना बहुत ज़रूरी है किसी भी investment में liquidity, risk, term और capital के साथ trade-off होता है और example अगर आप अपनी investment पर ज़्यादा return चाहते हैं तो आपको long term investment करनी होगी इसके लिए आपको एक लंबे समय तक अपना पैसा invest करके भूल जाना होगा इसी को trade-off कहा जाता है जिसमें एक चीज पाने के लिए आपको अपनी किसी दूसरी चीज का sacrifice करना पड़ता है savings account inflation से अपने funds को बचाने का सबसे best option है bonds कई सालों तक आपको एक fixed regular income दे सकते है shares और property में invest करने से आपका पैसा कई गुना बढ़ सकता है अपना पैसा invest करने से पहले बाकी चीजों के अलावा इस बात पर भी गौर कीजिए कि आप अपनी life के किस mode पर है और उस समय किस asset में पैसा invest करना आपकी लिए सबसे अधिक फायदे मन रहेगा private investor से जुड़े कुछ चौंकाने वाले facts है कुछ लोगों का पैसा इसलिए डूब जाता है क्योंकि वो अपने दोस्त या कलीक्स की दिवगी advice के according invest करते हैं कुछ इसलिए डुबा बैठते हैं क्योंकि वो जिस चीज में invest कर रहे होते हैं उन्हें उसकी समझ नहीं होती कुछ को risk का advantage लेना नहीं आता तो invest करते हैं और उसके बाद उसे भूल जाते हैं कुछ को किसी reason से अचाना कि अपनी investment को cash करना पड़ता है तो कुछ का पैसा सिर्फ इसलिए डूपता है क्योंकि उन्हें किसी अच्छी investment की opportunity को पहचाना नहीं आता ये सारे issues सिर्फ discipline की कमी के कारण होते हैं investing का whole concept ही एक अच्छी return देने वाली investment ढूण कर उसे manage करना है अगर आप सही decision लेते हैं तो आप पैसा बनाएंगे अगर आप गलत decision लेते हैं तो आप अपने पैसों से हाथ धो बैठेंगे problem ये है कि बहुत सारे लोग अपने emotions को आगया आने देते हैं और investment का decision लेते हुए आपका सबसे बड़ा दुश्मन ही आपका emotional होना है आपको एक opportunity पसंद है इसका मतलब ये नहीं है कि ये एक अच्छी investment है ठीक वैसे ही जैसे आपका किसी opportunity को पसंद ना करना उसे बुरी investment नहीं बना देता इंवेस्टिंग में discipline की क्या importance है और उसमें investing के 6R हमारी कैसे help करते हैं आईए अब मैं आपको उसी के बारे में बताता हूँ इंवेस्टिंग का decision लेते हुए आपको एक discipline follow करना पड़ता है ये तो आप जानते ही हैं कि investing का मूल risk और reward की बीच का trade-off है जैसे कि ये दोनों ही R letter से शुरू होते हैं तो कोई भी marketing manager इनको investing के 2R की तरह promote करना चाहेगा वो दो concept जिनके उपर हर investor को अपनी पूरी attention देनी चाहिए आलाकि ये सच है कि आपको अपने funds पर जितना ज़्यादा rate of return हासिल होगा आपके investment उतना ही ज़्यादा बहतर perform करेगी लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा rate of return को achieve करने के लिए आपको और ज़्यादा risk लेने की ज़रूरत है जैसा कि मैंने आपको पिछले episode में बताया था कि एक अच्छी investment का चुनाफ करने के लिए आपको liquidity, investment की term और investing के लिए जो capital चाहिए होते है उसे भी consider करना पड़ता है लेकिन अपने पैसों को अपने से दूर करने के बाद भी इस बात की कोई guarantee नहीं होते कि आपकी वो investment आपकी expectation के हिसाब से ही perform करेगी इसलिए आपके investment के decision लेने से लेकर उसके mature होने तक उस पर नजर रखना बहुत ज़रूरी है जब भी मैं लोगों को investment से जुड़े decision लेना सिखाता हूँ तो मैं हर बार उनसे यहीं कहता हूँ कि एक अच्छा decision लेने के लिए एक शर्त ये भी है कि आपने इसे जुड़े हर issue पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लिया है मैं तो यहां तक कहता हूँ कि investing के दो नहीं 6 hour है इन 6 hour के बारे में aware होकर ही आप investment के ऐसे decision ले सकते हैं जो आपको अच्छी return देने के साथ साथ आपको एक bright future का वायदा भी देंगे Investing के वो 6 hour है Recognize, Reward, Risk, Research, Review, Revisit Investment से जुड़े हर एक decision में यह 6 के 6 elements शामिल होने जरूरी है आप देखेंगे कि हर element दूसरे element तक logically पहुँच जाता है तो हमने यहाँ पर एक तरीके से एक process को पहचान लिया है जो investment के फैसले लेने के process को 6 stage में divide करता है इसकी हर stage में 1 hour होता है आईए इन सारी stages को step by step और ज़्यादा गहराई से समझते है पहली stage है recognize सबसे पहले आपको investment की available opportunities को पहचानने और उनके बारे में aware होने की ज़रूरत है इसके बाद आपको ये देखना है कि उनमें से आपके लिए कौनसी सही है दूसरी stage है reward अगर आपने अच्छी investments की opportunity को पहचान भी लिया तो ये ज़रूरी नहीं कि आपके लिए उसमें invest करना ज़रूरी है ये सब opportunities आपके पैसों की value को बढ़ाती है ये एक बात है लेकिन उन opportunities में अपना पैसा invest करना क्या worth है ये अलग matter है इसके लिए आपको potential rate of return को पहचानने की ज़रूरत है लेकिन reward की stage में इसके अलावा और भी बहुत कुछ है जो आपने शायद सोचा भी नहीं होगा इतिहास ने हमें बार-बार इस बात के लिए सावधान किया है कि अतीत में जिस भी investment ने जो भी अच्छा बुरा return दिया उसके आधार पर हम future में किसी भी investment में कोई उमीद नहीं रख सकते कल जो एक अच्छा option था ज़रूरी नहीं कि वो आज क्या future में भी एक अच्छा best option ही रहेगा तो पहला challenge है future का rate of return identify कर पाना तीन forces होती है जो आपकी rate of return को बहुत ज़ादा limit कर सकती है पहली inflation दूसरी tax और तीसरी fees आईए सबसे पहले inflation पर बात करते हैं बढ़ते हुए price आपकी future returns की value को कम कर देते हैं आप inflation control नहीं कर सकते लेकिन आप ये जान सकते हैं कि ये आपकी investment पर किस तरह से असर डालेगा अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपने जितने पैसों से start किया था वो भी आपके पास नहीं बचेंगे दूसरी चीज है tax टाइक्स भी आपके rate of return पर असर डालता है किसी भी tax efficient और tax free investment के बारे में जानकारी होने से आपके rate of return बहुत ज़ादा बढ़ सकते हैं तीसरी चीज है fees अगर आप investment decisions के लिए किसी third party की services लेते हैं तो आपको fees देनी पड़ती है ये fees अकसर investor के लिए transparent नहीं होती है और एक इंसान के जिंदगी में ये कहीं 1000 डॉलर तक भी पहुंच सकती है सिर्फ इन fees के बारे में aware होकर और ये जानकर कि इनको कम कैसे किया जा सकता है आप अपने investment की performance और future को बहतर बना सकते हैं तीसरी stage है risk तीसरी stage का R risk की तरफ हमारा ध्यान खीचता है यनि कि किस investment में क्या risk है इस stage से उसकी पहचान की जाती है इससे भी ज्यादा उन तरीकों का पता लगाया जाता है जिनने apply करके हम उन सभी risk को कम कर सकते है किसी भी एक independent investor के लिए risk कम करने की तरीकों को जानना एक बहुत जरूरी skill है इसके बाद आती है stage 4 यहाँ R का मतलब है research इस stage में आपको उन तीन factors पर research करने की जरूरत है जो risk के साथ साथ एक investment की suitability पर असर डाल सकते है और वो है liquidity, term और capital जहाँ तक बात है liquidity की अगर जरूरत पढ़ने पर भी आपके पास अपने पैसों की access ना हो तो ऐसी investing ही बेकार है इसलिए कहीं भी invest करने से पहले आपको ये confirm करना चाहिए कि क्या जरूरत पढ़ने पर आपको अपने पैसों पर तुरंत access मिल जाएगी साथ ही ये भी तसलिक करनी होगी कि कहीं ऐसा करने से आपको कोई penalty या fees तो नहीं देनी पढ़ेगी ये बहुत आम है कि fund managers के पास अपना पैसा invest करते ही लोगों को अचानक से पैसों की जरूरत पढ़ जाती है तब fund managers इसके लिए उनसे penalty के रूप में एक मूटी रखम वसूलते हैं उसका नतीजा ये निकलता है कि जितने पैसे उन्होंने invest किये होते हैं उससे बहुत कम पैसे उन्हें वापस मिलते हैं टर्म की बात करें तो ये investment पर depend करता है कि आप कोई return पाने से पहले अपने पैसों को कितने समय तक block करनी के लिए तयार है और पिस अबसे आखरी में capital को consider किया जाता है इस stage में ये भी देखा जाता है कि आपके पास जितने पैसे हैं उनसे किस टाइप की investment करना सही होगा जैसे अगर आपके पास 5000 डॉलर हैं तो आपके लिए savings account एक अच्छा option है property नहीं stage 5 review 6 hour की पहली 4 stage पूरी कर लेने के बाद time आता है decision लेने का और इसी time आपको ज़रूरत पड़ती है 5th hour की ये hour review को define करता है कोई भी final decision लेने से पहले आपने अब तक जो भी उसके बारे में पता किया है उसे एक बार फिर से review करे जैसे जिस भी investment के बारे में आप सोच रहे हैं उसकी rate of return क्या है inflation, tax और fees इस पर कैसा असर डालेंगे इसमें risk क्या-क्या है और उनको कम कैसे किया जा सकता है आप अपनी सारी investment या थोड़ी बहुत investment खत्म हो जाने की possibility को low, medium या high कहा रखते हैं आपका पैसा कितना accessible है आप इस investment को कितने समय तक रखने की उम्मीद कर रहे है आपको इसमें कितना invest करने की ज़रुवत है इन सारे सवालों के जवाब मिलने के बाद ही आप ये decision ले सकते हैं कि क्या वो potential investment आपके लिए सही है इस stage पर ही आपको ये भी decision लेना होता है कि आप अपना पैसा invest करना भी चाहते हैं या नहीं इसके बाद आता है sixth और आखरी आर ये आर आपसे क्या कहता है आईए मैं बताता हूँ आत्मसंतोश investors के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक है बहुत से लोग एक बार पैसे लगाने के बाद उसे भूल जाते हैं लेकिन दुनिया लगातार बदल रही है और investment के अफसर भी इसलिए सतर्क रहना बेहत ज़रूरी है sixth आर revisit को represent करता है जो ये कहता है कि आपके अंदर नियमित रूप से अपनी की हुई investment की current और potential progress का निरिक्षन करने का अनुशासन होना चाहिए साथ ही अगर आपको अपने पैसों पर कहीं और अच्छा return मिल रहा है तो आपको हमेशा अपने पैसों को उस जगह invest करने के लिए भी तयार रहना ज़रूरी है जैसा कि मैं अकसर अपने training program में कहता हूँ कि आपको अपनी investment से शादी नहीं बलकि उसे date करना चाहिए आईए अगले episode पर जाने से पहले एक बार फिर से इस पूरे decision making process को समझ ले किसी भी investment decision को लेने के लिए ये जो six hour वाली approach है ये कोई चुटकियों में करोड़पती बनाने वाली scheme नहीं है बलकि ये एक तरीका है जिसके जरीए आप अपने decision making process में discipline लेकर आ सकते हैं एक ऐसा discipline जो आपको एक कदम पीछे ले जाकर objective होने के लिए force करता है अगर आप बहुत जादा informed decision लेना चाहते हैं तो आपके पास six hour को address करने के अलावा कोई और choice नहीं है जादा तर investment decision की गलतियों को प्रोसेस को कुछ यूँ समझा जा सकता है इस प्रोसेस को इस तरह summarize किया जा सकता है नमबर एक opportunity को recognize करो नमबर दो potential reward को पहचानो नमबर तीन risk assess करो नमबर चार performance को affect करने वाले दूसरे factors पर research करो नमबर पांच एक से लेकर चार तक के stages में मिली चीजों को रिव्यू करो नमबर चै अपनी investment को regularly revisit करो जब भी आप spare यानि अपने सभी खर्चों के बाद बचे हुए पैसों को लेकर ये सोच रहे होते हैं कि आखिर उनके साथ क्या किया जाए तो आपके दिमाग में सबसे पहले जिस investment का खयाल आता है वो है savings account savings account को लेकर लोगों के मन में ये आम धारणा होती है कि इसमें invest करना बहुत ही सीधा और सरल है आप इनमें पैसा deposit करते हो और आपको उस पर interest मिलता है इसमें आपका पैसा डूब नहीं सकता लेकिन अफसोस की बात ये है कि जितनी simple ये investment देखने में लगती है उतनी ये है नहीं बहुत से लोग इसमें ये सोचकर पैसा invest करते हैं कि उनका पैसा समय के साथ लगातार बढ़ेगा लेकिन सच्चाई ये है कि इसके साथ वो जहां से शुरू करते हैं उससे भी खराब स्थिती में पहुँच जाते हैं आखिर ऐसा क्यों होता है इस एपिसोड में हम savings account पर गहराई से चर्चा करेंगे साथ ही ये पता करने की भी कोशिश करेंगे कि कैस savings accounts आपके महनत से कमाए गए पैसों को invest करने के लिए best option है या नहीं ऐसा हम 6R वाली अप्रोच से करेंगे 6R की पहली अप्रोच है opportunity को recognize करना जब बात savings की आती हैं तो ज़्यादा तर लोग मान कर चलते हैं कि उन्हें सिर्फ सभी savings account में से अपने लिए एक ऐसा option चुनना है जो उनकी जरूरत के हिसाब से हो और जो बहतर rate of interest भी देता हो यह अपने आप में एक बहुत बड़ा challenge हो सकता है क्योंकि interest rate चुनने के लिए market में एक बहुत बड़ी range available है अगर आप चाहते हैं कि आप अपने लिए एक बहतर rate of interest का चुनाफ कर पाएं तो आपको time निकाल कर सबसे पहले यह समझना होगा कि savings account में interest rate अलग-अलग क्यों होते हैं financial institution को आपका पैसा इसलिए चाहिए ताकि वो उसे आगे loan देकर अपनी investment strategies को पूरा कर सके जाहिर सी बात है कि वो ऐसे funds raise करना चाहेंगे जो उनके लिए cost effective हो यानि कि उन पर उन्हें जितना कम pay करना पड़ेगा उतने जादा उनके profits बढ़ेंगे इसलिए bank जैसे financial institution को ऐसे cost effective तरीके अपनाने पड़ते हैं जिनकी मदद से वो बचत करने वाले लोगों को अपनी और आकर्शित कर पाते हैं यहां ये बात ध्यान देने वाली है कि बैंकों के लिए सबसे पहला concern fund raise करने की total cost होती है ये वो amount है जो वो आपके पैसों के बदले आपको pay करते हैं second point है वो दो main factor जिनसे मिलकर funds की ये total cost calculate होती है इसमें पहले factor है interest और दूसरा है transaction cost transaction cost वो खर्चा आता है जो पैसा जमा करने और निकालने पर होता है अगर वो आपको इस transactional cost को कम करने के लिए encourage कर सकते हैं तो वो आपकी investment पर आपको interest के रूप में ज़ादा reward भी दे सकते हैं ऐसा करने के लिए उनके पास तीन तरीक हैं वो आपको long term deposit करने के लिए encourage कर सकते हैं इसके अलावा कुई भी financial institution चाहेगा कि आप उनके पास साल में हर महिने 1000 डॉलर deposit करने की जगा उनके पास एक ही बार में 12000 डॉलर जमा कर दे एक साथ एक बड़ी रकम का आना उनके लिए एक फायदे का सौधा होता है transactional cost कम करने के लिए उचाते हैं कि आप अपनी investment की सारी dealing फोन या इंटरनेट पर ही कर ले ताकि उनके office setup की cost कम हो सके ये सब तरीके अपना कर वो अपनी total cost को कम कर पाते हैं इसका direct impact आपको मिलने वाले interest पर पढ़ता है यानि वो आपको भी ज़्यादा interest पे करने की स्थिती में होते हैं ज़्यादा तर financial institution के लिए इन तीनों तरीकों में से सबसे ज़्यादा important है term यानि कि आपके द्वारा की गई investment की अवधी financial institution जितने लंबे समय तक आपके funds को use कर पाएंगे उतना ही ज़्यादा interest rate वो आपको offer कर पाएंगे सबसे कम interest rate उन accounts पर होता है जहाँ पर आप बिना किसी penalty के अपने funds को कभी भी withdraw कर सकते हैं high interest rate अक्सर उन accounts पर offer किया जाता है जिनमें आप अपना पैसा तुनत नहीं निकाल सकते यही नहीं penalty charges से बचने के लिए आपको advance notice भी बेजना पड़ता है जो कि आमतोर पर 30, 60 या 90 दिन का होता है highest rate of interest fixed term deposit पर मिलता है जिसमें आप अपना पैसा 1, 2 या 3 साल के लिए invest करते हैं इसे आप fixed deposit या फिर FD के नाम से भी जानते हैं तो जब आप अपने लिए savings account का एक best option ढूण रहे होते हैं तो आपको शुरू में ही फैसला करना होता है कि आप कितना invest करने वाले हैं और कितने time के लिए करने वाले हैं साथ ही transaction करने के लिए कौन सा तरीका आपको सबसे बहतर सूट करता है आईए अब savings account को 6R की दूसरी approach यानि reward के हिसाब से देखते हैं अपने लिए एक best savings account का चुनाफ करने के बाद stage आती है उस पर मिलने वाले potential rate of interest को पहचानना यानि कि इस बात को लेकर शौर होना कि आपको अपनी इस investment पर कितना interest मिलेगा लेकिन जितना आसान आप इसे समझते हैं ये इतना भी आसान नहीं है क्योंकि हर account पर तीन अलग-अलग तरह के interest अपलाए होते हैं इसमें पहला है gross rate दूसरा है post tax rate और तीसरा है real rate अगर आप इन तीनों को समझने और अपनी savings पर इनके असर को पहचानने में फेल होते हैं तो शायद आप अपने पैसों से हाथ दो बैठे ऐसा कब हो जाएगा ये भी आपको पता नहीं चलेगा अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो शुरुवात में आपको शायद थोड़ा मुश्किल लग सकता है लेकिन अगर आप savings अकाउंट में अपने पैसों को बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं तो आपको ये समझना ही पड़ेगा चलिए पहले बात करते हैं gross rate of interest की gross rate of interest वो होता है जिसे दिखा दिखा कर financial institution आपको savings account में invest करने के लिए आपको अपनी और आकरशित करते हैं अगर एक offer ये कहती हैं कि वो हर साल आपको 5% का gross interest देगी तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप उस offer में अपने 100 dollar invest करेंगे तो साल के अंत में आपको उस पर 5 टके के हिसाब से 5 dollar जादा मिलेंगे लेकिन अफसोस की बात ये हैं कि ये जरूरी नहीं है कि आपको ये 5% का rate of interest पूरा ही मिलेगा बहुत सारी देशों में किसी भी तरह के कमाए हुए interest के उपर tax देना होता है और ये tax आपके account में interest आने से पहले ही कट सकता है या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको इसके उपर बाद में tax देना पड़े चाहे तरीका कोई भी हो उसका overall effect यहीं रहता है जो interest आप earn करते हैं वो आपको पूरा नहीं मिलता मान लीजे कि आपने 100 dollar invest किये और आपसे कहा गया कि rate of interest 5% है savings की income के उपर tax rate है 30% तो यहाँ पर जो 5 dollar आपको interest के रूप में मिलने वाले हैं उसमें से 30% यनि की 1.5 dollar आपको सरकार को देना होगा और आपके बास बचेंगे 3.5 dollar इसका नतीजा ये निकलेगा कि आपकी savings साल के अंत में 100 dollar invest करने पर 3.5 dollar से ही बढ़ेगी यनि कि जो interest rate आपको मिलेगा वो 5% की जगा 3.5% होगा वो सकता है कि आप सोच रहे हो कि भले ही मेरा पैसा कम परसेंट से बढ़ रहा है लेकिन बढ़ तो रहा है मगर क्या पता आपका पैसा बढ़ने की जगा कम हो रहा हो लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है इंफलेशन पैसों की पर्चेसिंग पावर को धीरे धीरे खक्म कर रहा होता है वक्त के साथ-साथ सामान और सर्विस की कीमते उपर जा रही होती है अगर इंफलेशन 4% हर साल से बढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि एक साल के वक्त में चीजों की कीमते जो हैं उससे 4% जादा हो जाएंगे दूसरे शब्दों में अगर किसी चीज की कीमत आज 100 डॉलर है तो अगले 12 महिनों के बाद ये बढ़कर 104 डॉलर हो जाएगे रियल रेट अफ इंट्रेस्ट पोस्ट टैक्स रेट और रेट अफ इंट्रेशन के बाद बचा हुआ रेट होता है जैसे कि आपका एक सेविंग्स अकाउंट है जो 5% हर साल का इंट्रेस्ट आफर कर रहा है आप 30% टैक्स देते हैं और इंट्रेशन 4.5% है तो इसके इसाब से रियल रेट अफ इंट्रेस्ट कुछ इस तरह से calculate होगा आपको ग्रॉस रेट अफ इंट्रेस्ट में से टैक्स और इंफलेशन रेट को जोड़ कर उस नंबर को माइनस करना होगा इस एक्जाम्बल के अकॉर्डिंग 5% ग्रॉस रेट अफ इंट्रेस्ट में से टैक्स के 1.5% और इंफलेशन के 4.5% के जोड़ को माइनस करने के बाद बचता है माइनस 1% और यही आपका रियल रेट अफ इंट्रेस्ट है मान लीजे कि आपने अपने सेविंग्स अकाउंट में 100 डॉलर इंफेस्ट किया है तो ग्रॉस रेट कहता है कि आप एक साल में 5% अं करेंगे जो होए 5 डॉलर टैक्स रेट कहता है कि इस कमाए हुए इंट्रेस्ट के ऊपर 30% टैक्स लगेगा जो कि हो जाता है 5 डॉलर का 30% याने की 1.5 डॉलर तो इस हिसाब से टैक्स आपके रेट आफ इंट्रेस्ट को 1.5% से कम कर रहा है तो टैक्स के बाद याने की पोस-टैक्स इंट्रेस्ट 3.5% हो जाता है याने की एक साल के अंत में आपके पास 103.5 डॉलर होंगे लेकिन अभी भी हमें inflation cost को calculate करना भागी है एक 4.5% का inflation rate हमें बताता है कि जो चीज आज 100 डॉलर की है वो एक साल के बाद 104.5 डॉलर की हो जाएगी अब problem यह है कि अगर आप उन्ही 100 डॉलर को deposit करते हैं तो एक साल के बाद आपको savings account से 103.5 डॉलर ही मिलेंगे यहने कि जो चीज आप आज afford कर सकते हैं एक साल के बाद आप उसे afford नहीं कर पाएंगे इसी situation में इस calculation का आखरी हिस्सा अपना role play करता है आपको interest rate में से tax rate निकालने के बाद मिला post tax interest rate अब इस post tax interest rate में से inflation का rate भी निकालने की ज़रूवत है तो 3.5% के post tax interest rate से inflation के 4.5% को निकालने से हमें मिलता है minus 1% यह minus 1% कह रहा है कि एक साल में आप आज के मुकाबले में एक ठका ज़्यादा खराब स्थिती में होंगे आपकी purchasing value एक ठका कम हो जाएगे मैं यहाँ यह भी सपश्ट कर देना चाहता हूँ कि यह सिर्फ मेरा एक अंदाजा है मैं जानता हूँ कि कुछ लोग मुझसे agree कर सकते हैं कि एक साल में अगर कोई चीज 104.5 डॉलर की हुई है तो अगर आप 103.5 earn करते हैं तो उसका loss केवल 1% का ही तो हुआ है loss चाहे कितने का भी हुआ हो मगर हुआ तो है इस बात को simple रखते हुए मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि आपको roughly इस बात का पता होना चाहिए कि अपनी earnings में से inflation cost minus करने के बाद आप किस थिती में होंगे विशे एक real formula भी है जो आपको exact rate of interest बता सकता है लेकिन यखीन मानिये आप उसे जानना नहीं चाहेंगे मगर क्यों? आईए आपके इस सवाल का जवाब ढूंटे जादातर investors का mean objective होता है अपने पैसों को inflation की मार से बचाना इसलिए समझदार EC में हैं कि आप ये चिक करते रहें कि आपको अपनी savings पर regular basis पर कितना real rate of interest मिल रहा है अगर हम real rate of interest की positive और negative side को देखें तो positive real rate of interest वो होता है जो time के साथ आपकी spending power को बढ़ाता है जबकि negative real rate of interest आपकी इस spending power को कम करते करते पूरी तरह खत्म कर देता है और मैं ये आभी बता दूँ कि इस real rate of interest को calculate करने की जिम्यदारी भी सिर्फ आप ही की है क्योंकि कोई भी financial institution आपको ये calculation करके नहीं देगा आपकी savings पर मिलने वाला interest rate inflation cost से ज़ादा है या नहीं इसे पता करने का एक और तरीका है आपको सिर्फ ये calculate करना होगा कि inflation की स्थिती में भी ज़ादा है तो definitely आपकी spending power बढ़ेगी ही fortunately इसे calculate करने का एक simple सा formula भी आपके लिए available है जिसके लिए आपको सिर्फ दो number चाहिए पहला inflation rate दूसरा tax rate जो आपको अपने earning किये हुए interest पर देना है अब इसके आगे ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मैं अब आपको इस formula की calculation बताने जा रहा हूँ 100% में से rate of interest माइनस करके जो figure आएगी उससे rate of inflation को divide करना है और फिर उस number को 100% से multiply करना है कुछ आया समझ में? चलिए मैं ही इसे आपके लिए थोड़ा simplify कर देता हूँ इसके लिए अब हम उनी numbers को लेते हैं जिनके बारे में हमने अभी बात की थे उसके हिसाब से inflation rate था 4.5% और tax rate है 30% तो हम जानते हैं कि हमें rate of interest को यानि की 100% माइनस rate of interest से divide करना है तो 100% माइनस 30% हुआ 70% तो अपने calculator खोलिए और उसमे inflation rate 4.5% को इस 70% से divide कीजे और फिर उस number को 100% से multiply कर दीजे इसका जवाब आएगा 6.4% इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप 30% tax दे रहे हैं और inflation का rate 4.5% है तो आपको minimum gross rate of interest चाहिए 6.4% अब ये calculation आपको खुद करनी है financial institution को उन savings account को highlight करने में कोई दिल्चस्पी नहीं है जो बढ़ती हुई कीमतों के साथ ना चल सके खैर मुद्दे पर वापस आते हैं सारी बात का मतलब है कि जो भी savings account आपको 6.4% से उपर interest दे रहा होगा वो सही होगा यानि कि आपकी purchasing power बढ़ेगी और इस rate से कम जो भी rate होगा वो आपकी purchasing power को कम कर देगा मान लीजे कि आपके पास 6 potential savings account है जिनके gross rate है 3.8%, 6.9%, 5.8%, 7.2%, 4.5% और 6.2% अगर inflation rate 4.5% है और आप 30% tax दे रहे हैं तो इन में से सिर्फ दो account है जो आपको inflation को हराने का मौका दे रहे हैं क्योंकि सिर्फ दो ही है जो 6.4% से जादा है अगर आपने 6.9% और 7.2% सोचा है तो आप सही है अगर आप UK में savings account खोलना चाहा रहे हैं तो inside investing आपको details दे देगे कि आपको inflation को हराने के लिए कितने percent का gross saving rate होना चाहिए अगर आप अपना local tax rate और inflation rate जानते हैं तो आप भी ये calculation कर सकते हैं formula वही रहेगा एक तरीका है जिससे आप अपनी real rate of interest को बहतर कर सकते हैं और वो है tax free savings account में invest करना अगर आपके पास ऐसा option available है तो यहाँ मैं आपको पहले से ही वान कर रहा हूँ कि अगर वो tax free saving account है तो ज़रूँ ही नहीं कि वो आपको rate of interest भी अच्छा ही देगा कभी कभी जिन accounts के उपर tax लग रहा होता है वो tax देने के बाद भी एक बहतर rate of interest दे रहा होता है tax free investment सही है या नहीं यह फैसला लेने के लिए आपको जो rate दिया गया है उसको उस post tax rate of interest से compare करना होगा जो आप दूसरे taxable account से कमा रहे है इसके अलावा एक और तरीका है जो आपका rate of return बढ़ा सकता है और वो बेहत कम रिस्क वाला भी है वो तरीका ये है कि अगर आपके उपर कोई भी उधार चल रहा है तो उसे उतारने के लिए अपने savings accounts का use करो ये सुनने में बहुत अजीब लग सकता है लेकिन कुछ लोगों के पास savings तो होती है और उसके साथ साथ debt भी होता है और loan के उपर जो interest rate चार्ज हो रहा होता है वो savings पर मिलने वाले interest rate से कहीं ज़ादा होता है मान लीजे कि आपके पास एक bank loan है जो आपसे साल का 10% interest rate चार्ज कर रहा है और आपके पास एक savings account है जो gross annual interest rate दे रहा है 5% का यहाँ सबसे पहले हमें जिस चीज को जानने की ज़रूरत है वो है tax क्योंकि tax हमारी savings को मिलने वाले rate of return को कम कर देता है अपने पिछल example में देखा कि अगर आप 5% gross annual rate पर 30% का tax दे रहे हैं इस हिसाब से tax के बाद आपका interest होगा 3.5% अब आपके पास एक choice है या तो 100 dollar को एक savings account में डाल सकते हैं जिसमें आपको हर साल tax के बाद 3.5 मिलेंगे या फिर आप उन 100 dollar का इस्तमाल करके अपने लोन को चुका सकते हैं इससे आप अपने लोन पर pay करने वाले 10% के interest बचा लेंगे दूसरे option का चुनाफ करने का मतलब है कि आप अपना लोन चुका कर हर साल अपने 6.5 dollar की बचत करेंगे congratulations आपने tax के बाद मिलने वाले post tax of interest को 3.5% से बढ़ा कर साड़े 6 कर दिया है क्या बात क्या बात मगर हाँ इस रास्ते पर जाने से पहले ये जरूर चेक कर लें कि कहीं आप अपने savings account से पैसा निकालने पर कोई penalty तो नहीं दे रहे हैं यहीं नहीं कहीं लोन को समय से पहले चुकाने पर भी आप पर किसी तरह का कोई charge तो नहीं लग रहा अगर इसका जवाब हाँ है तो आपको थोड़ी और research करने की ज़रूरत होगी ताकि आप यह ensure कर सके कि यह जो additional charges हैं कहीं वो लोन के interest को बचा कर मिलने वाले benefits को खतम ही न कर दे For example, यह जो अभी 6.5 डॉलर आपने बचाये हैं कही additional charges इस amount से ज़ादा होए तो यह savings को यूज करके लोन चुकाने वाला principle तब भी अपलाए होता है जब savings के rate, loan के rate से ज़ादा हो इस situation के अंदर आपके दिमाग में यह चतुराई आ सकती है कि आपको पैसे हमेशा ही savings account के अंदर रखना चाहिए क्योंकि savings account में मिलने वाला interest उस interest से बहुत ज़ादा है जो आप loan में दे रहे हो अगर ऐसा है तो मैं आपको बता दू कि यह आपकी गलत फैमी है कैसे? आईए मैं बताता हूँ मान लीजे कि आपके पास एक savings account है जो 10% gross interest हर साल दे रहा है दूसरी तरफ आपके पास एक loan है जिस पर आपको हर साल 8% के हिसाब से interest देना पड़ता है साथ ही अपने savings account पर मिलने वाले interest पर आपको 40% का tax भी देना पड़ता है यानि कि अपनी savings पर interest के $10 जो आप earn करेंगे उसमें से $4 tax के cut जाएंगे इसके बाद आपके पास सिर्फ $6 बचेंगे अब आप कहेंगे कि $6 तो बची रहा है ना लेकिन यहां यह मत भूलिए कि आपके उपर $100 का loan भी है इस पर आप हर साल $8 interest पे करते हैं जो आपको मिलने वाले interest से $2 ज्यादा है मगर एक काम करके आप अपने इस $8 को बचा सकते हैं कैसे? मैं बताता हूँ अगर आप अपनी savings में से वो $100 निकाल कर अपना loan चुका देंगे तो आपके $8 बच जाएंगे पहले आपको जो $2 का नुकसान हो रहा था ऐसा करने से वो $2 आपकी बचत में बचल जाएंगे तो देखा आपने savings accounts की दुनिया में जो चीज जैसी दिख रही होती है वैसी होती नहीं है इसके बाद आप $6 की तीसरी स्टेश पर आ जाते हैं जो है risk को assess करना जिस इंसान को savings account के बारे में बहुत जादा जानकारी ना हो उससे ये कहना कि savings account रिस्की हो सकते हैं तो ये बाद उसके लिए चौंकाने वाली हो सकती है लेकिन असलियत में इस तरह की investment के साथ दो तरीके के risk जुड़े होते हैं पहला inflation दूसरा institutional risk inflation को पहले ही address कर लिया गया है अगर आप ये अशौर कर लेते हैं कि आप positive real rate of interest कम कर रहे हैं तो इस risk से निपटा जा सकता है institutional risk एक possibility को refer करता है कि जिस financial institutions को अपने भरोसे के साथ पैसा दिया है वो fail हो सकता है इस परिशानी से निपटने के दो तरीके हैं पहला तो ये कि आप जहां भी पैसा रख रहे हो वो जगा बहुत साफधानी से चुने दूसरा ये है कि आप अपनी सेविंग्स को अलग-अलग institutions में रख सकते हैं ताकि अगर एक institution fail भी हो जाए तो भी आपका सारा पैसा नहीं डूबेगा अब हम इस position में हैं कि हम चौती stage पर जा सके यानि की performance को affect करने वाले दूसरे factor के उपर research जब बात आती है किसी भी investment की suitability को देखने की तो risk के अलावा तीन और factor है जिनको address करना होता है liquidity, term और capital इसमें हम उस account की terms and conditions को पढ़ते हैं जिनको review कर रहे हैं जब बात आती है liquidity की तो कई savings account cash के लिए instant access देते हैं यनि कि जब आप चाहें तब पैसा निकाल सकते हैं लेकिन अंदर ही अंदर liquidity के साथ term जुड़ा हुआ होता है हमने इस chapter में पहले note किया था कि अगर हम किसी एक ऐसे savings account में पैसा डालते हैं जहाँ पर आपको पैसा निकालने से पहले notice देना होता है या फिर हम इस बात पर राजी हो जाए कि हम पैसा एक fixed period के time के लिए जमा करने वाले हैं तो दोनों ही सूरत में interest rate जादा मिलेगा उसके बाद बात आती है capital के तो हमें कितनी capital की जरूरत है ये पता चलेगा deposit करने के लिए minimum कितना पैसा जरूरी है और आजकल तो ये zero balance में भी खुलने लगा है आपने अभी तक पहले चार stage पूरी कर लिए और investment का फैसला लेने के बहुत करीब आ चुके हैं लेकिन अपनी excitement को थोड़ा संभाल कर रखिए क्या आप इस saving account के अंदर invest करने वाले हैं या नहीं 6R approach में ये आपने चुना है क्या वो आपके पैसे के लिए एक सुरक्षित जगा है cash का access, investment की term और जो पैसे आपको invest करने की जरूरत है क्या आप इन सारी चीजों से comfortable है अगर आपको इन मुद्दों के उपर बिल्कुल भी चिंता नहीं है तो आप अपने पैसे की गड़ी से कह सकते है जा गड़ी जा, हो जा जमा लेकिन आप किसी भी चीज से uncomfortable है तो या तो इस opportunity को पूरे तरीके से खारिश कर दिया जाए या फिर थोड़ी और चान बीन कीजिए याद रखिए अगर आप इन्वेस्ट करना नहीं चाहते हैं तो आपको इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है और अप समय है छटी और सबसे आखरी स्टेश पर पहुशने का इस स्टेश पर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट को री विजिट करना होता है उसका हाल चाल पूछना होता है आपने सारी महनत कर ली है आपने एक ऐसा सेविंग्स अकाउंट भी ढूंड लिया है जो आपकी जरूरत से मेल खाता है और आपने पैसा भी जमा करवा दिया है इसके बाद ज़्यादातर लोग आराम से बैट कर इंट्रेस्ट आने का इंतजार करते है इससे ज़्यादा खराब कुछ नहीं हो सकता बहुत थोड़ा रेट ओफ इंट्रेस्ट रिसीव करने की वज़व में इसे एक है सेविंग्स इनर्शिया वो एक ऐसा अकाउंट ले लेते हैं जो उसे वक्त के हिसाब से काफी अच्छा लग रहा होता है और उसमें पैसे डाल कर उसे वहीं छोड़ देते हैं लेकिन इंट्रेस्ट रेट बदल सकते हैं और कल को एक ज़्यादा बहतर रेट मिल सकता है अपने रिटान को ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए आपको तयार रहना होगा कि अगर कोई दूसरी ज़्यादा फायदे मन अपोचुनिटी नजर आती है तो उसमें आप अपने पैसे डाल सके शान्ती से मत बैठिये अपनी सेविंग्स अकाउंट को रेगुलर्ली रिविजिट कीजिए और देखिये कि चीज कैसी चल रही है एक महिने में कुछ मिनिट निकाल कर इंट्रेस्ट रेट देख लेने से आपका ही फायदा होगा अब जाते जाते एक बार और इस पूरे एपिसोड की बातों को याद कर लेते हैं एक ऐसा आकाउंट ढूंडिए जो आपकी जरूरत के हिसाब से हो याद रखिए कि फेनेंशिल इंस्टिटूशन को लॉंग टर्म हाय वैल्यू और कॉस्ट एफिशेंट ट्रांजेक्शन पसंद है रिवार्ड टैक्स और इंफलेशन आपका रिटर्न को कच्चा चबा सकते हैं रियल रेट ओफ इंटरेस्ट कैल्कुलेट कीजिए या फिर वो मिनिमुम ग्रॉस रेट ओफ इंटरेस्ट निकालिए जो इंफलेशन को हराने के लिए आपको हर हाल में चाहिए रिस्क इंफलेशन और इंस्टिउशन के बारे में सोचे एंशूर कीजे कि आप एक पॉजिटिव रियल रेट ओफ रिटर्न हासिल कर रहे हो अगर आपके पास बड़े अमांट में पैसे हैं तो उसे अलग-अलग इंस्टिउशन में डालने के लिए तयार रही है रिसर्च लिक्विडिटी टर्म और कैपिटल इन तीनों ही चीज़ों को चेक कीजे एंशूर कीजे कि कैश को आकसेस इंवेस्टमेंट का टर्म और इंवेस्ट करने के लिए जिस अमाउंट की जरुवत है वो आपकी जरुवत से मेल खाते हैं इस उपोचुनिटी के बारे में अभी तक जो कुछ आपको पता चला है उसके उपर नजर डालिए और देखिए कि क्या ये सेविंग्स अकाउंट आपके लिए सही है रिविजिट सावधान और सतर्क रहे आज का अच्छा रेट अफ इंट्रेस्ट गैरेंटी नहीं देता कि कल भी रेट अफ इंट्रेस्ट अच्छा ही होगा आप चाहते हैं कि आपको सेविंग्स अकाउंट से बहतर रिटरन मिले लेकिन आप ये भी चाहते हैं कि आपकी इंवेस्टमेंट शेहस से कम रिस्की हो तो सरकारी और कॉर्पोरिट बॉंड की दुनिया में आपका स्वागत है इस चाप्टर में हम देखेंगे कि 6R वाली अप्रोच को बॉंड की मार्केट के ऊपर कैसे लगाया जाता है सबसे पहले शुरुवात करते हैं पहली स्टेज रेकगनाईज से ट्रेडिशनल बॉंड मार्केट बड़े इंस्टिटिउशनल इन्वेस्टर के लिए सही जगा रही है बड़े इंस्टिटिउशन जैसे की पेंशन फंड और बैंक इसमें कम से कम एक लाग डॉलर या उससे ज़्यादा की ट्रांजक्शन होती है खुश किस्मती से जैसे जैसे ये मिनिमुम ट्रांजक्शन की वैल्यू कम हो रही है ये मार्केट धीरे धीरे आम लोगों के लिए भी अक्सेसिबल बन रहा है बॉन्ड्स में इंवेस्ट करने के बारे में सोचने से पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि ये काम कैसे करता है एक अच्छा शुरुवाती पॉइंट ये होगा कि इस टाइब की इंवेस्टमेंट के साथ जुड़े हुए कुछ जार्गन को समझ ले जार्गन यानि कि ऐसे शब जो एक प्रोफेशन में आम है लेकिन आम लोगों के लिए नहीं बॉन्ड मार्केट को जार्गन बहुत प्यारे है इस मार्केट की फिलोसोफी है कि जब चीज मुश्किल हो सकती है तो उन्हें आसान क्यों करना जार्गन शब से डरने की ज़रूरत नहीं है जार्गन एक इंडस्ट्री में इसलिए होते हैं कि इंडस्ट्री में कम्यूनिकेशन आसान हो सके जैसे कि अगर आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देखते हैं तो आपको दिखाई देते हैं उसके व्यूँ अब सारे के सारे व्यूँ का मतलब ये नहीं होता कि वो वीडियो इतनी बार पूरा देखा गया है तो इसमें से निकाला जाता है यानि कि अगर एक वीडियो के 100 व्यू है तो उसे पूरा कितनी बार देखा गया है हो सकता है 20 बार देखा गया हो तो उस वीडियो का कम्प्लीशन रेट हो जाएगा 20% अब ये सारी गनित में कम्प्लीशन रेट जारगन है क्योंकि हर बार ये सवाल पूछना कि इतने व्यूज में से कितनी बार पूरा देखा गया है थोड़ा मुश्किल है और वक्त जादा लेता है इसलिए आसानी से पूछा जा सकता है कि इस वीडियो का completion rate क्या है बस इतना ही है आईए अब देखते हैं जारगन को एक बारी आप terminology समझ गए तो इस market में इस्तमाल होने वाले principle बहुत सीधे सीधे है सबसे पहली term जो हमें समझने की जरुवत है वो है issuer जो भी organization bond issue करके fund को raise करने की कोशिश कर रही होती है उसे issuer कहते हैं ये चार प्रकार के होते है government, supranational entity यानि की वो international organization जो एक से ज़ादा सरकार back करती है मतलब guarantee लेती है जैसे की European Investment Bank government agency और local authorities और companies government bond market में एक बहुत ही एहम player की class को establish करती है सरकार अपने खर्चों को दो तरीकों से finance कर सकती है पहला तरीका है tax दूसरा है उधार लेना transport, healthcare, education, defense और ऐसे ही बहुत सारे खर्चों के लिए सरकार उधार लेने पर निर्भर करती है US या UK जैसी सरकार जब सरकारी bond issue करती है तो उनको सबसे अच्छी credit quality का माना जाता है ये लगभग risk free होते है तो इन bonds के उपर जो rate of return होता है वो भी बहुत कम होता है और इस तरह के bonds को दूसरे bond issuers के bonds की performance को compare करने के लिए benchmark की तरह इस्तमाल किया जाता है सुप्रा national entities भी bonds को issue करती है ये भी बहुत अच्छी credit quality वाले bonds माने जाते है सरकारी agency और local सरकारी authority भी bond issue कर सकती है लेकिन क्योंकि ये central government से back नहीं होते इसलिए उन्हें सरकारी bond के मुकाबले में थूड़ी सी कम credit quality वाला माना जाता है सबसे अंत में आता है जो regular trading company होती है जिसमें financial institution भी शामिल होते है इन्हें भी अपने operations को finance करने के लिए उधार लेने की जरूरत होती है कौन सी company bond को issue कर रही होती है इस पर ही उसकी credit quality निर्भर करती है ये credit quality बहुत अच्छे से लेकर बहुत खराब की बीच हो सकती है दूसरा jargon जो हमें address करना है वो है nominal value इसको principle भी कहते है या फिर power value भी कहते है ये वो amount होता है जो bond के redeem होने पर bond को hold करने वाले को वापिस दिया जाता है अगर एक bond की nominal value 1000 डॉलर है तो इसका मतलब है कि loan के term खतम होने पर issuer 1000 डॉलर वापस करेगा ये बात भी note करनी चाहिए कि जैसे bank के note होते है bond भी उन्ही की तरह अलग-अलग denomination के अंदर issue हो सकते है जैसे की 1000 डॉलर 10,000 या 50,000 यहां से हमें एक और जारगन मिलता है redemption date यानि कि वो तारीख जिस पर issuer nominal value वापिस देने के लिए राजी होता है इस stage को आखरी जारगन को आपको समझने की जरूरत है वो interest payable से जुड़ा हुआ है अब आप imagine कर ही सकते है कि एक term है interest rate जो सबको समझ आता है तो कहें market वो तम इस्तमाल करेगी बिल्कुल नहीं ये इसे कहेगी coupon इसे coupon rate भी कहा जाता है यानि कि ये वो interest है जो annually pay किया जाएगा और ये nominal value के percentage के रूप में express की जाती है इसके पीछे एक logic भी है historically जब bond कागस पर issue होते थे तो उसके साथ एक coupon जुड़ा होता था bond holder इस coupon को निकालता था और जो भी interest का payment होता था वो claim कर लेता है इसी लिए ये coupon वाली term चली आ रही है अब हम एक ऐसी position में हैं जहां bond issue को समझ सकते हैं मान लीजे कि एक company को पैसा raise करने की ज़रूरत है तो वो 6% के coupon के साथ एक bond issue करता है जिसकी redemption date 31 October 2025 है इसका मतलब है कि company हर 100 dollar की nominal value पर हर साल bond holder को 6 dollar का interest देगे साथ ही 31st October 2025 को nominal amount की पूरी repayment हो जाएगे bond में सबसे बड़ा attraction यह है कि investors को पता होता है हर साल वो कितना कमाने वाले है और उन्हें exact date पता होती है कि पैसा वापस कब मिलेगा तो यह बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली बात नहीं है कि ज़्यादा investors जब लंबे समय के लिए regular income बनाना चाहते हैं तो वो bond market का रुख कर लेते हैं सारे investors की तरह आप भी सबसे ज़्यादा rate of return कमाना चाहते होंगे इस market में दो ऐसे factor हैं जो इन चीजों को drive करते हैं risk और term एक bond issue के साथ जितना ज़्यादा risk जुड़ा हुआ होगा rate of return भी उतना ही ज़्यादा होगा ताकि आपको पैसे invest करने के लिए रिजाय जा सके साथी bond का term जितना ज़्यादा होगा rate of return भी उतना ही ज़्यादा होगा बात होती हैं कि उन bond को कैसे पहचाना जाए जिनमें हमें दिल्चस्पी हो सकती है तो आपको तैय करना होगा कि आप अपने पैसे को कितने वक्त के लिए invest करने के लिए तयार है बहुत सारी website और publications हैं जिनमें उन bonds के बारे में details है जो independent investor के लिए available है तो आप उन bonus को देखेंगे जिनकी redemption date आपके investment के टाइम फ्रेम से mail खाती है अब आते हैं दूसरी stage reward पर bond के उपर rate of return यानि कि reward दो चीजों से पता चलता है एक जो कीमत आप देते हैं और दूसरा coupon एक individual bond की उन details को देखते हैं जो आपके लिए आसानी से अवेलिबल होती है जैसे इस्षूर गॉट्मोर खाश coupon 5.00 redemption date 31st December 2025 price 96.50 flat yield 5.18 redemption yield 5.50 period of coupon 12 months इन सारी चीजों को एक साथ समझना मुश्किल लग रहा होगा लेकिन एक बार इसके उपर आपकी पकड़ा गई तो इसे समझना बेहर आसान है bonds को एक order में describe किया जाता है issuer, coupon और maturity date तो इस bond को हम describe करेंगे कुछ इस तरह से गॉट्मोर खाश 5% 31st December 2025 अब यहाँ हमें जो चीज पता चली है उनको एक एक करके address करते हैं सबसे पहले तो हमें पता चला कि issuer का नाम गॉट्मोर खाश है और जैसा कि आप जानते हैं coupon nominal value का percentage होता है जो की annual interest है यहाँ पर हर 100 dollar की nominal value पर आपको interest के रूप में हर साल 5 dollar मिलेंगे उसके बाद आती है redemption date इस example में issuer 31st December 2025 को nominal value वापस देने के लिए राजी होता है यह बात जाननी ज़रूरी है कि अगर एक bond की nominal value 1000 dollar है तो आपने चाहे उस bond के लिए कितनी भी कीमत चुकाई हो redemption date पर आपको यही पैसा वापस होगा इस बात को ध्यान रखिए कि bond trade हो सकते हैं इसलिए उनका price fix नहीं होता यह चीज आपके favor में काम कर सकती है हो सकता है आपने अपने bond के लिए जो कीमत चुकाई हो आप उसे उससे ज़्यादा में बेज दे या फिर redemption के time उससे ज़्यादा पैसा मिल सके लेकिन ठीक इसी तरीके से यह आपके खिलाफ भी काम कर सकता है जहां आपने जो कीमत चुकाई हो उससे कम में ये भिक रहा हो या फिर redeem हो रहा हो तो bond की कीमत को क्या चीज डिटेमाइन करती है इस बात को समझने के लिए आपको ये जानना होगा कि bond की कीमत rate of return को कैसे effect करती है आप दिखेंगे कि इस case में gotmore khash का bond price 96.50 डॉलर है इससे हमें क्या पता चलता है ये भी चलन है कि bond की कीमत को nominal value के percentage में दिखाया जाए यानि कि अगर bond की कीमत 96.50 डॉलर है तो इसका मतलब है कि ये bond की कीमत अपनी nominal value का 96.5 परसेंट है अगर bond की nominal value 1000 डॉलर है तो इसकी अभी की कीमत 9.65 डॉलर है अगर bond की nominal value 10.000 डॉलर है तो इसकी अभी की कीमत 9.650 डॉलर होगी जब आप एक bond खरीदेंगे तो उसकी कीमत के हिसाब से 3 situation बनेंगी नमबर एक bond का price 100 डॉलर से कम होगा नमबर दो bond का price 100 डॉलर ही होगा या फिर नमबर तीन bond का price 100 डॉलर से ज्यादा होगा जब कीमत 100 से कम होती है तो आप nominal value से कम पैसे दे रहे होते हैं तो redemption की date पर आपको आपकी चुकाई हुई कीमत से ज्यादा पैसे मिलेंगे इससे जो rate of return पर असर पड़ेगा वो आपकी लिए फायदे मन्द होगा जब कीमत बिलकुल ठीक 100 डॉलर होगी तो कहा जाता है कि price is at par इस case में आप bond के लिए 100 डॉलर देंगे तो आपको redemption date पर 100 डॉलर ही मिलेंगे और अगर bond की कीमत 100 डॉलर से ज्यादा है तो जो कीमत आपने चुकाई होगी redemption date पर आपको उससे कम पैसे मिलेंगे और यह आपके rate of return पर खराब असर डालेगा अब आप सोच रहे होंगे कि आपको सिर्फ इतना ही करना है कि bond को 100 डॉलर से कम पर खरीदना है क्योंकि इस तरीके से आपका rate of return बहतर हो जाएगा लेकिन investors अक्सर bond को 100 डॉलर से उपर खरीदने के लिए भी तयार रहते है ऐसा क्यों होता है इसको समझने के लिए हमें हमारा ध्यान rate of return पर लेकर जाना होगा bond के rate of return को yield कहा जाता है और आम तोर पर दो yield quote करे जाते है सबसे सीधा होता है flat yield जो कि coupon को अभी के कीमत के हिसाब से percentage में दिखाता है याने कि formula कुछ ऐसा होगा annual coupon को bond price से divide करके 100 डॉलर से multiply कर दिया जाएगा मान लीजे कि एक bond 5.7% का coupon दे रहा है और उसकी कीमत 95 डॉलर है इसका मतलब है हर 100 डॉलर की nominal value के लिए ये bond 5.7 डॉलर का interest देगा और इसके लिए आपको सिर्फ 95 डॉलर ही देने होंगे इस case में calculation कुछ ऐसी होगे 5.7 डॉलर को 95 डॉलर से divide किया जाएगा और 100 डॉलर से multiply अमारे पास flat yield आएगी 6% तो जो शुरुवाती investment आपने की होगी उसके उपर हर साल आपको interest के रूप में 6% मिलेगा जब हम एक bond की income potential को देख रहे होते हैं तब ये calculation बहुत काम की होती है लेकिन इसकी भी एक बहुत serious limitation है ये इस बात को ignore कर देता है कि अगर आप किसी bond को ऐसी कीमत पर खरीदते हैं जो की उसकी nominal value से अलग है तो capital gain भी होगा जो bond की redeem होते वक्त सामने आएगा मान लीजे कि इस तरह के bond की redemption एक साल में होने वाली है और चीजों को आसान रखते हुए हम ये मान लेते हैं कि इसकी nominal value 100 dollar की है तो flat yield इस बात को ignore कर देती है इस bond को 95 dollar पर खरीदने पर आपका 5 dollar का फायदा भी हो गया तो निकालेंगे redemption yield इस बात को भी calculation में जोड लेता है अब हम annual coupon और annual capital gain को एक साथ जोड कर bond price से divide करेंगे और 100 dollar से multiply तो इसके हिसाब से annual coupon है 5.7 dollar का annual capital gain है 5 dollar का तो total हुआ 10.7 dollars अब 10.7 dollar को 95 dollar से यानि bond price से divide करके जो आएगा उसे 100 dollar से multiply करके हम redemption yield निकाल लेंगे तो इस case में बनती है 11.3 percent तो अगर आप bond को maturity तक hold करते हैं यानि कि आप उसे बीच में नहीं बेचते हैं तो आपको capital gain भी होगा और आप 11.3 percent का annual rate of return हासिल करेंगे इस बात का ध्यान रखिएगा इसके calculation में हमने एक साल ही लिया है अब हम वापिस से got more खाश पर आते हैं तो जो yield थी वो अब sense बनाने लगी है 5.18 percent की flat yield आपको बताती है कि purchase price पर 5.18 percent का annual interest दिया जाएगा वही दूसरी तरफ redemption yield बताती है कि अगर आप bond को maturity तक hold करते हैं तो capital gain जोडने के बाद आपका annual return 5.50 percent होगा अब यहाँ पर सिफ एक चीजी बचती है और वो है period of coupon यह हमें बताता है कि interest किस frequency पर दिया जाएगा आमतोर पर यह 6 महने या एक साल का होता है और gotmore khash के case में यह interest annually दिया जाएगा individual bonds की redemption yield अलग-अलग investor websites पर मिल सकती है insight investing आपको UK के सरकारी और corporate bonds की average redemption yield के बारे में बता देगा तो अब आप bond data का कुछ मतलब बना सकते हैं मेरा मतलब है लगबग-लगबग बना सकते हैं इस कहानी में एक आखरी twist बचा हुआ है जब आप एक bond की trading details को देख रहे होते हैं तो उसमें जो price report किया जाता है उसे clean price कहते हैं gotmore khash के case में हमको पता था कि हर 100 डॉलर की nominal value के लिए buyer को 96.5 डॉलर देने होंगे यहाँ यह बात मान ली जाती है कि bond यह तो issue की date पर ही खरीद लिया गया है या फिर पहले coupon की payment के तुरंद बाद लेकिन ऐसा बहुत कम होता है मान लीजे कि आप gotmore khash के द्वारा issue किये गए bond को खरीदना चाहते हैं लेकिन तारीख है 30 June आपको पता है कि 31 December पर आपको हर 100 डॉलर की nominal value के लिए 5 डॉलर का coupon मिलेगा जो इंसान इस bond को बेच रहा है यानि कि seller इस annual interest के ऊपर 6 मेने के interest का दावा रखता है accrued interest वो interest होता है जो कीमत के अलावा जुकाना होता है जैसे कि इस case के अंदर 6 मेने का interest accrued interest हो चुका है तो बेचने वाले को ये interest मिलना चाहिए था इसलिए clean price के साथ-साथ ये interest भी seller को दिया जाएगा जो कि इस case में 2.5 डॉलर है वक्त है एक और जारगन वाले शप्त का dirty price उस price को कहते हैं जो clean price के साथ accrued interest जोड़ कर दिया जाता है ये वो price होता है जो आप आखिर में दे रहे होते हैं इस case में ये price होगा 100 डॉलर के लिए 99 डॉलर अब अगर आप सोच रहे हैं कि आपके साथ धोका दड़ी हो रही है तो आप अकेले नहीं है और आपकी बात भी सही है 100 डॉलर की nominal value का clean price तो साफ-साफ 96.5 है और उसके बावजूद आपको 99 डॉलर का dirty price देना पड़ेगा लेकिन एक बार सोच कर देखे कि जब आप 100 डॉलर की nominal value को खरीदते हैं तो होगा क्या आप अभी 99 डॉलर देंगे लेकिन साल के अंत में आपको 5 डॉलर का interest मिलेगा लेकिन इसमें से आपने तो सिर्फ 6 मेने का कमाये है तो आप चाहें इस समय 2.5 डॉलर एक्स्टा दे रहे हैं लेकिन 6 मेने में आपका पैसा पूरी तरह से आपके पास वापस आ जाएगा rate of return को लेकर एक आखरी point बचा हुआ है savings account में focus होता है real rate of return पर याने कि उसमें हम tax और inflation का असर calculate कर लेते हैं लेकिन जब बात होती है bonds की या दूसरे wealth बनाने वाले assets की तब focus free tax rate of return याने कि tax लगने से पहले जो rate of return मिल रहा होता है उसके उपर होता है ऐसा इसलिए नहीं है कि tax और inflation relevant नहीं है ये relevant है और inflation को हम अगले section में address भी करेंगे लेकिन objective अलग है savings account में यूज होता है अपने पैसे को inflation के असर से बचाना ये बात साफ साफ explain करती हैं कि real rate of return इतना जरूरी क्यों है bond shares और property को ऐसी opportunities माना जाता है इसमें पैसे की value real term में grow करी जा सकती है इस case में हमें चाहिए alternative investment opportunities को compare करने का एक तेज और असरदार तरीका और pre-tax rate of return ऐसा करने का एक तरीका है आईए अब stage 3 याने risk के हिसाब से bond पर एक नजर डालते हैं जब bonds market की बात होती है तो 5 तरह के risk है जिने address करने की ज़रूरत होती है market risk, issue specific risk, inflation, interest rate risk और default risk 5 तरह के risk है इसका मतलब ये नहीं है कि bond high risk वाली चीज है कहीं जगा पर bond को कम risk वाला माना जाता है और हम देखेंगे कि ज़्यादातर risk बहुत आसानी से manage किया जा सकता है market risk का मतलब होता है कि bond की कीमत हर रोज बदल सकते है और ये निर्भर होता है supply और demand पर अलांकि इससे जो फर्क पड़ता है वो बहुत कम होता है लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए कि ऐसा हो सकता है issue specific risk का मतलब होता है कि कुछ bond issue में ऐसे characteristic होते हैं जो bond holder के लिए खराब हो सकते हैं for example किसी किसी bond के अंदर call option हो सकता है जिसमें issue के पास ये right होता है कि वो bond को पहले ही redeem कर ले हो सकता है ये चीज investor के favor में काम ना कर रही हो इस तरह के risk से निपटने के लिए term और condition को चेक कर लेना चाहिए और ये assure कर लेना चाहिए कि कोई ऐसा clause ना हो जो आपके return के ऊपर खराब असर डाल रहा हो खुश किसमती से जादातर issue काफी सीधे-सीधे होता है जिसमें एक fixed coupon rate होता है और एक fixed redemption date होती है अगला risk है inflation जब भी किसी fixed interest वाली security में invest करने की बात होती है तो inflation एक बड़ा risk होता है आपको convince होने की ज़रूरत होती है कि redemption yield inflation से आगे ही रहेगी bond की maturity में जितना ज़्यादा वक्त होगा ये risk उतना ही ज़्यादा बड़ा हो जाता है अभी तक जितने भी risk mention किये गये है वो relevant तो है लेकिन जो दो risk bond investor को सबसे ज़्यादा जखड के रखते है वो है interest rate risk और default risk अगर आप किसी bond को उसके redemption की date से पहले बेशने का सोच रहे है तो interest rate risk relevant है इस तरह की हालत में आपको note करना चाहिए कि bond की कीमत interest rate से inversely related है यानि कि जब interest rate उपर जाएगा bond की कीमत नीचे आएगी और जब interest rate नीचे जाएगा तो bond की कीमत उपर जाएगी एक simple example लेकर देखते है एक 1000 डॉलर की nominal value वाले bond का coupon है 5% और वो 1000 डॉलर पर trade हो रहा है ये bond redeem होगा एक साल के अंदर और इसके उपर redemption yield 5% है अब मान लीजे कि interest rate 10% से बढ़ जाते हैं अगर ऐसा होता है तो कोई भी इंसान 50 डॉलर के fixed interest के लिए 1000 डॉलर नहीं देने वाला है bond की कीमत को गिरना ही पड़ेगा क्योंकि अब investor expect कर रहे हैं कि वो 10% पर एनम कमाएंगे bond की कीमत को 954.54 डॉलर पर गिरना होगा क्योंकि इसी कीमत पर bond खरीदने वाले को 50 डॉलर का कूपन मिलेगा और उसे 45.46 डॉलर का capital gain भी होगा क्योंकि जब bond एक साल में redeem होगा तब उसकी value 1000 डॉलर होगी इसका नतीज़ा ये निकलेगा कि total return 95.46 डॉलर का है और ये 954.54 डॉलर की investment पर हासिल हो रहा है और इसी कीमत पर ये 10 डॉलर की redemption yield दे सकता है इसी logic के आधार पर interest rate बढ़ने पर bond की कीमत गिरती है और इसी logic पर interest rate के नीचे जाने पर bond की कीमत बढ़ती है एक बात follow होती है कि bond की कीमत इसी भी interest rate में perceived change यनि कि वो inversely जो लग रहा हो सकता है उसके लिए sensitive होते हैं ये कितने sensitive हो सकते हैं ये बात दो चीज़ों से पता चलती है पहला coupon, दूसरा redemption के अंदर कितना वक्त बचा है redemption की date जितनी जादा दूर होती है interest rate के बदलाव को लेकर कीमत उतनी ही जादा sensitive होती है और coupon जितना कम होगा, price उतना ही जादा sensitive हो जाएगा ये एक speculation के opportunity देता है अगर आपको लगता है कि interest rate नीचे जाने वाले हैं तो आप एक ऐसे bond में invest करके फायदा उठा सकते हैं जिसका redemption long term हो या फिर उसका coupon कम हो या फिर दोनों ही चीज़े हो आपको अभी भी coupon मिलेगा साथी redemption से पहले अगर आप bond को बेचते हैं तो आपको profit हो सकता है इस बात का ध्यान जरूर रखे कि ये साफ शब्दों में सट्टे बाजी है अमेरिका का एक बड़ा बैंक था जिसके एक trader ने करोडो डॉलर bond market में डुबा दिये थे और ये सिर्फ इस वज़य से हुआ था कि उसे interest rate को लेकर कुछ महसूस हो रहा था और वो गलत था इस बात पर जोर देना चाहिए कि ये सारी बाते तभी relevant है अगर आप bond को उसकी redemption की date से पहले बेचने का सोच रहे हैं अगर आप bond को पूरे टम के लिए hold करने का सोच रहे हैं तो interest rate के साथ जो भी होगा वो पूरे तरीके से academic है यानि कीमत पर उतना dynamic असर नहीं पड़ेगा एक और दूसरा जो बड़ा risk है वो है default यानि कि issuer इंटरेस्ट की payment पर या फिर debt की repayment को default कर सकता है इससे deal करने के लिए मैदान में उतरती है credit rating जैसे आप सबकी एक personal credit rating होती है जो आपकी loan चुका पाने की काबिलेत को देखते हैं वैसे ही एक bond issuer की भी credit rating होती है जो बताती है कि issu करने वाला अपने debt को चुका पाने में कितना काबिल है तीन agencies हैं जो सरकारी और corporate credit rating इशू करती है Standard and Poor's, Moody's और Fitch rating AAA rating सबसे अच्छी मानी जाती है ये rating बताती है कि जो भी financial commitment की गई है उसको पूरा करने की सबसे ज़्यादा possibility है इसलिए potential level पर default करने का risk अलग-अलग हो जाता है Standard and Poor's और Fitch rating एक जैसा scale इस्तमाल करते हैं जिसमें सबसे कम rating होती है D Moody's एक अलग scale इस्तमाल करता है जिसमें सबसे कम rating होती है C दोनों ही सूर्तों में इस तरह की rating बताती है कि default हो गया है rating system कोई भी हो लेकिन हम इन्हें दो हिस्सों में बाट सकते हैं एक होती है investment grade की rating यानिकि इस rating के अंदर जो भी bond आते हैं वो investment के लिए सबसे अच्छे है उसके बाद आती है speculative grade rating इसमें जो bond जाते हैं वो speculative होते हैं investment grade rating में standard and poor's और fish rating की rating triple A से शुरू होती है यानिकि सबसे अच्छे और triple B तक जाती है इसमें rating कुछ ऐसे होती है triple A, double A, A और triple B उसके बाद आती है speculative जो double B से शुरू होकर D तक जाती है ये होती है double B, B, triple C, double C, C और D वही moody's की rating में investment grade की rating capital A small double A's, capital A small A, capital A, capital B small double A होती है और speculative की capital B small A, capital B, C small double A, C small A और C होती है investment grade वाली जो rating होती है वो उन investor के लिए होती है जो कम risk वाली opportunities ढूंड रहे होते है speculative rating investment grade वाली नहीं होती है इसलिए उसमें annual rate of return जादा होता है लेकिन साथ ही default का risk भी बढ़ जाता है कभी-कभी इन bonds को junk bond भी कहा जाता है इसका मतलब ये नहीं है कि इनकी कोई value नहीं है ये expression सिर्फ इतनी सी बात पर जोर देता है कि इन में risk बढ़ गया है standard and poor और fetch कभी-कभी plus और minus का sign भी जोड़ देते हैं ताकि rating में sub category बन सकें और example डबल ए रेटिंग में तीन sub category होती है डबल ए प्लस डबल ए और डबल ए माइनस जिसमें डबल ए प्लस सबसे ज़ाधा होती है और डबल ए माइनस सबसे कम मूडी भी sub category बनाता है लेकिन वो plus और माइनस sign की जगा नंबर लगाता है यनिकि a small a rating a small a 1, a small a 2 और a small a 3 हो जाती है जिसमें a small a 1 सबसे ज़ाधा होती है और a small a 3 सबसे कम अगर आप किसी website के उपर इन ratings को देखेंगे तो standard and poor's और Fitch की rating capital AAA में होगी वही मूडी's की rating में पहला capital A, B या C बढ़ा होगा, बागी छोटे होंगे ये बात बताना इसलिए जरूरी है कि अगर आप देख रहे हो तो आप confused ना हो credit rating देखते हुए एक बात का ध्यान जरूर रखें कि credit rating bond के सिर्फ एक पहलू के उपर ही बात कर रही होती है जो है default का risk ये दूसरे किसी risk के उपर बात नहीं करती जैसे कि interest rate की वज़ा से bond की कीमतों का उपर या नीचे जाना दूसरी बात यह है कि जब कंपनिया bond issue करती है तो हर कंपनी के पास credit rating नहीं होती है अगर ऐसा होता है तो आपको दूसरे available data के उपर नजर डालने की जरूरत है ताकि आप issuer की financial stability का अंदाजा लगा सके आप trading result और new story जैसी चीज़ें देख सकते हैं अब बारी है stage 4 यानि research के हिसाब से इसे समझने की जब बात होती है liquidity की तो bond को बेचने में आम तोर पर दिक्कत नहीं होती है आपने जो खीमत चुकाई होती है उससे कम या ज़ादा मिल सकता है लेकिन आपके पास cash का access तो हो जाता है जब बात होती है कि bond की suitability कैसे देखी जाए तो term एक एहम मुद्दा होता है आपको redemption yield की guarantee तभी मिल सकती है अगर आप bond को redemption date तक hold करके रखते है तो इस point पर आपको एक फैसला लेना होगा क्या आप किसी एक specific event के लिए invest कर रहे हैं या फिर आप इसले invest कर रहे हैं कि एक long term भरोसे मंद income का source बन सके अगर आपको future में किसी एक specific point पर cash की ज़रूरत हो सकती है तो आपको ऐसे bond चुननी चाहिए जो उस rate के करीब maturity रखती हो अगर आप एक regular income चाहते हैं तो आप चाहेंगे कि लंबे time वाले bond के उपर मिलने वाले ज़्यादा rate of return का फायदा उठा सके जब आप ये दूसरी strategy अपनाते हैं तो एक popular approach सामने आती है इसे कहते हैं bond ladder यानि कि bond की CD इसका मतलब होता है कि अलग-अलग maturity वाले bond खरीदना जिसमें छोटे से लंबे term की range हो मान लीजे कि आज आपके पास invest करने के लिए 20,000 डॉलर है bond ladder कहता है कि आपको इस पैसे को अलग-अलग maturity वाले अलग-अलग bond में लगाना चाहिए तो हो सकता है आप 2,000 डॉलर एक साल के maturity वाले bond में लगाए 2,000 डॉलर दो साल वाले में और 2,000 डॉलर तीन साल वाले में इसका मतलब है कि एक साल के अंदर एक 2,000 वाला bond मैचूर हो जाएगा और आपके पास fund आ जाएंगे इन funds का इस्तमाल आप 10 साल वाले bond को खरीदने में भी इस्तमाल कर सकते हैं एक साल के बाद एक और 2,000 वाला bond मैचूर होगा आपके पास फिर पैसे आएंगे आप दुबारा से उस पैसे को 10 साल वाले bond के अंदर लगा सकते हैं ऐसा हर साल होगा इस तरह की strategy से आप लंबे समय वाले bond से मिलने वाले ज्यादा interest का फायदा उठा सकते हैं और साथ ही ये भी अशौर कर सकते हैं कि हर साल maturity आ रही है ताकि आपके पास जरूरत पढ़ने पर एक healthy cash flow बना रहे हैं अगर आप किसी specific event के लिए invest नहीं कर रहे हैं तो bond की ladder एक ही maturity date वाले bond को hold करने की दिक्कत को address करती हैं अगर आप सिर्फ short term वाले bond hold कर रहे हैं और उसके बाद interest गिर जाता हैं तो आप एक ऐसी situation में होंगे जहां आपके सारे bond एक ही वक्त पर mature हो रहे होंगे और नय bond पर जो आपको rate मिलेगा वो पिछले वालों के मुकाबले कम होगा दूसरी तरह अगर आप सिर्फ लंबे टाइम वाले bond hold कर रहे हैं और interest बढ़ जाता है तो आपके पास कोई ऐसा bond होगा ही नहीं जो mature कर रहा हो और इसलिए आप बढ़े हुए rate of return का फायदा नहीं उठा पाएंगे capital की बात करें तो आपको minimum denomination देखने की जरूवत है corporate bond की case में आपको मान कर चलना चाहिए कि आपको कम से कम 1000 डॉलर की जरूवत तो रहेगी है अब 6R की stage 5 review से उसे समझते हैं आप अपने पैसे को अलविदा कहें इससे पहले एक से लेकर 4 stage तक को review कर लेते हैं नमबर एक redemption yield क्या है नमबर दो क्या इस bond के साथ कोई ऐसी term और condition जुड़ी हुई है जिनके उपर ध्यान देनी की जरूवत है नमबर तीन क्या redemption yield inflation को हरा सकती है नमबर चार redemption date से पहले bond को बेचने की संभावना कितनी है नमबर पांच issuer की credit rating क्या है नमबर छे आप कितने वक्त तक अपने पैसों को एक जगह डाल कर छोडने के लिए तयार है नमबर साथ bond ladder बनाना ठीक रहेगा नमबर आठ minimum investment कितनी चाहिए इन सारे factor को एक बार consideration में लेने के बाद अब आप फैसला ले सकते हैं कि आप पैसा लगाने के लिए तयार है या नहीं investment करने के बाद काम आता है stage 6 याने revisit करने का अपने bonds के portfolio को हर एक दो महिने में देखते रहे देखिए कि कही issuer की credit rating नीचे तो नहीं चली गई क्योंकि इससे default के risk की तरफ इशारा मिलेगा साथ ही अगर कोई bond अपनी redemption date के करीब है तो फैसला कीजे कि उससे आने वाले पैसे का आप क्या करने वाले हैं क्या उन्हें किसी specific चीज में इस्तमाल करना है या फिर उसे reinvest करना है अगर आपकी रिस्क होगा या redemption में जितना ज़्यादा वक्त होगा rate of return उतना ही ज़्यादा बढ़ जाएगा reward redemption yield चेक कीजिए risk इस्वर की credit rating चेक कीजिए ताकि आप default के risk का पता लगा सके अगर आप redemption date से पहले बेचना चाहते हैं तो interest rate बदलने के असर को consider कीजिए दूसरे risk जिनके उपर ध्यान देना है वो है inflation, terms और conditions और साथ ही उस दिन की supply और demand research term और capital चेक कीजिए redemption date confirm कीजिए और minimum investment भी ये देखे कि bond ladder बनाना सही रहेगा या नहीं review जो कुछ आपको पता चला है उसके आधार पर देखिए कि क्या ये bond आपके जरूरत के हिसाब से है revisit चोकनने रहिए अपने portfolio की performance पर नजर रखिए और relevant credit rating को review करते रहिए हाला कि savings accounts और bonds दोनों ही wealth create करने वाली assets है लेकिन बहुत कम chances है कि आपको कोई ऐसा इंसान मिले जिसने इन दोनों से बेशुमार पैसा कमाया हो अगर आपको एक अच्छे खासे level के उपर पैसा कमाना है तो दो अन्य wealth create करने वाली assets है जिनको consider किया जा सकता है एक है shares और दूसरी है property क्योंकि property एक ऐसी investment है जो शुरुआत से ही बहुत जादा investment डिमांड करती है इसलिए जादातर लोगों के लिए shares एक जादा accessible option बन जाता है फिर चाहे इसे direct खरीदा जाए या फिर किसी fund manager के जरीए दोनों ही सूरत में shares एक बहतर option होता है जब किसी fund manager के जरीए shares खरीदे जाते हैं फीज में ही भर देता है इसलिए आपकी investment का पूरा control आपके हाथों में होना चाहिए और उससे जुड़े सभी decision भी आपको खुद ही लेने चाहिए ऐसा करने से आप फीज का बहुत सारा पैसा बचा लेंगे जब savings account खोलने की बात होती है तो आपको पता होता है कि आपको क्या rate of interest मिलेगा अगर future में इसमें कोई बदलाव आता है तो आपके पास अपना पैसा withdraw करने का पूरा अधिकार होता है bonds के case में भी आपको पता होता है कि आपको exactly कितना interest मिलेगा और कितने time के लिए मिलेगा आपको अच्छे से पता होता है कि एक टर्म खत्म होने पर आपको कितना पैसा मिलने वाला है वहीं दूसरी तरफ शेर्स के केस में आपको नहीं पता होता या आप कितना पैसा कमाने वाले हैं या फिर ये गैरेंटी भी नहीं होती कि आपको आपका पैसा कभी वापस मिलेगा भी या नहीं। तो इसमें चौंकने वाली कोई बात नहीं है। कि इस तरह की wealth creating asset की जो विशेश व्याभारिकताएं हैं, वो बाकी investment के मुकाबले में फूड़ी सी जादा हैं। लेकिन आप इस बात से दिल छोटा मत कीजिए। अगर आप shares में invest करने का सोच रहे हैं, तो आपको इसके मध्य आने वाली जिस मुख्य रुकावट को दूर करना होगा, वो technical नहीं, psychological हैं। shares के साथ deal करते हुए problem इस बात से नहीं होती, कि इने समझना मुश्किल हैं। बलकि इस बात से होती हैं कि लोगों को इसे समझना एक सरदर्द के जैसा लगता है। आगे के दो एपिसोड में आप देखेंगे कि सड़क पर चल रहें एक आम आदमी के अंदर भी shares में invest करने की काबिलियत होती है। इतने सालों में मैं बहुत सारे ऐसे investors से मिला हूँ जिनोंने आखिर में खुद ही सारा control अपने हाथों में लेकर अपने इदम पर अपने ही अकाउंट में shares में deal करना शुरू कर दिया। तब लगभग हर किसी का एक ही reaction था, मैंने ये सालों पहले क्यों नहीं किया। जब आप shares dealing को इसके mood factors में divide करते हैं, तो इससे जुड़ी सभी mystery almost खत्म ही हो जाती है। आप किवल अपने पैसों पर एक अच्छी return चाहते हैं, इसे पाने के लिए आपको इन दो रुकावटों को पार करना पड़ेगा। पहले आपको confirm करना होगा कि जिस company के shares आप खरीदने का सोच रहे हैं, वो company अच्छे तरीके से manage तो हो रही हैं नौश के बाद आपको ये ensure करना होगा कि आपको shares सही कीमत पर तो मिल रहे हैं नौश करना हैं इन दोनों बातों की तसल्ली होते ही आपके कदम एक अच्छी return प address करें बहुत सारे लोग दोनों में से किसी एक के उपर ही focus करते हैं और example कुछ investors मानते हैं कि share dealing सिर्फ एक अच्छी तरह से manage हो रहे हैं business की पहचान नहीं है लेकिन अगर आप share के लिए overpay कर देते हैं यानि share की कीमत से ज़्यादा पैसे invest कर चुके हैं तो आपके पूरे rate of return को वो खत्म कर सकता है पिर चाहे business कैसा भी perform क्यों न कर रहा हूं मैं अपने साथ के लोगों से अक्सर कहता हूं कि overprice shares में invest करना एक खराब तरीके से manage हो रही company में invest करने से ज़्यादा अलग नहीं है दोनों के दोनों ही बहुत खराब return देंगे इस chapter का focus है कि कैसे एक company को उ किया जाता है और जब हम तेजी की बात कर रहे हैं तो हमारा मतलब है मिनिटों में आठवा चैप्टर में हम इसी understanding को नीव बना कर समझने की कोशिश करेंगे कि क्या एक share price सही value और long term investment की opportunity represent करता है या नहीं making profit is a process जब आप shares में invest कर रहे होते हैं तब आप business में invest कर रहे होते हैं इसलिए एक अच्छा independent investor होने के लिए आपको trading results का sense बनाना तो आना ही चाहिए यानिकि जो figures आई हैं उनको समझना बहुत से लोग shares में सिर्फ इसलिए invest करते हैं क्योंकि उनके साथ काम करने वाली किसी कलीग ने बोला होता है tip आई है और invest करने के बाद वो अपनी investment की value को गिरता हुआ ही देख रहे होते हैं क्या आप बिना देखे कार खरीदेंगे बिल्कुल नहीं आप चाहेंगे कि आप उसे देखें ताकि आपको पता चल सके कि वो ठीक है भी या नहीं तो आप किसी company को बिना देखें share क्यों खरीदते हैं मेरे नजरिये से ये tip पैसा डुबाने की guarantee होती है अगर आप internet पर दिक्कत ये हैं कि जब तक आपने ये किया होगा तब तक दुनिया किसी और चीज़ पर चली गई होगी और नई स्टोरी आ गई होगी ट्रेडिंग के लिए नए अपडेट आ चुके होंगे यही वजह हैं कि लोग अपने पैसे fund manager को दे देते हैं और उन्हें research करने देते ह क्योंकि ये बहुत ज़ादा time consuming है आप इस chapter में देखेंगे कि एक तरीका है जिसे तेजी से पता किया जा सकता है कि company में investment की potential है या नहीं इतने सालों में मैंने एक ऐसा skill set develop कर लिया है जो मुझे company के results में तेजी से समझने के लिए काबिल बनाता है कभी-कभी जब मैं share dealing के उपर presentation दे रहा होता हूँ तो मैं audience को ये कहता हूँ कि अपनी पसंद की किसी company के result का पूरा set देखकर मुझे challenge कीजिए मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ कि एक minute में ही मैं बता दूँगा कि company अच्छा काम कर रही है या फिर struggle कर रही है मुझे 5 minute DJ और मैं उसकी strength और weakness पता कर लूँगा ये impressive लग सकता है और ऐसा भी लग सकता है कि छोटा more बड़ी बात हो लेकिन इस chapter में मैं दिखाऊंगा कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं शुरुआत करते हैं इस सवाल से कि company या exist ही क्यों करती हैं primary objective होता है profit बनाना और इसलिए shareholders उनमें invest करने के लिए तयार होते हैं एक business के context में profit wealth के बदलाव को measure करता है जब एक business कहता है कि उसने पिछले साल profit बनाया है तो असल में ये कह रहा है कि उसकी दौलत बढ़ गई है अब वो business ज़्यादा चीजों का मालिक है इसलिए loss इतनी बुरी खबर है investors को सशमुश में ये बताया जा रहा है कि उनकी दौलत कम हो गई है हर company को साल में एक बार एक document देना ही होता है जिसे कहा जाता है annual report ये report shareholder से कह रही होती है कि आपने हमें पैसा दिया है तो हम बताते हैं कि हमने इस पैसे का क्या किया है अगर आपको देखना है कि एक company कैसे manage हो रही है तो ये इकलौता ऐसा document है जो ये बता सकता है कैसे? सीधा सवाल है company profit के basis पर चल रही है या नहीं हालांकि quarterly और half yearly result भी आते हैं लेकिन सबसे जरूरी result होते है annual ये report 20 से 200 page की हो सकती है इसमें बहुत सारी information होती है और उसके बाद इसमें figures होते हैं अगर हजारों figures ना हो तो भी सैंकडों तो होते ही है आप इस सबसे कैसे ही निपढ़ सकते हैं annual report को कैसे पढ़ा जाए और उनसे क्या और कैसे समझा जाए इस चीज के उपर बहुत सारी किताबे हैं इनमें से ज़्यादा तर technical हैं जिनमें किसी न किसी तरह की numerical manipulation होती है मैं financial background से हूँ और कभी-कभी मेरा दिल भी इन किताबों को पढ़ने का नहीं करता सबसे बढ़ा approach जो वो लोग बताते हैं वो ये हैं कि annual report को analyze करते वक्त profit बनाने को एक puzzle की तरह देखें बहुत सारे टुकडे होते हैं जिनको अगर आप एक साथ बैठा लेते हैं तो आपको पूरी picture दिख जाएगी और अगर आप एक technical इंसान है तो ये ठीक भी है लेकिन इसमें बहुत वक्त लगता है इसकी अपनी खामिया भी है जैसे कि अगर आप किसी piece को लेना भूल गये तो आपको गलत picture दिखाई दे सकती है मैं इस puzzle वाली अप्रोच से disagree करता हूँ मेरी ले profit बनाने की process तब शुरू होती है जब shareholder पैसा invest कर देते हैं और जब company कह देती है कि उसने profit बना लिया है तब खत्म हो जाती है मैं अतने corporate clients के साथ जो काम करता हूँ उनमें से ज़्यादा तर यही होता है कि मैं उन्हें बता रहा होता हूँ कि profit बनाने वाली process काम कैसे करती है और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी मैं उन्हें वो practical steps पहचानने में मदद कर रहा होता हूँ जो वो profit को बहतर करने के लिए ले सकते हैं यह एक थेरी नहीं है यह एक असली दुनिया है यहाँ पर एक investor के तौर पर आपके नजरिये से यह relevant है कि इस process को समझने के बाद आप बहुत जल्द ही किसी भी company की strength और weakness को पहचान सकते हैं यह आपको दिखा देगा कि एक business में अच्छी investment opportunity है या नहीं बिजनेस की success को measure करना हम जानते हैं कि investor rate of return से motivated होते हैं जब company आज सिर्फ अपनी profit की figures को report करते हैं तब मैं बहुत जादा frustrated हो जाता हूँ अगर एक company कहती है कि उसने पिछले साल 15 million dollar बनाये थे तो आप कैसे कह सकते हैं ये company अच्छा कर रही है या खराब कर रही है आपको तो पता ही नहीं है कि इस business के अंदर shareholders को कितना invest करना पड़ा था अगर ऐसा होता है कि shareholders को 1500 million dollar invest करने पड़े थे तो मैं कहूंगा कि ये business बहुत अच्छा नहीं कर रहा है इस problem से बाहर निकलने के लिए shareholders के पास एक measure है जो की savings account पर code किये जाने वाले rate of interest के बराबर ही है इसे कहते है return on equity ये profit को business में invest किये गए fund की एक percentage की तरह देखा जाता है इसके नाम से परिशान मत होई है return profit का ही एक दूसरा शब्द है और equity भी owner के हिससे का ही एक दूसरा शब्द है इसको measure करने का एक formula है profit divided by shareholders funds और इससे मिलने वाले figure को 100 dollar से multiply मान लीजे एक company में shareholders ने 100 million dollar invest करे है और वो company साल का 10 million dollar profit बनाती है तो return on equity हुआ 10% ये percentage जितना ज़्यादा होगा उतने ही अच्छे तरीके से shareholder के fund इस्तमाल किये जा रहे होंगे सही सही return on equity क्या हो सकता है इसका जवाब देने का सबसे अच्छा तरीका है कि देखा जाए company achieve करने के बारे में क्या मान कर चल रही है बस किस्मत से ये पता करने का सिर्फ इकलोता तरीका ये है कि company में जाया जाए और board of director से सीधे सीधे पूछा जाए आम आदमी के लिए ये करना आसान नहीं है मेरी कोशिश रही है कि मैं बहुत सारी company के साथ काम कर चुका हूँ और इसके आधार पर ये कह सकता हूँ कि ज्यादातर सारी company ओने एक major rate of return टैग किया हुआ होता है लेकिन ये rate of return numbers के उपर आधारित नहीं होता बलकि logic के उपर होता है ज्यादातर company ये मानती है कि rate of return को cash deposit पर मिलने वाले risk free long term rate of return से दुगना होना चाहिए सही सही return on equity क्या हो सकता है इसका जवाब देने का सबसे अच्छा तरीका है कि देखा जाए company अचीव करने के बारे में क्या मान कर चल रही है बस किस्मत से ये पता करने का सिर्फ इकलोता तरीका ये है कि company में जाया जाए और board of director से सीधे सीधे पूछा जाए आम आदमी के लिए ये करना आसान नहीं है मेरी कोशिश रही है कि मैं बहुत सारी company के साथ काम कर चुका हूँ और इसके आधार पर ये कह सकता हूँ कि ज्यादातर सारी company ओने एक major rate of return टैग किया हुआ होता है लेकिन ये rate of return numbers के उपर आधारित नहीं होता बलकि logic के उपर होता है ज्यादातर company ये मानती है कि rate of return को cash deposit पर मिलने वाले risk free long term rate of return से दुगना होना चाहिए कोई भी जब किसी company में invest करने के बारे में सोच रहा होता है तो उसके पास choice होती है या तो वो share खरीद सकता है या फिर वो अपने पैसे को किसी saving account के अंदर डाल सकता है अब होता ये है कि shares को आम तोर पर एक long term investment माना जाता है तो logic ये कहता है कि इन funds के उपर मिलने वाले return को लंबे समय के cash deposit पर मिलने वाले rate के साथ compare किया जाना चाहिए interest rate में होने वाली short term movement का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है लोग अपने cash deposit के उपर बहुत सारे सालों में क्या rate कमाने की उम्मीद रखते है ये matter करता है मान लीजे कि अगर आप savings account में invest करते है तो आपको हर साल 5 टका मिल रहा होता लेकिन share जादा risk है तो आप चाहेंगे कि इस बड़े हुए risk के बदले में आपको जादा rate of return मिले कमपनिया ये नजरिया मान के चलते हैं कि आपका पैसा invest करने के लिए आपको कम से कम दुगना rate of return तो चाहिए ही होगा तो इसके हिसाब से अगर आपको 5 टका savings account में मिल रहा था तो वो आपको कम से कम 10 टका return on equity देने की कोशिश करेंगे ये science नहीं है ये पूरे तरीके से intuition है एक quick challenge लेते हैं आपको एक नए business venture में invest करने की लिए invite किया गया है और आपको चेतावनी भी दी गई है कि अगर चीजें बुरी हुई तो आप अपनी सारी investment खो सकते हैं लेकिन साथ ही आपको ये भी बताया गया है कि अगर चीज अच्छी रहती है तो आपको savings account के उपर जो rate मिल रहा है उससे 1% जादा rate मिलेगा आप इस business proposal के बारे में क्या सोचते हैं जादा तर लोगों की तरहा आप हाथ जोड़कर अपने काम पर चले जाएंगे कि मुझे नहीं चाहिए 1% extra लेकिन वही आपसे अगर ये कहां जाए कि आपका rate of return डबल हो सकता है या फिर 3 गुना हो सकता है तो हो सकता है कि अब यह opportunity आपका ध्यान खींच ले corporate दुनिया में यही logic लगता है अगर कोई company risk free rate of return का डबल नहीं कर सकती है तो कोई भी क्यों ही invest करना चाहेगा मुझे इस बात पर जोर देना चाहिए कि ये minimum rate of return है कई कमपनिया इससे कहीं ज़्यादा बड़ा rate of return हासिल करने की कोशिश करती है ज़्यादा तर में निकनोमेज में एक कम inflation वाला environment रहता है और ऐसे environment में return on equity को लेकर कहीं सालों तक expectation नहीं बदलती इस बात को ध्यान में रखते हुए और दुनिया की कई कमपनियों के साथ काम करने के मेरे experience को जोडते हुए return on equity को interpret करने की तीन simple चीज़ है नमबर एक अगर value 10% से कम है तो low rate of return है नमबर दो अगर value 10% से 20% के बीच में है तो ठीक ठाक rate of return है नमबर तीन अगर ये 20% से ज़्यादा है तो rate of return हाई है return on equity आपको short term में summarize करके बताता है कि एक management team कितने अच्छे तरीके से profit बनाने की process को manage कर पा रही है और किसी भी process की तरह profit बनाने वाली process को भी stage के अंदर बाटा जा सकता है और इस case में profit making की तीन stages होती है अच्छी खबर ये है कि हर तरह की company के लिए ये stage एक जैसी ही रहती है चाहे वो retailer हो, car बनाने वाले हो तेल के business में हो या फिर कुछ और इन तीन stages को समझने के लिए हम इस process की शुरुवात करनी होगी shareholder के fund के साथ profit making की पहली stage आमतोर पर ये नजरिया रहता है कि company को shareholders की जरूवत है ताकि उनको trade के लिए funds की जरूवत को पूरा किया जा सके लेकिन ये सही नहीं है company को shareholders की जरूवत होती है एक बहुत ही खास purpose के लिए और अगर आप किसी company के share खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो बेहत जरूरी है कि आप इस purpose को समझे shareholders के role को appreciate करने का एक तरीका तो ये है कि हम किसी ऐसे business को examine करें जिसमें shareholders की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती मान लिजी कि ये दुनिया भर में global warming की बाचीत के चलते आपने एक फैसला लिया कि आने वाले वक्त में चाता एक अच्छा product होगा चाहे वो बारिश से बचा है या सूरज से लेकिन चाता भविश्य का product है आप एक website बनाते हैं जहाँ आप customer के order लेते हैं order के साथ आप trading की term भी बता देते हैं और आप कहते हैं कि जैसे ही चाते stock में आ जाएंगे आप उन्हें भिजवा देंगे आप अपनी trading के पहले महिने में 2500 डॉलर के order रिसीव करते हैं उसके बाद आप supplier के पास जाते हैं और उसे order पूरा करनी के लिए 2000 डॉलर दे देते हैं और इस हिसाब से आपके पास 500 डॉलर का profit बच जाता है पहले महिने में इतना ही होता है अब आता है असली सवाल आपको business शुरू करने के लिए कितने पैसे invest करने की जरूरत पड़ी अगर देखा जाए तो आपको तो कुछ भी invest करने की जरूरत नहीं पड़ी क्या बात है आपने एक ऐसा business तयार कर लिया है जिसमें investment की जरूरत ही नहीं लेकिन आपने ऐसा किया कैसे business को operate करने के लिए funds की जरूरत होती है लेकिन जब आपने इस बात पर जूर दिया कि आपका customer आपको advance में पैसे दे तो आपको funds पहले ही मिल गए इसलिए किसी investor की जरूरत ही नहीं पड़ी अभी शाते के business पर दुबारा चलते हैं लेकिन इस बार एक चीज बदल देंगे हम इस बार timing अलग रखेंगे आपने शुरुआत में customer से पैसे लेने की जगा फैसला किया कि आप supplier से ही शाते पहले खरी देंगे पहले की तरह ही उनकी खीमत होगी 2000 डॉलर और पहले की ही तरह आप उन्हें बेचेंगे 2500 डॉलर में अभी भी profit 500 का ही है लेकिन कुछ बदल गया दूसरे वाली case में आपको चातों को finance करने के लिए 2000 डॉलर invest करने की ज़रूरत थी इस business में चाते inventory है और inventory एक तरह की asset होती है इसलिए company को shareholders की ज़रूरत होती है ताकि asset को finance किया जा सके आपको business के अंदर दूसरे तरह के assets मिल सकते हैं जैसे की building, equipment, furniture, vehicle इन सब को finance करने की ज़रूरत होती है assets को finance करने के लिए shareholders के fund की ज़रूरत पड़ती है ये बात ही सवाल उठाती है payroll utility bill जैसे खर्चों के लिए पैसा कहा से आता है यहाँ note करने लाइक point ये है कि रोज मर्रा के खर्चे sales से निकलते हैं तो लिए एक company में दो तरह की cash stream होती है एक तो वो जिसमें assets को finance करने के लिए shareholders पैसा देते हैं दूसरी वो जहाँ पर रोज मर्रा के खर्चे उठाने के लिए sales से पैसा आता है अब ये बात तो establish कर चुके हैं कि assets को finance करने के लिए shareholders की ज़रूरत पड़ती हैं लेकिन finance का एक और source भी available होता है company आपैसा उधार ले सकते हैं ये bank loan की जरिये भी हो सकता है bond issue करके भी हो सकता है या फिर supplier से credit ले कर भी ये अपने आप में एक दूविधा सामने लाकर रख देता है shareholder से पैसा रेस करना ज्यादा सही है या फिर उधार लेना अगर एक company profit नहीं बनाती है तो उसे अपने investors को dividend देने की जरूरत नहीं है और अगर एक business profitable है तो investors को dividend देने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वहीं दूसरी तरफ अगर एक company पैसा उधार लेती है तो business अच्छा हो या खराब उसे interest तो देना ही पड़ेगा इससे ऐसा लग सकता है कि उन्हें ऐसा करना ही पड़ेगा वो अपनी मर्जी से debt ले रहे है लेकिन कोई भी business इस तरह से operate करना क्यों चाहेगा personal level पर हो सकता है आप सोच रहे हो कि मैं घर का loan हो या loan credit card का इन सारी शीज़ों को एकना दिन चुका ही दूँगा लेकिन corporate की दुनिया में अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आपको पागल कहा जाएगा आपको ये सोचना चाहिए कि debt के अंदर कैसे जाए उससे बाहर निकलने के बारे में नहीं सोचना चाहिए आप विश्वास करें या फिर ना करें लेकिन बहुत से business को debt पसंद होता है इसके पीछे reason यह है कि debt return on equity को बहतर करने में मदद करता है ये सुनने में बहुत अजीब लग सकता है लेकिन business की दुनिया में debt आपका सबसे अच्छा दोस्त हो सकता है मैं बताता हूँ कैसे अगर हम आपके चाते वाले business की latest version की तरफ वापस चलते हैं जहां पर आपको inventory को finance करने के लिए 2000 डॉलर इंवेस्ट करने की ज़रूरत थी जो कि आप 5000 डॉलर में बेज कर 500 का profit बना रहे थे इस example में आपका return on equity है 25% मान लीजे कि उन 2000 डॉलर की investment के अलावा आप 2000 डॉलर का bank loan भी ले ले लेते हैं अब आप 4000 डॉलर के चाते खरीद सकते हैं आपको इसका फायदा तो साफ साफ दिखी रहा होगा कि आप और ज़ादा खर्श कर सकते हैं पिछले किसमें जब आप 2000 के चाते खरीद रहे थे तो आप उन्हें 2500 में बेच पा रहे थे तो logic से देखा जाए तो आप 4000 के चाते खरीद सकते हैं और उन्हें 5000 में बेच सकते हैं अब पैसा उधार लेने के साथ दिक्कत आती हैं कि आपको interest चुकाना पड़ता है अगर आपके उपर 10% का interest लग रहा होगा तो जो 1000 डॉलर का profit आपने कमाया है उसमें से 200 डॉलर आपको interest के तौर पर बैंक को वापस देने होंगे आपका profit गिर कर 800 हो जाएगा लेकिन अब आता है कहानी में twist आपने इस पूरे venture में अपना पैसा कितना invest किया है जवाब अभी भी वही है 2000 डॉलर यानि कि आपने 2000 डॉलर की investment पर 800 रुपय का profit बनाया है और आपको 40 टका return on equity मिला है आपने rate of return को 25 टके से 40 टके कर लिया है और आपने सिर्फ पैसा उधार लिया है अक्सर ये बात कही जाती है कि पैसा उधार पर लेने के साथ एक और दिक्कत है आपको interest देने के साथ लोन भी तो वापस चुकाना होता है मज़े की बात ये है कि कई कमपनिया लोन चुकाने को एक दिक्कत की तरह देखती नहीं है बलकि उनकी नियत तो ये होती है कि वो इसे कभी चुकाय ही नहीं बहुत सारे बिजनेस लोन को एक पर्मनिन फसिलिटी मानते है और इसके पीछे एक लॉजिक भी है हमने अभी अभी देखा कि पैसा उधार पर लेने से शेर होल्डर्स का return बढ़ जाता है इसी के अधार पर ये कहा जा सकता है कि अगर लोन चुकाया जाए तो कमपनी का rate of return नीचे आ सकता है शेर होल्डर्स इस बात से खुश नहीं होंगे ना ही बैंक खुश होगा क्योंकि बैंक सिर्फ तभी इंटरस्ट कमा सकता है जब उससे पैसा उधार पर लिया जाए तो लोन चुकाने से एक कमपनी अपने शेर होल्डर और अपने बैंक दोनों को ही दुखी कर सकती है तो लोगों को दुखी क्यों करना है मत चुकाओ लोन, सब खुश है अभी तक के discussion के हिसाब से ऐसा लग सकता है कि अगर एक कमपनी को सक्सेस्फुल होना है तो उसे सिर्फ पैसे उधार ही तो लेने है लेकिन situation इतनी सीधी नहीं है घलत चीज भी हो सकती है जब कमपनीयां डेट लेती है तो वो रिस्क भी ले रही होती है फिर एक और चीज है sales और sales एक ऐसी चीज है जो पूरी बाजी को पलट सकती है क्या हो अगर कमपनी ने जो sales की figure हासिल करने का सूचा है वो हासिल ना कर पाए सब कुछ इसी एक नंबर के आगे पीशे घुमता है अपने चाते वाले बिजनेस पर वापस चलते है मान लीजे कि sales पांच हजार की नहीं हुई sales हुई 4,700 की इस case में आप चातों को खरीद और बेज कर 700 डॉलर बना रहे होंगे इसमें से 200 डॉलर तो बैंक के पास interest के तोर पर सिला जाएगा यानि कि आपका profit रह जाएगा 500 डॉलर तो इसे कहा जा सकता है कि अगर आपके बिजनेस में जो 5000 की sales है और उससे 300 डॉलर भी कम sales होती है तो आपको जो return on equity मिलेगा वो उस return on equity से कम होगा जौब बिना उधार लिए सिर्फ 5000 की sales करके बना रहे थे ये है risk ये एक बहुत valuable lesson है जो company'ां हर साल अच्छी खासी sales दे सकती है उनको तो पैसा उधार पर लेना फायदे मन साबित हो सकता है लेकिन जिन business में sales performance उड़ी 19 भी सो रही है वहाँ पैसा उधार पर लेना बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकता है ज़रूरी नहीं है कि हर तरह के उधार पर आपको interest चुकाना ही पड़ेगा जैसे कि ये company अपने supplier से 60 दिन का credit भी ले सकती है इस situation के अंदर interest नहीं देना है लेकिन risk अभी भी है company इस बात पर निर्भर कर सकती है कि उसके पास एक credit की facility है और इसके आधार पर वो future में अच्छे से trade कर सकती है इसका मतलब है कि अगर ये credit की facility कभी चली गई तो दिक्कत हो सकती है तो चाहे interest देना हो या ना देना हो लेकिन उधार का पैसा एक company को risk से expose करता ही है company को अपने assets को finance करने के लिए fund raise करने की ज़रूरत पड़ती है ये shareholders की जरिये भी हो सकता है और loans के जरिये और यही profit बनाने की process में की जाने वाली पहली stage है तो अगर हमको देखना है कि एक company कितने अच्छे तरीके से अपने profit बनाने वाली process को manage कर रही है तो सबसे पहला मुद्द यही address होना चाहिए खुशकिस्मती से एक ऐसा measure है जो इसमें हमारी मदद कर सकता है इसे कहा जाता है gearing या leverage ये बताता है कि company ने जब fund raise किया तो उसमें से कितना fund उधार का है एक company की return on equity को पहचानने के बाद मैं gearing को ही देखता हूँ ये figure बहुत अलग-अलग तरीकों से calculate की जा सकती है कुछ बहुत जादा technical है कुछ इतने technical नहीं है मुझे चीजों को simple रखना पसंद है तो मैं बहुत सीधी सीधी calculation करता हूँ मैं उधार पर लिये हुए funds को सारे assets के percentage के रूप में देखता हूँ इस हिसाब से इसका formula बनता है borrowed funds को assets से divide करके 100 dollar से multiply करना इस calculation से बहुत सारे account के दिल में धर्द उट सकता है वो गाना गाना शुरू कर देंगे जिन liabilities में interest नहीं चुकाना उनको calculation से हटाना या फिर कोई और technical गाना तो ये नहीं है हम सिर्फ ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि business कैसे manage किया जा रहा है और इस मकसद के लिए ये calculation काम करती है आपके चाते वाले business में आपने 4000 डॉलर के चाते लिए थे यानि कि ये हुए आपके assets जिसमें 2000 डॉलर आपने उधार लिए थे यानि ये हो गए आपके borrowed funds तो gearing इस हिसाब से निकलेगे 2000 डॉलर को 4000 डॉलर से डिवाइड करेंगे और 100 डॉलर से multiply तो ये निकलेगी 50% परिंग से हमें पता चलता है कि assets को finance करने के लिए 50% यानि कि आधे fund उधार लिए गये थे अब वक्त है जारगन का अगर company के ज़ादातर fund उधार के होते हैं यानि 50% से उपर तो कहा जाएगा कि company high gear वाली है वही 50% से कम होने पर यानि कि जब ज़ादातर पैसे shareholders से आएगा तो कहा जाएगा कि company low gear वाली है अगर 50-50 का मामला है तो कहा जाता है कि gearing neutral है low gear वाली कमपनियां अलाम की घंटी नहीं बजाती हैं क्योंकि उनके funding का nature low interest वाली commitment का है इसमें उन्हें बहुत ज़ादा पैसा interest में नहीं देना है इसी हिसाब से high gear वाली कमपनियां कहती है कि थोड़ी बहुत और investigation की ज़रूवत है high gearing इसले attract करती है क्योंकि वो shareholders के लिए return on equity बढ़ा सकती है लेकिन ये एक ऐसी situation है जहां आपको company की performance study करने की ज़रूवत पड़ेगी अगर company हर साल बढ़िया sales कर रही है तो high gearing कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन अगर sales कम हो रही है तो trading में दिक्कतें आ सकती है हो सकता है वो आने वाले वक्त में इंट्रेस्ट की commitment ना चुका पाए और या फिर उससे credit facility ले ली जाए profit making की दूसरी stage अब हम इतना जानते हैं कि profit बनाने की पहली stage में assets को finance करने के लिए fund raising आती है तो यहां से दूसरा सवाल उठता है कमपनियों को assets चाहिए ही क्यों जैसे कि एक retail business को store और inventory की हो चाहिए जवाब है ताकि sales generate हो सके asset turnover भी एक measure होता है जो देखता है कि एक company sales generate करने के लिए कितने अच्छे तरीके से assets को utilize कर रही है इसकी calculations बहुत simple है हमें सिर्फ sales को assets से divide कर देना होता है जो हमारे चाते वाला business था मतलब आपका business उसमें आपने 4000 डॉलर इंवेस्ट किये थे यानि कि आपके पास 4000 डॉलर की assets थे और उससे 5000 डॉलर की sales generate की थे तो 5000 डॉलर को 4000 से divide करने पर हमारे पास asset turnover आ जाती है 1.25 इसका मतलब है कि assets में हर 1 डॉलर invest करने पर आपने 1.25 डॉलर की sales produce की है ये नंबर जितना ज़ादा होता है आप उतना ही अच्छे तरीके से अपने assets को manage कर रहे होते हैं और आपका return on equity भी उतना ही ज़ादा होना चाहिए asset turnover की importance को underestimate मत कीजिए एक बार जब asset को finance करने के लिए funds raise कर लिए जाते हैं तो cash का इकलोता source होता है sales हम पहले ही देख चुके हैं कि आपको रोज मर्रा की expenses की लिए sales की ज़रूरत होती है तो इसमें चौंकाने वाली बात नहीं है कि asset turnover और cost management में एक link है अगर एक company की asset turnover कम होगी तो इसका मतलब है कि वो अपनी asset से कम cash generate कर रहा है और इसकी वज़ा से generate कर रहा है और इस वज़ा से वो product offer, marketing, staffing इन सारी चीज़ों के उपर ज़्यादा खर्च कर सकता है एक healthy asset turnover के बिना एक profitable business चलाना ना मुम्किन है profit बनाने की process की तीसरी stage profit बनाने की process की दूसरी stage इस बारे में थी कि assets को sales के अंदर कैसे बदला जाता है तो इससे एक और सवाल उठता है किसी भी business को sales क्यों चाहिए होती है इसका जवाब है profit बनाने के लिए यही इस process की तीसरी और आखरी stage है sales को profit में बदलना अब अगर हमें देखना है कि एक company कितने अच्छे से तीसरी stage की process को manage कर पा रही है तो हमें एक measure की जरूरत पड़ेगी और यहां जो measure काम में आने वाली है वो है profit margin profit margin profit को sales की percentage की तरह देखता है इसके formula में हम profit को sales से divide करके 100$ से multiply कर देते हैं यह चाते वाले business का खाता एक बार और खोलते हैं जहां आपने 4000$ की छाते खरीदे थे और 5000$ में बेज दिये थे तो बचे हुए 1000$ में से आपने 200 interest में दे दिये थे और आपके पास 800$ का profit बचा था तो 800 को 5000 से divide करके 100 से multiply करने पर आपका profit margin आएगा 16% 16% का profit हमें बताता है कि हर 1$ की sale पर 16 cents का profit हो रहा है यानि कि अगर 100$ की sale हुई है तो हमें 16 का profit हुआ है ये percentage जितनी ज़्यादा होगी उतना ही बहतर लेकिन profit margin असलियत में जिस चीज की बात कर रहा है वो है आपकी cost management अगर आप 1$ पर 16 cents बना रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप 84 cents खर्च कर रहे हैं अगर आप खर्चे को 84 cents से कम कर देते हैं तो आपका profit margin बढ़ जाएगा इसके वज़ा से आपका return on equity भी बहतर हो जाएगा ये बात नोट कर लीजे कि cost management का objective business की cost को minimize करना नहीं होता इसका objective होता है कि cost को sales की percentage के रूप में कम किया जा सके इससे profit बढ़ेगा और profit बढ़ने से return on equity भी बढ़ेगी मान लीजे कि एक company है जो 100 million dollar का annual turnover करती है और 10 million dollar payroll पर खर्च करती है तो वो अपनी payroll को sales के 10% पर चला रही है अगर इस payroll को sales की percentage के रूप में थोड़ा कम कर दिया जाए तो profit margin बढ़ जाएगा इसका मतलब ये नहीं है कि profit बनाने के लिए company staff को हटा दे इस percentage को कम करने का एक तरीका ये है कि sales जैसे जैसे बढ़े वैसे वैसे payroll का bill कम rate से उपर बढ़े अगर ऐसा हो जाता है तो payroll के उपर खर्च तो बढ़ रहा होगा लेकिन ये sales की percentage के हिसाब से कम हो रहा होगा और यहीं जरूरी चीज है अगर staff को निकाल देने से sales गिर जाएगी तो ये सबसे खराब चीज हो सकती है cost management का objective है कि productivity maximize की जा सके यानि कि हर dollar जो company खर्च कर रही है उसके उपर जितना बड़ा sales का level generate किया जा सके वो generate कर सके cost management के objective को समझना उस वक्त पर बहुत काम का साबित हो सकता है जब company एक नए cost initiative को announce कर रही हो क्या वो एक ऐसा initiative announce कर रहे है जो उनको cost efficient बनाएगा जिसका नतीज़ा बहतर return on equity होगा या फिर वो एक सीधी सीधी cost cut करने के exercise को announce कर रहे है जिसकी वज़ा से sales के उपर असर पड़ सकता है और उसकी वज़ा से return और equity के उपर भी चार फिगर की trick तो profit बनाने की process एक 3 stage वाली process है Stage 1 Assets को finance करने के लिए funds raise करना Stage 2 Assets को sales में बदलना Stage 3 Sales को profit में बदलना ये तीनों चीज़ें मिला कर एक company की return on equity बदाते है एक investor के लिए इस process को समझने का असली फायदा ये है कि वो बहुत तीजी से एक business में घुश सकता है अगर इस point पर आकर आप ये कहते हैं कि ये सारी चीज बेहत relevant लग रही है लेकिन मेरे पास इन चीज़ों को practice में डालने के लिए वक्त कैसे निकलेगा तो मैं विल्कुल भी नहीं चौकूंगा अब मैं आपको एक शानदार चीज बताता हूँ इस किताब के objective में से एक objective है कि हम shortcut देख सके यनि कि फैसला लेने के लिए आपको जो information चाहिए उसको तेजी से access किया जाए मैं जो चीज आपके साथ बाटने जा रहा हूँ वो एक ऐसी powerful shortcut है जो मेरी नजर में बहुत शानदार है मैंने इसे सालों पहले बनाया था और मैं इसे कहता हूँ four figure trick ऐसा इसलिए नहीं है कि ये trick है या कोई भैकावा है बलकि इसलिए है क्योंकि ये इतना simple है कि जब लोग इसे पहली बार देखते हैं तो चौंग जाते हैं अभी तक इस chapter में four measure इंट्रोड्यूस किये गया है return on equity, gearing, asset turnover, profit margin अच्छी ख़बर ये हैं कि इन चारों चीज़ों को measure करने के लिए आपको annual report में से चार figure से निकालने की ज़रूरत है वो हैं sales, total assets, net profit, shareholders funds एक annual report में दो बेहत जरूरी statements होती हैं balance sheet और income statement income statement को profit और loss account भी कहा जाता है एक company की balance sheet, personal balance sheet जैसी होती है इसमें वो चीज़ें जोड़ी होती हैं जिनकी मालिक company होती है और वो चीज़ें minus की जाती है जो company को चुकानी होती है ताकि पता किया जा सके ही कि उसकी एक specific वक्त में worth कितनी है एक income statement बताती हैं कि वक्त के साथ साथ wealth कैसे वड़ती है यह आपको बताती है कि company की wealth उपर जा रही है या नीचे याने profit बना रही है या loss यह दोनों financial statement क्या कह रही है यह appreciate करना बहत ज़रूरी है एक balance sheet बताती है कि एक company की worth एक साल के अंत में कितनी है एक income statement बताती है कि इस साल के दौरान इस company ने कितना profit कमाया है हम एक example लेते है Sporter Gooden एक company है और हम इसके financial देखेंगे अब जब आप असली financial statements देखेंगे तो फर्क सिर्फ इतना होगा कि उनमें details बहुत होगी आपको दिखेगा कि assets, liabilities, sales, cost का detailed analysis किया हुआ है हम सर्फ इस बात में interested हैं कि total क्या है इनका total assets, total liabilities वगेरा वगेरा ताकि performance को analyze किया जा सके तो चलते हैं Sporter Gooden की balance sheet और income statement पर Sporter Gooden की balance में assets 50 million है और liabilities 30 million की और shareholders funds 20 million ये assets में से liabilities minus करके ही निकला है फिर आती है income statement sales है 80 million की costs है 76 million की तो net income निकल के आती है 4 million अब इनकी details में चलते हैं Sporter Gooden assets है 50 million की liabilities है 30 की और इससे हमें पता चलता है कि अगर कल को business बंद करना पड़े और सब कुछ चुकाने के लिए सब कुछ बेचना पड़ जाता है तो भी 20 million बचेंगे ये shareholders का पैसा है तो balance sheet हमें बता रहे हैं कि shareholders ने 20 million डॉलर physically invest किये हुए है ये होती है company की book value जिसे दूसरे शब्दों में net asset value भी कहा जाता है ये बात uncommon नहीं है कि business book value को break up value की proxy की तरह इस्तमाल करते हैं हो सकता है कि असलियत में ये सच ना हो क्योंकि जो assets की value balance sheet में लिखी गई होती है जरूरी नहीं है कि वो value assets को बेच कर मिल जाए वो भी इतने छोटे notice पर अगर एक कार बनाने वाला कुछ 60 million dollars का custom equipment खरीदता है ताकि वो ऐसी चीज़ बना सके जो उसकी गाड़ी के लिए unique है तो वो कहेगा कि उसने 60 million dollar के asset खरीदे है हो सकता है इस चीज़ को second end value सिर्फ कुछ 1000 dollar की ही हो क्योंकि ये इसी कार बनाने वाले के हिसाब से बनाई गई है और ये दूसरे कार बनाने वालों के लिए किसी भी काम का ना हो ये कमपनी की cost को sales में से निकालती है ताकि पता चल सकेगी profit कितना हुआ है Spotter Gooden ने 80 million की sale की थी और इसकी cost थी 76 million तो उसके पास profit बचता है 4 million dollar का कमपनीयों की आयदत होती है कि वो बहुत सारे अलग-अलग profit दिखा कर लोगों को confuse कर देते हैं ये gross profit, trading profit, underlying profit, pre-tax profit और ऐसे बहुत सारे profits के बारे में बात करती है शेयर होल्डर को जिस mean profit की चिंता होती है वो कहा जाता है profit after tax याने tax के बाद कितना profit हुआ या फिर net income इसका simple सा मतलब ये है कि सब को अपना-पना पैसा देने के बाद जिसमें सरकार भी शामिल है कम्पनी के पास कितना profit बचा है जैसे आपकी salary होती है आपकी gross salary आपके interest की होती है लेकिन आपके काम की होती है आपकी net salary वो पैसा है जो सरकार को tax देने के बाद आपके पास बचता है ये वो पैसा है जिसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं कमपनियों के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही है शेर होल्डर्स के लिए वो प्रॉफिट काम का होता है जो एक कमपनी ने अपने टैक्स चुकाने के बाद हासिल किया है क्योंकि यही profit उनके लिए available होता है आहम तोर पर income statement में दिखाई जाने वाली ये figure सबसे आखरी होती है और इसके नाम अलग-अलग हो सकते हैं जैसे कि net profit, net income या profit available to equity shareholders अब जैसा कि हम जानते हैं कि profit एक दौलत में बदलाव को measure करने वाली चीज है तो Spotter Gooden की income statement से हमें पता चलता है कि उसकी wealth 4 million dollar से बढ़ गई है लेकिन 4 million dollar profit का एक अच्छा level है या खराब हम देखना चाहते हैं कि business कैसा काम कर रहा है ये अपनी profit बनाने वाली process को इतने अच्छे तरीके से manage कर रहा है अब वक्त आ गया है थोड़ी बहुत calculation करने का सबसे पहला step है annual report में से सारी relevant information निकाल लेने का Spotter Gooden की दोनो financial statements दुबारा से देखते हैं और हम इन में से वो 4 figure निकाल लेंगे जो हमें 4 figure trick के लिए चाहिए Spotter Gooden की balance में assets 50 million है, liabilities 30 million की है और shareholders funds 20 million ये assets में से liabilities minus करके ही निकला है Income statement का हाल कुछ ऐसा है कि Sales है 80 million की, Cost है 76 million की तो net income निकल के आती है 4 million हमें इन में से सिर्फ 4 figures चाहिए 50 million के assets, 20 million के shareholders fund, 80 million की sales और 4 million का net income याने profit एक company के return on equity, gearing, asset turnover और profit margin के लिए आपको इतनी ही information की जरूरत है मैं ये बता देता हूँ कि जो जवाब आपको मिलेंगे वो approximation होंगे यानि actual figures नहीं होंगे लेकिन actual figures के पास होंगे लेकिन क्योंकि हमारा मकसद है कि हम देखना चाहते हैं कि एक business कैसे manage होता है तो हमें इतनी की ही जरूरत है क्योंकि ये document ये एक तस्वीर ही देखता है कि ये company एक trading year के अंत में कैसी है ये एक issue क्यों है return on equity को लेकर देखते हैं ये calculate करने के लिए आप profit को shareholder funds के percentage की तरह देखते हैं अगर आप ये spotter goodन की balance sheet से निकाले गए figure से करके देखते हैं तो आप देख रहे होंगे कि कितने shareholders fund invest करने पर कितना percent profit आया है और वो भी साल के अंत में हम मान लेते हैं कि shareholders का fund 12 मेने के वक्त के दोरान बहुत जादा बदला नहीं है तो भी हमें एक अंदाजा लगेगा कि shareholders fund साल के अंत में कितना है exactly कितना है ये कहना मुश्किल होगा एक quick challenge लेकर देखते हैं आपने पिछले साल अपने savings account पर 100 dollar interest कमाया था लेकिन आप ये जानना चाहते हैं कि rate of return कितना है तो rate of return निकालने के लिए आपको किन figures की जरूरत होगी rate of return निकालने के लिए आपको ये पता करने की जरूरत नहीं है कि साल के अंत में कितना था बलकि आपको ये पता करना है कि साल के दौरान average balance कितना था return on equity के साथ भी ऐसा ही होता है अगर आप एक accurate figure निकालना चाहते हैं तो आपको ये पता करना होगा कि साल के दौरान average shareholder fund कितना था ये company की balance sheet से बहुत आसानी से निकाला जा सकता है क्योंकि ये हमेशा आपको साल के अंत की value देगी और पिछले साल के अंत में कितनी value थी ये भी बताएगी अब एक average value निकालने के लिए आप इन दोनों figures को जोड़ देंगे और दो से divide कर देंगे asset के लिए भी यही approach ली जाएगी क्योंकि ये figure भी balance sheet से ही मिल सकती है अच्छी खबर ये है कि income statement से लिए गया figure इसको average करनी की ज़रूवत नहीं है क्योंकि इस document का nature ही ये है कि ये आपको बताएं साल के दौरान क्या हुआ है तो आपके पास एक choice है अगर आप approximate choice से खुश है तो आपको balance sheet में से सिर्फ ये 4 figures निकालने की ज़रूवत है कौन से 4? Assets, shareholders funds, sales और net income अगर आपको ज्यादा accurate results चाहिए तो आप income statement से ली गई दो figures को वैसे का वैसा ही लेंगे और balance sheet की दो figures को average करेंगे income statement से जो दो figure आएंगे वो होंगी sales और net income और balance sheet से जो दो figures आएंगी वो होंगी average assets और average shareholders funds जैसे ही आप ये काम कर लेते हैं तो आप annual report को एक तरफ रख सकते हैं अब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है लेकिन इस chapter के बचे हुए हिस्से के लिए हम सबसे सीधी अप्रोच है इस्तमाल करने वाले हैं हम average ना निकालते हुए वही figure उठाएंगे जो हमें दिख रही है ये काम की figures निकालने के बाद अगला step ये है कि हम देखें company overall कैसा काम कर रही है return on equity हमें बताता है कि एक business कितने अच्छे तरीके से shareholders funds को profit में बदल पा रहा है इसका formula है profit divided by shareholders funds multiplied by 100 हमारी case में profit है 4 million और shareholders funds है 20 million तो हमारे पास return on equity आएगा 20% इससे हमें पता चलता है कि shareholders द्वारा हर 100 dollar invest करने पर company 20 dollar का profit बनाती है अब हमें समझना है कि इस company ने ये हासिल कैसे किया ऐसा करने के लिए हमें देखना होगा कि ये company अपनी profit बनाने वाली process को किस तरह से manage कर रही है हम जानते हैं कि profit बनाने की process की पहली stage में हम assets को finance करने के लिए funds को raise करते हैं और gearing हमें बताती है कि raise किये हुए fund में से कितना हिस्सा उधार का है हमने देखा कि spotter goodin के पास total 50 million dollar के assets है और उनमें से 20 million dollar के assets को shareholders fund से finance किया गया है इसका मतलब है कि company ने 30 million dollar उधार लिया होगा अब आप ये सोच रहे होंगे कि balance sheet में लिखाई हुआ था कि 30 million dollar की liability है तो हम सिर्फ इसको सीधा सीधा क्यों नहीं लिख लेते हम ऐसा कर सकते थे लेकिन मेरी philosophy है कि जब हमें सिर्फ 4 number लिखने की जरूवत है तो पास क्यों लिखे जाए borrowed funds यानि उधार के fund को assets के साथ combine करने पर हम gearing calculate कर सकते हैं इसका formula क्या था? जी हाँ borrowed funds divided by assets multiplied by 100 अब इस case में borrowed funds थे 30 million dollar के और assets थी 50 million dollar के तो हमारे पास gearing निकल के आती है 60% इसका मतलब है raise किये जाने वाले हर 100 dollar में से 60 dollar उधार के हैं इस 60 dollars के अंदर finance के सारे sources हैं बस एक shareholders funds को छोड़ कर यनि की इसमें supplier भी है सरकार भी है bank भी है और बाकी जितने भी उधार देने वाले हैं सब के सब हैं याद रखिए कि gearing जितना ज्यादा होगा company अपनी interest की commitment को चुकाने के लिए कितने अच्छे तरीके से बदला जा रहा है asset turnover हमें बताती हैं कि एक business कितने अच्छे से ये काम कर रहा है asset turnover का formula था sales को assets से divide करना इस case में हमारे पास sales से 80 million dollar की और assets से 50 million dollar की तो asset turnover निकल के आएगा 1.6 यनि कि spotter gooden के लिए assets में invest किया गया हर 1 dollar 1.6 dollar की sales generate कर रहा है ये figure जितनी ज़्यादा होगी एक company अपने assets को उतने ही अच्छे से manage कर रही होगी profit बनाने की process की आखरी stage में देखा जाता है कि cost को कितने अच्छे से manage किया जा रहा है profit margin हमें बताता है कि एक company अपनी cost को sales के सामने कितने अच्छे से manage कर पा रही है और क्या वो profit बनाना ensure कर पा रही है हमारा profit margin का formula था profit divided by sales multiplied by 100 हमारी case में profit है 4 million और sales है 80 million तो profit margin निकल के आता है 5% तो spotter gooden के case में हर 1 dollar की sales से 5 cents का profit होता है यारे कि हर 100 dollar पर 5 dollar का profit लेकर आता है इसे दूसरे शब में कहा जाये तो ये company हर 100 dollar की sale के लिए 95 dollar कर रही है profit margin जितना ज़ादा होगा cost उतने ही अच्छे तरीके से manage हो रही होगी अब वक्त आता है इन सारी चीजों को एक साथ लेकर आने का और एक picture बना कर देखने का कि ये company कैसे manage हो पा रही है profit बनाने को तीन अलग-अलग stages में बाट देने से हमें एक तेज और असरदार तरीका मिलता है कि हम देख सकें एक company shareholders fund पर कैसा return दे पा रही है ऐसा करने के लिए मैंने return on equity flow chart नाम का एक analytical tool बनाये और इसमें हम ये चारो calculate की गई figures को डाल के देखेंगे ये करने का सबसे आसान तरीका होगा कि आपको spotter goodend के लिए ये flow chart इस्तमाल करके दिखाये जाएगा ये tool इसलिए बनाये गया है ताकि किसी भी company को तेजी से analyze किया जा सके दिक्कत ये आती है कि अलग-अलग size की होती है और हम इन्हे compare करना चाहते है तो एक तरीके से हम चाहते हैं कि 1 million dollar वाली company को 10 million dollar वाली company के साथ compare करके देखें ऐसा करने का एक आसान सा तरीका है कि हम ये देखें कि 100 dollar के fund raise करने पर क्या होता है तो ये 1 million dollar वाली company और 10 मिलियन डॉलर वाली कंपनी को कम्पेर करने का आसान तरीका है कि देखा जाएं दोनों में से कौन 100 डॉलर को बहतर मैनेच कर पा रहा हैं तो हम देखेंगे कि Spider Gooden 100 डॉलर को कैसे मैनेच कर रहे हैं Spotter Gooden की gearing है 60% तो इससे हमें पता चलता है कि 100 डॉलर में से 60 डॉलर उधार के हैं और बचे हुए 40 डॉलर्स शेरोल्डर्स फंड से आयोंगे अब सवाल उठता है 100 डॉलर रेजी क्यों किये गया है जवाब सिंपल है क्योंकि 100 डॉलर की assets को finance करना था जब हम देखेंगे कि ये assets कैसे perform कर रही है हम जानते हैं कि asset turnover 1.6 है यानि कि हर एक डॉलर की asset से Spotter Gooden 1.6 डॉलर की sales generate करता है तो 100 डॉलर की asset से 160 डॉलर की करेगा अब profit बनानी की process में आखरी stage होती है sales को profit में convert करना Spotter Gooden का profit margin 5% है यानि एक डॉलर पर 5 cent का profit तो इस case में sales कितने के हुई 160 डॉलर और profit margin कितना है 5% तो profit कितना हुआ बिल्कुल सही 8 डॉलर का profit हुआ अब हम return on equity निकाल सकते हैं हमें पता है कि हर 100 डॉलर जो company raise कर रहे हैं उसमें 40 डॉलर shareholder ने invest किया है और उसके उपर profit हो रहा है 8 डॉलर का तो return on equity हुआ 20% हम साफ साफ देख सकते हैं कि ये company 20% की return on equity दे सकते हैं पिछले साल के लिए flow chart बनाया जाए तो हम आराम से compare करके देख सकते हैं कि company कहा कहा मजबूत हो रही है और कहा कहा कमजोर हो रही है मैं ये काम सालों से करता आ रहा हूँ और इस पूरी analysis के लिए घड़ी देख कर 5 मिनिट लगते हैं अब मैं उमीद नहीं करता हूँ कि जादातर लोग 5 मिनिट में ही निपट लेंगे क्योंकि आप अभी शुरू कर रहे हैं लेकिन जब आप इस calculation से familiar हो जाएंगे तब मेरे हिसाब से आपको पूरी exercise के लिए 15 मिनिट से जादा नहीं लगने चाहिए अब अगर आप इस company में अपने पैसे लगाना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको इगलत फैसला नहीं लेना चाहेंगे तो मैं कहूंगा कि जो वक्त आपने invest किया है वो बिल्कुल सही investment है अगर आप spreadsheet या Excel sheet पर काम कर रहे हैं तो ये पूरी process बहुत तेजी से हो सकती है अगर आप एक ऐसी set बना ले जो आपके लिए calculation कर सकती है तो आपको annual report में से ये चार figures निकालनी है और चुटकी बजाते ही flow chart आपके सामने आ जाएगा ये बात ध्यान रखिए कि अगर set नहीं भी होता तो आपके वक्त का छोटा सा हिस्सा ही जाएगा ये वक्त इतना ही है जितना आपको चाय बनाने में लगता है Inside Investing London Stock Exchange पर trade होने वाली मेजर कमपनियों का एक detailed weekly analysis देती है और इसमें return on equity flow chart भी आता है ये analytical tool आपको उन बड़े issues पर focus करवाता है जो हर business की performance पर असर डालते है Gearing एक company fund कैसे raise कर रही है Asset turnover यानि ये अपनी asset से sales generate करने में कितनी काबिल है और profit margin sales को profit में बदलने की काबिलियत अगर आपको number से इतना ज़्यादा लगाव नहीं है तो भी खबरे सुनने से और पढ़ने से आपको बहुत अच्छे अच्छे valuable hint मिल सकते है जो company आप investment के लिए consider कर रहे हैं क्या उसमें कोई ऐसी indication है कि वो अपनी borrowing को बढ़ाना या घटाना चाहती है क्या कोई ऐसा suggestion है कि वो अपनी assets को ज़्यादा या कम utilize करने वाली है क्या कोई ऐसी indication है जिससे पता चलता है cost ज़्यादा अच्छे से या कम अच्छे से manage होने वाली है इस तरह की कोई भी information आपको ए company के trading potential की तस्वीर बनाने में मदद कर सकती है interest और dividend मत भूलिए profit बनाने की process के साथ जुड़े हुए measures को calculate करने के साथ साथ दो और issues ऐसे हैं जो investor के नजरिये से एक company के future पर असर डाल सकते हैं पहला उसकी आने वाले interest को चुका पाने की काबिलियत और दूसरा उसकी dividend की payments को maintain कर पाने की काबिलियत interest cover बताता है कि profit कितने गुणा interest payment को cover कर सकता है इसका formula है profit before interest payment divided by interest payable अगर एक company 10 million dollar का profit बना रही है और इसमें से 2 million dollar उसे interest में चुकाने पड़ रहे हैं तो interest cover होगा 5 इसका मतलब यह है कि company जितना profit बना रही है उसके इसाब से loan के उपर उसे जितना भी interest देना है वो उस interest का 5 गुणा चुका सकती है यह number जितना ज़्यादा होगा उतना ही बैतर है क्योंकि company future में आने वाले अपने interest की commitment को उतना ही अच्छे तरीके से चुका सकती है अगर interest cover दो या उससे ज़्यादा होता है तो ज़्यादा तर investor के लिए इतना काफी है अब बात करते हैं dividend की dividend cover बताता है कि profit कितने गुणा dividend को cover कर सकता है इसका formula है profit before dividend payments divided by dividend payable यह interest cover जैसा है अगर एक company 6 million dollar का profit बनाती है और वो 2 million dollars के dividend दे रही है तो dividend cover होगा 3 यह हमें बताती है कि company को जितना dividend देना है उससे 3 गुणा profit बना रही है यह number जितना ज़्यादा होगा उतना ही बैतर है क्योंकि यह number ज़्यादा होगा तो company future में आने वाले dividend payment भी दे पाएगी जैसा interest cover के साथ है वैसा ही dividend cover भी ज़्यादा तर investor के लिए दो या उससे ज़्यादा सही होते है आपको calculation की छूटी छूटी बातों के बारे में चिंता करनी की ज़रूवत नहीं है जैसे कि profit before interest payment याने कि interest की payment चुकाने से पहले वाला profit कहा मिलेगा आमतोर पर interest cover और dividend cover ज़्यादा तर investment websites के उपर दिया हुआ ही होता है Essential tips Objective याद रखिए हर company चाहती है कि वो एक healthy return on equity दे सके Process को समझे Return on equity देना एक तीन स्टेज वाली process है Gearing चेक कीजे उधार से return on equity बढ़ सकता है लेकिन साथ ही बढ़ा हुआ उधार Company को एक high interest commitment से expose कर सकता है इसमें interest और third party credit दोनों शामिल है Asset turnover चेक कीजे एक company अपने asset से जितना ज़्यादा sales generate करेगी Return on equity उतना ही ज़्यादा होगा Profit margin चेक कीजे एक company जितना ज़्यादा cost efficient होगी उसका return on equity उतना ही ज़्यादा होगा Return on equity flow chart बनाईए ये दिखाएगा कि एक company की gearing asset turnover और profit margin को combine करने पर return on equity कितना produce होगा और एक company कहां मसबूत है और कहां कमजोर यानि कि उसकी strength और weakness पहचानने के लिए भी इसका इस्तमाल किया जा सकता है Interest और dividend चेक कीजे Interest cover बताता है कि एक company अपनी interest payment चुकाने में कितनी सक्षम है वहीं दूसरी तरफ dividend cover बताता है कि एक company dividend की payment दे पाने के लिए कितनी सक्षम है Price is king जादा तर लोग shares में इसलिए invest नहीं करते हैं क्योंकि ये बहुत जादा पेचीदा लगता है लेकिन असल में किसी share को खरीदने और बेचने की principles बहुत ही सीधे होते हैं ये किसी और चीज की खरीद बेच से अलग नहीं होते है अगर आप second hand car के business में trade करना चाहते हैं तो ये business समझना बहुत आसान है आप एक कीमत पर गाड़ी खरीदेंगे और उससे जादा कीमत पर उसे बेचना चाहेंगे nuclear physics नहीं है ये खरीदने की stage के उपर ही तै हो जाता है कि आप ये सब करने के लिए काबिल है या नहीं और यहां आपको दो disciplines अपनाने चाहिए सबसे पहले आपको देख लेना चाहिए कि गाड़ी सही कंडिशन में है या नहीं दूसरा आपको ये तै कर लेना है कि आपकी गाड़ी की सही कीमत दे रहे हैं या नहीं अगर आप इन दोरों में से किसी भी काम में फेल होते हैं तो आप नुकसान उठा सकते हैं किसी कंपनी के शेर खरीदते हुए भी ऐसा ही होता है आपको देखना होता है कि बिजनेस सही कंडिशन में है यनि कि ये सही तरीके से मैनेज किया जा रहा है और आपको ये देखना होता है कि जिस कीमत पर आप शेर को खरीद रहे हैं वो कीमत सही हो पिछले चैप्टर में हमने management के issue पर focus किया था इस चैप्टर में हम अपना सारा ध्यान price के मुद्दे पर लगाएंगे ये एक लंबा चैप्टर है इस किताब का सबसे लंबा चैप्टर है लेकिन मैं इसके लिए माफी नहीं मांगने माला हूं जादा तर लोगों के लिए शेर्स ही वो चीज होते हैं जो अपने personal wealth को बहुत शांदार तरीके से ग्रोग करने की opportunity देते हैं और इस तरह की investing के तरीके को खास ध्यान देनी की ज़रूरत है आगे बढ़ने से पहले हमें एक चीज नोट कर लेनी चाहिए इक कमपनियों को मोटे मोटे थोर पर दो कैटेगरीज में बाटा जा सकता है प्राइवेट कमपनिया और पबलिक कमपनिया इन दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि प्राइवेट कमपनियों का मालिकाना हग प्राइवेट होता है और पबलिक कमपनियों का पबलिक जिसे प्रा पूटे फैमिली बिजनेस में कुछ शेर हैं और आप उन्हें बेचना चाहते हैं तो आपकी सामने एक परिशानी खड़ी हो जाएगी. वो क्या? आपको देखना पड़ेगा कि कोई इने खरीदने के लिए तयार है या नहीं. साथ ही क्योंकि ये स्टॉक एक्शेंजेस के कर शुरू करें और उसके बाद जैसे जैसे वो बढ़ें और उन्हें अपने असेट्स को फण करने के लिए फैनांस की जरूरत पड़ें वो पबलिक कंपनियों में बदल जाएं. एक IPO यानिकी इनीशल पबलिक आफरिंग वो प्रोसेस होती है जो एक कंपनी के शेर्स को ए और उन्हें बेज सकते हैं. यह एक शेर का मार्केट प्राइस तैय कर देता है यहने कि प्राइविटली नेगोसियेशन करने की जरूरत नहीं है. जब कोई भी इनसान स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने की बात कर रहा होता है तो इसका मतलब लगभग यही होता है कि यह एक रिकनाइस किये गए स्टॉक एक्शेंजेस पर जो कमपनियां लिस्ट की हुई है उनके शेर्स को खरीदना और बेचना और इस चाप्टर का फोकस यही है. पहला चैलेंज फैसला किसको लेना चाहिए? जब शेर्स में इन्वेस्ट करने की बात होती है तो एक ऐसा म मुद्दा है जिसे शुरुआत में ही अड्रेस कर लेना चाहिए. यह यकीनन ही इतना जरूरी मुद्दा है कि आगे बढ़ने से पहले इसको अड्रेस करने की जरूरत है. इन्वेस्टमेंट का फैसला किसको लेना चाहिए? आप शेर्स या तो खुद खरीद सकते हैं या फ रहा सकते हैं. दूसरे उप्शन को चुनने का मतलब है कि आप अपना पैसा एक फंड के अंदर डालेंगे जो कोई और मैनेज कर रहा होगा. जहां पर आप जैसे ही बहुत सारे लोग पैसे डाल रहे होंगे और उनके लिए कोई और फैसले ले रहे होंगे. इस तरीके को इ पीन फायदे अकसर गिनाये जाते हैं. एक्सपर्टीज, डायवर्सिफिकेशन और एकनॉमिक्स ओफ स्केल, यनि कि जब फायदा होगा तो सबका होगा. एक मैनेश्ट फंड के सेल्स में आम तोर पर ये बात कही जाती है कि आप ये बात जानकर बिल्कुल रिलाक्स हो होता है. सबसे आखिर में फंड के साइस की वज़ा से ट्रांजेक्शन कॉस्ट बहुत जादा कम हो जाएगे. अब इसके डिसाडवांटेज देखते हैं. ये भी तीन है. ओवर डायवर्सिफिकेशन, पफॉर्मन्स और फीज. सबसे पहले ओवर डायवर्सिफिकेशन के सा करते हैं. आप अपनी इन्वेस्टमेंट को जितना जादा डायवर्सिफाय करेंगे, आपकी परफॉर्मन्स उतनी ही जादा एवरेज हो जाएगी. प्रोफेशनल फंड मैनेजर एक बात बोलते हैं कि वो ऐसी इन्वेस्टमेंट की ऑपोचुनिटीज देख सकते हैं जो आ बहुत ओवर्वर्म करने वाले हैं. लेकिन इतने सालों में फंड की परफॉर्मन्स को लेकर बहुत सारी स्टेडीज की गई हैं. अकैडेमिक भी रही है और प्रोफेशनल भी. इन सब ने लगभग ही कंक्लूजन दिया हैं. जादा तर फंड उस मार्केट को बीट करने में फेल हो जाते हैं जिसमें वो इन्वेस्ट कर रहे होते हैं. असल में ये उससे भी जादा खराब है. जादा तर फंड मार्केट से कम परफॉर्म करते हैं. इसका मतलब है कि अगर किसी मार्केट में 10% रिटन मिलता है, जादा तर फंड 10% से कम का रिटन देंगे. अक्सर ये स्टेटेस्टिक इससे कहीं ज्यादा होगा ये स्टेडीज उन फंड्स को नहीं लेती है जो बॉंड हो गया है या किसी दूसरे फंड द्वारा अब्जॉब कर लिए गया तो असल में हम 90 परसेंट या उससे ज्यादा की बात कर रहे हैं जो की एक डराने वाला स्टेटेस्ट अगर मुझे बताया जाए कि अगर मैं किसी फंड मैनेजर के पास अपना पैसा रखता हूं तो 10% से भी कम चांस है कि वो आवरेज रिटर्न भी हासिल कर पाएगा तो चांसे हैं कि मैं इससे खुश नहीं होगा ऐसा इसलिए है जो जादूई कहानियां आप सुन रहे हैं उ सबसे जादा बताया जाता है वो हैं फीज जब आप एक फंड मैनेजर के पास अपना पैसा रखते हैं तो उसके ऊपर कुछ चार्ज लगते हैं और ये चार्ज आपके रेट आफ रिटर्न को नुकसान पहुचा सकते हैं अक्सर ऐसा होगा जब आप फैनेंशल फीज भी है जो फंड मैनेजर चार्ज करता है उसके ऊपर ट्राइंजक्शन फीज भी है यानि कि हर बार जब एक फंड कुछ खरीदता या बेचता है तो उसके ऊपर उसको आपको फीज देनी होती है और एक फंड जितना एक्टिवली ट्रेडिंग कर रहा होगा ये फीज उतनी ही ज्यादा हो जाएगी उसके बाद जनरल एड्मिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है वो भी देनी होती है फिर आखरी में अपना पैसा वापस लेने के लिए उसके उपर एक्जिट चार्ज भी लग सकता है इन फीज से पढ़ने वाले असर को अंडर एस्टिमेट मत कीजिए मान दीजे कि आपने एक शेर पोर्टफोलियो में एक लाग डॉलर इन्वेस्ट किये है और ये 7% हर साल के हिसाब से ग्रो कर रहा है आपको इन्वेस्ट्मेंट के बारे में समझ है और आप कंपांडिंग के प्रिंसिपल को अच्छे तरीके से समझते हैं इसलिए आप सारे प्रॉफिट को दुबारा से इन्वेस्ट करने का फैसला लेते हैं अगर आप एक फंड मैनेजर के दौरा इन्वेस्ट करने का चुनाव करते हैं तो हम ये मान कर चलते हैं कि आपकी फंड वैल्यू के उपर 2% का एन्यूल चार्ज लग रहा होगा अब हम देखते हैं कि अगर आपने डिरेक्ली इन्वेस्ट किया होता तो आपका पॉर्टफोलियो एक लाग चालीस हजार दो सो पच्पन डॉलर का होता और अगर आपने फंड मैनेजर के जरीए किया होता तो एक लाग 26,789 डॉलर दस साल के बाद आपने इन्वेस्ट किया होता तो पॉर्टफ अब समझते हैं कि इसका असर क्या होगा? अगर आपने अपना पैसा खुद इन्वेस्ट किया होता तो 5 साल के बाद आपने एक लाग की इन्वेस्मेंट पर 40,000 का प्रॉफिट बनाया होता असल में इससे थोड़ा कम होता क्योंकि आपको भी शेर्स खरीदते हैं बेशते वक्त प्रेडिंग की फीज चुका नहीं होती हैं लेकिन उसके बाद भी जो अमाउंट निकल के आता हैं वो बहुत जादा कम नहीं होता है लेकिन अगर आपने फंड मैनेजर की सर्विस ली होती तो आपने 27,000 डॉलर कम का प्रॉफिट बनाया होता आप जितने लंबे वक्त के लिए अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे फीज का असर उतना ही ज्यादा ड्रमाटिक होगा अगर आपने खुद इन्वेस्ट करने की जगह एक फंड मैनेजर की सर्विस ली होती तो ये फर्क 3,45,000 जितना होता अपना पैसा किसी और को मैनेज करने देने के लिए ये पैसा बहुत ज़ादा है जब आप एक फंड मैनेजर की सर्विस लेते हैं तो आपके खिलाफ दो ताकतें काम कर रही होती हैं फीज और कमपाउंडिंग अगर आपने पैसा खुद इन्वेस किया होता तो आप एक लाग डॉलर के फंड के साथ शुरू कर रहे होते अगर आपने फंड मैनेजर वाला रास्ता चुना होता तो पूरे फंड की 2% वैल्यू आपकी कॉस्ट होती इसका मतलब है कि भले ही आप एक लाग दे रहे होते लेकिन सिर्फ 98,000 ही इन्वेस कर रहे होते आपने अभी तक इन्वेस्टमेंट शुरू भी नहीं की है और आपके 2000 डॉलर कम हो गए इनिशल चार्ज के रूप में फंड वैल्यू का 5% या उससे ज्यादा अभी तक सुना नहीं गया है तो अगर ऐसा होता है तो साफधान रही है हम ये मान के चल रहे हैं कि ग्रोथ रेट 7% का है तो अगर आप पैसे सीधे सीधे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पहले साल के अंत में आपका फंड एक लाख साथ हजार का हो जाएगा और इसी फंड को आप अगले साल आगे ले कर जाएंगे वहीं दूसरी तरफ एक फंड मैनेजर के साथ आपका इनिशल इन्वेस्टमेंट 98,000 का है और वो भी 7% सही ग्रोग करेगा और आपके पास साल के अंत में 1,4,860 होंगे इस बात का ध्यान रखिए कि फंड चार्ज एक साल के उपर लगाते हैं यनि कि इस बार 2% 1,4,860 पर लगेगा यनि कि 2,097 डॉलर्स ये पैसा फीज के तोर पर निकल जाएगा और आपके पास दूसरा साल शुरू करने के लिए 1,2,763 डॉलर्स ही होंगे साफ तोर पर फीज आपके फंड को थोड़ा थोड़ा खत्म कर रहे हैं लेकिन ये उससे भी कहीं ज़्यादा भायनक है जब हर साल आपके फंड की वैल्यू कम होती है तो वो आपके एन्यूल प्रॉफिट को भी कम कर देते हैं जो आप इस फंड के उपर कमाने वाले थे और इसके वज़े से कंपाउंडिंग का फायदा बहुत हलका हो जाता है इसके लिए कुछ लोग कह सकते हैं कि एक इंडिपेंडेंड इंवेस्टर फंड मैनेजर जितने रिटर्न हासिल ना कर पाए और इसलिए आप पैसे दे रहे हैं जब हम ये बात जानते हैं कि फीज के बाद ज़्यादा तर फंड मार्केट के मुकाबले में अंडर परफॉर्म करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि इस आर्ग्यूमेंट के उपर ज़्यादा वक्त लगाना चाहिए असल में अगर आप इंटरनेट कुछ हानेंगे तो आप ऐसी बहुत सारी स्टेडीज देख पाएंगे जिसमें फीज और पफॉर्मेंस के बीच में कोई भी कोरिलेशन नहीं है मेरे इसाब से इसमें कोई दोराय नहीं है कि अगर आप सचमुष में स्टॉक मार्केट में अपना पैसा ग्रो करना चाहते हैं तो आपको खुद ही इंवेस्ट करना होगा सिर्फ कंट्रोल लेने से ही आपने अपने रिटर्न के पोटेंशल को बढ़ा लिया है क्योंकि आप फीज नहीं दे रहे हैं आप इस डिसिप्लिन से ज़ादा से ज़ादा फायदा भी उठा सकते हैं अगर आप 6R की अप्रोच फॉलो करते हैं तो यह आपके फायदे को मैक्सिमाइज करेगी और नुकसान को मिनिमाइज स्टेज वन रेकगनाइज पिछले चैप्टर में हमने असेस किया था कि एक कंपनी कितने अच्छे तरीके से मैनेज हो पा रहे हैं लेकिन सिखसार अप्रोच के हिसाब से जब आप किसी potential investment opportunity को पहचानने की कोशिश कर रहे होते हैं तब कंपनी को assess करना पहला स्टेज नहीं होगा कंपनी को assess करने से पहले आपको कंपनी ढूननी पड़ेगी तो पहली स्टेज है आप opportunity को पहचान पा रहे हैं यने की आपको एक ऐसी कंपनी ढूननी है जिसमें potential हो जब हम savings account और bonds को देख रहे थे तो सिखसार अप्रोच की पहली स्टेज बहुत सीधी सीधी थे आपको सिर्फ एक ऐसा account या bond ढूनना था जो आपके investment की ज़रूरत के हिसाब से हो और उसके बाद आप दूसरी स्टेज पर जा सकते थे और rate of return को examine कर सकते थे शेर्स के साथ deal करते हुए एक fundamental मुद्दा आता है या आपको नहीं पता होता rate of return क्या होने वाला है इसलिए किसी भी शेर को access करते हुए potential rate of return पता करना सबसे ज़्यादा पेचीदा होता है इसलिए potential rate of return पर घंटों बिताने से पहले आपको शुरू में ही कोई ऐसा तरीका चाहिए जो शेर्स को अच्छे से examine कर ले अजारों कमपनियां investor के पैसों के लिए आपस में लड़ रहे है तो यहाँ ज़रूरत है कि इतने बड़े selection में से कमपनियों को इतना चाट लिया जाए कि वो आधे दरजन के आज़ पास आ जाए और recognize stage में यही challenge है एक एक करके कमपनियों को देखने से पहले बहतर होगा कि शुरूआत में ही थोड़ी सी feel develop कर ली जाए कि shares के overall price में क्या हो रहा है इसके लिए हमें financial indices को समझना पड़ेगा एक financial index आपको यह नहीं बताता कि एक कमपनियों के share में क्या हो रहा है बलकि यह एक कमपनियों के collection में होने वाले उतार चड़ाव के बारे में बताता है इन में से सबसे famous index है Dow Jones Industrial Average इसे आम तोर पर Dow Jones भी कहा जाता है यह अमेरिका की 30 सबसे ज़ादा बड़ी public कमपनियों के share price की movement को दिखाता है इसके साथ ही है Standard & Poor's का S&P 500 यह अमेरिका में trade होने वाले सबसे popular 500 कमपनियों के share price को track करता है दूसरे indices है FTAC 100 यह London Stock Exchange की 100 सबसे बड़ी कमपनियों को track करता है फिर है DAX यह Frankfurt Stock Exchange की 30 major कमपनियों को track करता है निकी रेप्रेजन्ट करता है Tokyo Stock Exchange की top 225 companies को हैंग सेंग होंग कॉंग Stock Exchange पर track होने वाले 50 सबसे बड़ी companies को track करता है यह सिर्फ इतना ही नहीं है आपको दुनिया भर के indices मिल जाएंगे जो दुनिया की major stock exchange पर quote हो रहे होंगे तो एक index हमें क्या बताता है एक index की जो numerical value होती है उससे हमें कोई मतलब नहीं है जब DAO Jones सबसे पहले 1896 में setup किया गया था तब उसमें सिर्फ 12 कमपनिया थी और DAO Jones 41 points पर था अब एक typical shareholder है उन्हें इस बात में कोई दिल्चस्पी नहीं है कि 1896 में अमेरिका के share price के साथ क्या हुआ था उनके लिए इससे कहीं ज़्यादा relevant होगा ये पता करना कि हाल ही में क्या हुआ है और उस हिसाब से DAO Jones का movement count होता है मान लीजे कि एक साल पहले एक index 1000 points पर था और अब 1050 points पर हैं तो ये 5 टका बढ़ गया है इससे हमें पता चलता है कि उस index में जितनी भी कमपनिया है यानि कि जितनी भी कमपनियों को मिला कर वो index बना है वो पिछले 12 मेने में 5% की average से बढ़े हैं अगर एक index 1100 points पर बढ़ जाता है तो shares की कीमत 10 टका बढ़ी होगी ये बात नोट करनी चाहिए कि जादा तर stock market के index आपको सिर्फ ये बताते हैं कि share price के साथ क्या होता है ये index ये नहीं बताते कि dividend के साथ क्या हो रहा है तो अगर एक index एक साल के दौरान 10% बढ़ा है तो हाला कि shares के price इतने percent से बढ़े है लेकिन dividend जोडने के बाद return to shareholder बहुत जादा हो सकता है एक major index को represent करने वाली कंपनिया किसी भी stock exchanges पर trade होने वाले total shares का एक बहुत बढ़ा हिस्सा होती है इन index में बदलाव को economy में investor के confidence का indicator माना जाता है यनि कि एक index में उतार चड़ाव से पता चलता है कि एक investor को एक economy के अंदर कितना confidence है एक index जब उपर जा रहा होता है तो वो share price के उपर चड़ने को दिखा रहा होता है मुझे बता रहा होता है कि investor के confidence में increase हो गया है वही दूसरी और एक index का नीचे जाता हुआ trade बताता है कि share की कीमते नीचे की दरफ जा रहा है और investors का confidence कम होता जा रहा है एक index को देखने से आपको market के mood के बारे में idea लग सकता है अब जब हम ये जान चुके हैं कि share price के साथ generally क्या हो रहा है तो हम individual company की तरफ अपना ध्यान लेकर जा सकते हैं ये uncommon नहीं है कि आप investors को सीधे figures में छलांग लगाती हो देखें ये एक बड़ी गलती है जब एक company को potential investment के लिए consider करना होता है तो सबसे पहला मुद्दा address करना होता है कि ये company किस तरह की service या product offer कर रही है तो एक कदम पीछे हट कर business को देखिए क्योंकि company जो product या service offer कर रही होगी उसी से sales generate होगी और बिना sales के कोई profit नहीं होने वाला है investing की दुनिया में बात अकसर कही जाती है किसी ऐसी चीज में invest मत करो जो आपको समझ नहीं आती ये एक simple rule है कि अगर आपको नहीं समझ आता कि company पैसे कैसे बनाती है तो इसमें अपना पैसा मत डालिये तो आप business के बारे में कैसा मैसूस करते है क्या आपको लगता है इसमें long term future है ये business किस तरह की market में trade कर रहा है बढ़ती हुई market में या सिमटती हुई क्या कोई competition है क्या future में competition बढ़ सकता है अगर आपको एक business idea पसंद आए तब ही आपको number देखने चाहिए जब बात आती है numbers की तो share का price तो किसी भी national press की website पर और बहुत सारी दूसरी website पर आपको चुटकियों में मिल जाएगा बहुत दुख भरी बात है कि बहुत सारे लोग shares में invest करना इसलिए avoid करते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी figures होती है चाहे ये rose का share price हो या फिर annual result सारी चीज़े figures ही है और ये हर एक जगह होती है जादतर लोगों के लिए ये comfortable नहीं होता लेकिन इसकी वज़ा से खुद को पीछे मत कीजिए जब एक share की performance को assess करने की बात होती है तो ये figures ही आपकी मदद करने के लिए है आपके काम में अडंगा डालने के लिए नहीं एक quick challenge लेते हैं आपको क्या लगता है कि जब एक company अपना annual result announce करती है तो एक shareholder सबसे पहले कौन सी figure देखना चाहता है जादातर लोग सोच रहे होंगे कि सब कुछ सिर्फ profit के बारे में अगर हर साल profit बढ़ रहा है तो shareholders खुश होंगे हैसा बिल्कुल भी नहीं है एक अच्छी तरह से informed हुआ investor इस बात की परवा नहीं करता कि company एक मिलियन डॉलर का profit बना रही है या 10 मिलियन का या फिर 100 मिलियन का एक investor को इस बात की चिंता करनी चाहिए ये company उसके लिए सिर्फ उसके लिए कितना पैसा बना रही है ये दोनों बाते सेम नहीं है company ने अभी तक कितना total profit बनाया है इस बात के उपर focus करने की जगा shareholders के लिए जादा काम की figure होती है earning per share यानी EPS share price को समझने के लिए और उसके behavior को समझने के लिए ये बहुत जरूरी चीज़ है एक काम करते हैं हम देखते हैं EPS कैसे निकाला जाता है और उसके बाद हम देख सकते हैं कि ये इतनी जरूरी figure क्यों है इसका formula है net income divided by number of shares earning per share की calculation net income से शुरू होती है जिसे कभी-कभी profit after tax भी कहा जाता है ये वो profit है जो business को चलाने की रोज मर्रा की सारी cost देने के बाद और tax देने के बाद हासिल होआ होता है उसके बाद ये figure company के shares के number से divide की जाती है अगर एक company 10 million dollar की net income मना रही है और उसने 5 million share इसु कर रखे है तो earning per share की calculation कुछ ऐसी होगी हम 10 million की net income को 5 million share से divide करेंगे तो हमारे पास EPS आएगा 2 dollar इसका मतलब है कि हर एक share जो आप own करते हैं उसके उपर company ने आपको 2 dollar का profit दिया है company ने पिछले 12 मेने में 10 million dollar का profit बनाया है ये जानने की जगह EPS जानना ज़ादा ज़रूरी है शेर होल्डर इस profit का क्या कर सकते हैं उनके पास दो option है या तो वो इसे dividend के रूप में निकाल सकते हैं या फिर इस business में दोबारा से invest कर सकते हैं और आने वाले सालों में ज़ादा profit कमाने की उम्मीद रख सकते हैं ये savings account जैसा ही है जब आपके पास interest आता था तब भी आपके पास दो choice होती थी या तो आप interest निकाल सकते हैं या फिर interest को account में ही रहने दे सकते हैं ताकि आप अगले साल उसके उपर ज़ादा interest कमा सके एक point को note करना बहुत ज़रूरी है कि earning पर share आपको बताता है कमपनी ने dividend देने से पहले हर share पर कितना profit बनाया है अब आता है एक ज़रूरी सवाल earning पर share profit से ज़ादा ज़रूरी क्यों है असल में दिक्कत ये है कि जब एक company declare करती है कि उसका profit बढ़ गया है तो ज़रूरी नहीं है कि share holders की condition भी बहतर है क्योंकि हो सकता है कि company ने ज़ादा share issue करे हुए हो मान लीजे company को अपनी future growth finance करने के लिए ज़ादा पैसे raise करने की ज़रूरत हो गई तो ये करने के लिए उसको और ज़ादा share issue करने पड़ गए उसने इतने share issue किये कि share का number डबल हो गया अगर उसका profit 50% ज़ादा बढ़ता है तो share holders के लिए ये बहतर नहीं होगा बलकि बत्तर होगा क्योंकि उनकी earning पर share कम हो गई होगी हम ये बात पहले ही देख चुके हैं कि जब आप एक company में share खरीदते हैं तो आप उसके future profit का एक हिस्सा खरीद रहे होते हैं अब हम इसे थोड़ा और बारीकी से देख सकते हैं आप असल में उसे specific share के साथ जुड़े हुए future profit को खरीद रहे हैं दूसरे शब्दों में earning पर share share की कीमत को drive करता है अगर आप future में जादा earning पर share की उमीद कर रहे हैं तो आप इस वक्त उन share के लिए जादा कीमत चुकाने के लिए तयार होंगे अगर आपको लग रहा है कि future में earning पर share कम होगी तो आप उस share के लिए कम कीमत चुकाना चाहा रहे होंगे जब share की कीमते move करती हैं तो ये suggest करती हैं कि earning पर share के future के साथ जुड़ी हुई उमीदे बदल रही हैं यहां से एक सवाल उटता है share की कीमत कौन तै करता हैं? ये तै की जाती हैं उस दिन की supply और demand से अगर बहुत सारे लोग एक company के share को खरीदना चाहते हैं और बहुत कम लोग उसके share को बेचना चाहते हैं तो उस share की कीमत बढ़ेगी ता कि उसे market में बेचने वालों को लुभाया जा सके तो ही दूसरी तरफ अगर बहुत सारे लोग share को बेचना चाहते हैं और शेर खरीदने वाले लोग कम हैं तो उस शेर की कीमत गिरने लगेगी ताकि खरीदारों को लुभाया जा सके यही वो स्टेज है जहाँ पर शेर की डीलिंग के प्रिंसिपल और ज़ादा इन्वाल हो जाते हैं मैं जो बोलता जा रहा हूँ उसके उपर बहुत अच्छे से ध्यान दीजेगा यह शेर में इन्वेस्ट करने की सक्सेस के लिए बेहत जरूरी है शेर की कीमते इस बात से उपर नीचे नहीं होते हैं कि कमपनी फ्यूचर में कैसा परफॉर्म करने वाली है शेर की कीमत इस बात से उपर नीचे होती है कि लोगों को क्या लगता है कमपनी फ्यूचर में कैसा करेगी यह दोनों बाते सेम नहीं है अगर इन्वेस्टर्स को लगता है कि कमपनी फ्यूचर में बहुत सारे पैसे बनाएगी तो शेर का प्राइस बढ़ जाएगा अगर उनको लगता है कि यह फ्यूचर में खराब परफॉर्म करने वाली है तो शेर का प्राइस नीचे चला जाएगा इस बात से फर्क नहीं पढ़ता कि वो सही होंगे या नहीं इस डिसकेशन से एक बात नोट की जानी शाएगे कि इन्वेस्टर्स गलत हो सकते हैं और अकसर गलत होते ही हैं ये बात एक प्राब्लिम की तरह लग सकती हैं लेकिन ये एक उपोचिनिटी भी सामने लाकर रखती हैं अगर इन्वेस्टर एक कंपणी के पोटेंशिल को नोटिस नहीं कर पा रहे हैं और आप कर पा रहे हैं तो उस शेर को खरीदना आप के लिए बहुत फायदेमंद हो सकता हैं क्योंकि दूसरे investors आखरिकार उस company के profit potential को पहचान ही लेंगे और share की कीमत को उपर ले जाएंगे इस principle को exploit करके बेश शुमार दौलत बनाई जा सकती हैं लेकिन नुकसान भी हो सकता हैं अब वक्त आ गया है थोड़े और जारिगन का अब क्योंकि share के price expectation से चलते हैं तो share चुन investor उन company की तलाश में होते हैं जो अभी तक उतनी ठीक हालत में नहीं है लेकिन उन्हें विश्वास होता है कि यह जल्द ही recover हो जाएगी उनका विश्वास होता है कि market अभी इन company के potential को पहचान नहीं पा रही है growth investor इसके उल्टे होते हैं वो उन company को देख रहे होते हैं जो पह इनों मेंसे जो भी अप्रोच आप सुनते हो उससे इस बात पर सीधा सीधा असर पड़ेगा कि आपको कौन सी company या attractive लगती हैं अला कि अगर आपको इन दोनों अप्रोच का भी कोई combination तयार करना हो तो कोई रोकने वाला नहीं है एक share price कैसा perform कर रहा है उसके बारे में अच् एक company का नाम है Lisa Van उसका price है 19.72$ उसमें से 0.32$ प्लस हुए है उसका high 19.94 है उसका low 13.83, yield 2.9%, P by E ratio 18.9 और इस data में 52 weeks का भी हाथ है यानि एक साल Normally जो पहले figure लोगों को नजर आती है वो होता है share का price अगर आपने पहले से इस company के shares ले रखे हैं तो ये ठीक है क्योंकि जाहिर सी बात है आप जानना चाहेंगे आपकी investment उपर जा रही है या नीचे वही दूसरी तरफ अगर आप ये फैसला लेने की कोशिश कर रहे हैं कि ये share खरीदने है या नहीं तो ये share price आपको कुछ नहीं बताता अगर आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जो shares के अंदर घुसा हुआ है तो उससे पूछे कि वो सबसे पहले कौन सी figure देखता है अगर वो कहता है कि वो share की price देखता है तो जाहिर सी बात है कि उसे नहीं पता वो किस बारे में बात कर रहा है और मैं साबित कर दूँगा इस example में हम Lisa van को देख रहे हैं और इसका share price है 19.72 डॉलर्स मान लीजे कि आप एक और company के बारे में सुनते हैं जिसका नाम है हीरम ओटर जिसका share price है 138.04 डॉलर्स तो क्या इसका मतलब ये है कि हीरम ओटर से Lisa van साथ गुना जादा successful है बिल्कुल भी ने लेकिन यहां से एक सवाल उड़ता है कि इसके share price की कीमत साथ गुना जादा क्यों है share की कीमत तै करने में एक जरूरी चीज होती है कि company ने कितने shares इशु किये हुए है मुझे अक्सर पूछा जाता है कि company को कितने share इशु करने है ये company कैसे decide करती है मान लीजे एक company को अपनी assets finance करने के लिए 100 million dollar raise करने की जरूरत है ये पैसा raise करने के लिए बहुत सारे तरीके है company एक dollar के 100 million share इशु कर सकती है 2 dollar के 50 million, 10 dollar के 10 million और ऐसे ही कोई option चुन सकती है share कितने हैं इस बात से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता फर्क पड़ता है इस बात से कि company कितना पैसा raise करना चाहती है एक condition ये हो सकती है कि share जितने कम होंगे उनकी कीमत उतनी ही जादा होगी और उसके हिसाब से potential investor भी उतने ही कम होंगे अगर ये company सिर्फ दो share issue करती है तो उसे ऐसे कोई ढूढने पड़ेंगे जो कम से कम 50 million dollar invest करने के लिए तयार हो वही दूसरी तरफ अगर company 10 dollars के 10 million shares issue करने का फैसला लेती है तो वो एक बहुत बड़ी audience को अपील कर सकती है इसका नतीजा ये निकलता है कि बहुत सारी companyya मानती है कि investors share के price को कुछ limits में ही trade होता हुआ देखना चाहेंगे यानि कि एक limit से उपर नहीं एक limit से नीचे नहीं इन दोनों limit से मिलकर बनती है tradable range अगर एक share की कीमत बहुत जादा कम है तो investor सोच सकते हैं कि ये share बहुत सस्ता है और company future की संभावनाएं उतनी अच्छी नहीं है वहीं दूसरी तरफ अगर एक share की कीमत बहुत ही जादा होगी तो investor उसको महंगा मान सकते हैं और ये भी मान सकते हैं कि एक अच्छी value represent नहीं करता असल में company जिसकी share की कीमत एक डॉलर है उसमें उतनी ही ट्रेडिंग की संभावना होती है जितनी 500 डॉलर के share वाली company की होती है यहां बात सिर्फ नजर ये की है एक share कम कीमत वाला share है और एक share जादा कीमत वाला ये बाते तैय करने के लिए कोई भी formal definition नहीं है तो कम या ज्यादा company के हिसाब से depend करता है लेकिन एक company अपने share के price को manage कैसे करती है दो markets हैं जहां share trade हो सकता है primary market, secondary market primary market बिल्कुल नए shares के issues से related और secondary market, second hand shares की trading से है मान लिजए company पहली बार stock exchanges पर अपने share को offer कर रहे है और आप कुछ share सब्सक्राइब करने का फैसला कर लेते है company को आपके पैसे मिल जाते हैं और आपको company के share यहां आपने primary market में trade किया है कुछ वक्त गुजरता है और अब आप अपने shares को बेचना चाहते हैं लेकिन आप इन shares को किसे बेचेंगे आप company के पास वापस जाकर अपने पैसे तो नहीं मांग सकते क्योंकि वो पैसे तो assets के अंदर लग चुके हैं अगर आपको अपनी investment को liquid करना है तो आपके पास दूसरे investors को अपने share को बेचने का अलावा दूसरा कोई option नहीं है अब आप कदम रखने वाले हैं secondary market में जब primary market में share release हो रहा होता है तो company या price को control कर सकती है क्योंकि उनके उपर ही है वो कितने share इसू करना चाहती है लेकिन जब share secondary market में trade हो रहा होता है तब वो share की कीमत को कैसे control कर सकती है इसके लिए उनके पास कुछ tricks होती है अगर किसी company को लगता है कि उसके share की कीमत बहुत ज़ादा ही कम हो गई है तो वो share consolidation नाम की एक process से गुजर सकती है इस process में होता ये है कि जो मौजूदा shareholders होते हैं उनकी share holding को कम shares के साथ बदल दिया जाता है डरिये मत समझाते हैं मान लीजे कि एक company one for two का consolidation करने का फैसला लेती है तो इसका मतलब है कि वो हर दो shares के बदले एक नया share इशू करेगी इससे नतीजा ये निकलेगा कि share की कीमत दुग नी हो जाएगी और अगर आप एक share holder हैं तो यह आपको एक अच्छी खबर लग सकती है लेकिन इस बात का ध्यान रहें कि अब आपके पास पहले के मुकाबले में आधे shares हैं तो आप भैतर position में नहीं है company अपने share की कीमत को इस level तक ले आई हैं जो investor की नजरों में attractive हो वही दूसरी और अगर किसी share का price बहुत ज़्यादा लगता है तो हो सकता है कि investors share खरीदना ना चाहते हो खास तोर पर private investors इस situation में company share split कर सकते हैं ये share consolidation का बिल्कुल उल्टा होता है इसमें company मौजूद share holding में ज़्यादा share लेकर आती है two for one split में एक company अपने मौजूदा share holder के shares को दुगना कर देती है share की कीमत आदी हो जाती है लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि हर share holder के पास अब दुगने share है ये मामला खराब नहीं हुआ लेकिन company अपने share की कीमत को उस level तक ले आई है जहापर उसका share attractive लग सके financial खबरों में आपको रोजाना ऐसी खबरे सुनने को मिलेंगी कि company अपने share को split या consolidate कर रहे हैं ताकि उनका share एक ज़्यादा attractive zone के अंदर जा सके share splits और share consolidation design तो इसलिए की गई है कि वो share की dealing में बढ़ावा दे सके लेकिन ये किसी company की perceived value पर फुड़ा बहुत असर डाल सकती हैं investors हमेशा ही future की trading performance को लेकर कुछ न कुछ clue ढूँड रहे होते हैं तो जब एक company split या consolidation announce करती हैं तो investors पता लगाने की कोशिश करेंगे कि company ने ये क्यों किया share का split होना share price के उपर कभी-कभी एक positive असर डालता है क्योंकि investor इस tactic को इस तरह से देख सकते हैं कि future में बहुत strong profit की growth होने वाली हैं और इसलिए share को split करने की जरूवत है वही share consolidation इसका ultra असर लेकर आ सकता है investors मान सकते हैं कि company declare कर रहे हैं ये अपने share को ज़्यादा उपर के price तक नहीं लेकर जा सकते हैं इसलिए उन्हें share consolidation की जरूवत है ये सब कुछ investors के नजरिये पर आधारित है और investor गलत हो सकते हैं लेकिन हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि इस तरह का move share की performance पर असर डाल सकता है तो हमने Lisa Wann के share price को हिरेम ओटर के price से compare करके क्या सीखा कि हो सकता है हिरेम ओटर के पास कम share हो लेकिन हम इसके बारे में भी बहुत अच्छी तरह से certain नहीं है तो हमें कुछ भी पता नहीं चला ये इस बात का सबूत है कि company के share price को compare करना वक्त की बरबादी है एक और चीज है जो financial press हमें अकसर बताती है और वो ये कि पिछले 24 घंटे के trading period में एक share के price में कितना बदलाव आया है Lisa Wann के case में ये share 32 cents से बढ़ा है हम ये उमीद रखते हैं कि वक्त के साथ जैसे जैसे company grow करती है वैसे वैसे उसके share की कीमत भी उपर जाती है लेकिन day-to-day basis बेचने के लिए जो share market में आये होंगे वो बहुत कमी खरीदारों की demand से मेल खाते होंगे इसलिए रोजाना share की कीमत में उतार चड़ाव होता है अम इन fluctuations को बहुत जादा dramatic होने की उमीद नहीं रखते लेकिन ऐसा सिर्फ तब है जब एक investor के sentiment में कोई बड़ा shift ना आ गया हो और ये share के साथ deal करते हुए long term सोचने वाले नजरिये को reinforce करता है share के price में रोज मर्रा की जो movement है वो interest की तो है लेकिन कुछ महिनों की movement एक बहतर indicator दे सकती है कि future performance में जो बदलाव होने वाले है उनके लिए क्या expectations है इसमें मदद करने के लिए एक common practice की जाती है कि 52 week low और 52 week high report किया जाता है इससे हमें पता चलता है कि 52 week के period में एक share कितना नीचे गया और कितना उपर Lisa Van की case में ये 19.94 डॉलर्स तक high गया है और 13.83 तक low लेकिन ये हमारी मदद कैसे करता है इन figures को देखते हुए एक general rule लगाया जाता है जो कि कुछ ऐसा है अगर एक company अपने 52 week high के आसपास है और उसके साथ की company अपने 52 week high के पास भी नहीं है तो ये कहा जा सकता है कि company को लेकर expectations बहतर हुई है वही दूसरी तरफ अगर एक company अपने 52 week low के आसपास है और उसके साथ की company या इसके आसपास भी नहीं है तो कहा जा सकता है कि company के लिए expectations अच्छी नहीं है Lisa Van का share price 19.72 डॉलर्स है और ये अपने 52 week high 19.94 के करीब है अगर इसके साथ वाली ज्यादातर company या भी इसी situation के अंदर है तो ये इशारा मिलेगा कि market generally उपर की तरफ जा रहे है और इस company में ऐसा कुछ नहीं है जो अपनी तरफ ध्यान खीजे वहीं दूसरी तरफ अगर इसके साथ की company अपने 52 week high के आसपास भी नहीं है तो इससे एक suggestion मिलता है कि कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है जिसकी वज़े से investors इस company के future performance को लेकर बहतर उमीद रखते है 52 week high और 52 week low को examine करना ऐसी company को पहचानने में बहुत काम का है जिनमें और थोड़ी जांच पड़ताल करनी है इसके साथ दिक्कत ये है कि किसी ने भी define नहीं किया है कि करीब होने का मतलब क्या है तो ये general rule काम का तो है लेकिन इसके साथ बहुत सारी subjectivity जूड़ी हुई है 52 week figures से ये भी पता चल सकता है कि एक share कितना volatile है high और low में बहुत बड़े gap का मतलब है कि share की कीमत में ज्यादा volatility है और फर्क को range कहा जाता है Lisa Van की case में इसकी range है 6.11 dollars जाहिर सी बात है कि एक share जो 20 dollar के आसपास trade हो रहा है उसके लिए 6.11 dollar की fluctuation बहुत बड़ी है वही जो share 100 dollar पर trade हो रहा है उसके लिए ये fluctuation इतनी बड़ी नहीं है इसको context में लाने का एक simple तरीका ये है कि range को share price की relativity के हिसाब से देखा जाए Lisa Van की case में उसका share 19.72 का है और 52 week की range 6.11 की है तो Lisa Van की range share price की 31% है ये range जितनी जादा होगी, share उतना ही जादा volatile होगा अभी तक हमने जितनी भी figures देखी है वो share price और इस बात से related है कि share price कैसे move करती है share price के साथ एक और चीज जुड़ी हुई है जो अकसर code की जाते है ये है dividend yield जिसे short में yield भी कहा जाता है ये सबसे recent annual dividend को share की अभी की कीमत के percentage की रूप में देखती है इसका formula है annual dividend divided by share price multiplied by 100 Lisa Van की yield 2.9% है ये पिछले साल की dividend yield के उपर आधारित है और ये मान कर चल रहे हैं कि future में भी dividend yield इतनी ही रहेगे इसके हिसाब से अगर आपने इस company के 100 डॉलर के share खरीदे होते हैं तो आप dividend के तौर पर 2.9 डॉलर कमाने की उम्मीद रख सकते हैं अगर आप एक healthy income generate करने के लिए shares ढूंड रहे हैं तो ये information आपके लिए बहुत काम किया है आप एक company के competitor की yield को study करके देख सकते हैं कि low yield क्या है और high yield क्या है आप बहुत तेजी से समझ लेंगे कि normal yield क्या है एक company की yield high है तिरफ इसलिए इसके shares खरीदने के लिए दौड मत पड़िये बलकि इस बात को ध्यान में रखिए कि ये percentage पिछले साल के payout के हिजाब से है एहम मुद्दा ये है कि company future में भी dividend दे पाएगी या नहीं इस मामले में dividend cover को देखना बेहत काम का साबित हो सकता है क्योंकि ये बताता है कि profit कितने गुना dividend को cover करता है कुछ लोग कहेंगी कि dividend देखने में एक दिक्कत है कि ये shares को own करने के सिर्फ एक ही तरीके से फायदा दिखाता है और वो है dividend yield जैसा कि हम जानते हैं कि आपको share के value में बढ़ने से भी फायदा हो सकता है इसके बारे में yield आपको कुछ नहीं बताता है लेकिन ऐसे investor हैं जिनका विश्वास है कि जब एक company के future trading prospect को access करनी की बात आती है तो ये useful साबित हो सकता है ऐसा कैसे किया जा सकता है जब एक company profit बनाती है तो वो या तो अपने shareholders को dividend के रूप में profit देती है या फिर उस profit को business में दुबारा से invest कर देती है ताकि future में जादा profit बना सके अगर एक company का growth prospect बहुत limited है तो company में reinvest करना logical नहीं होगा जो company या ठीक ठाक mature होती है और जिनमें growth का potential limited होता है वो dividend के बड़े हुए level के साथ जुड़ी हुई होती है वहीं दूसरी तरफ अगर company यों से जो उमीद लगाई जाती है कि वो future में बहुत तीजी से grow कर जाएंगी तो उन्हें ऐसा करने के लिए finance की जरूरत होगी एक general principle के तौर पर high growth वाली company वो होती है जो कम dividend के साथ जुड़ी हुए होती है या फिर dividend payment करती ही नहीं है इस चीज़ के अधार पर आप शायद ये सोचने के लिए उतावले हो रहे होंगे कि कम yield successful future का एक indication है क्योंकि ये suggest कर रहे हैं कि profit business में दوبारा से reinvest किया जा रहा है ताकि business grow कर सके लेकिन low yield होने की और भी वज़य हो सकती है वो सकता है वो पैसा ही ना बना रहे है या फिर उनको cash flow की बहुत serious problem हो रही है कभी भी सिर्फ yield के उपर निर्भर होकर investment decision नहीं लेना चाहिए yield एक useful figure है लेकिन एक informed assessment से पहले आपको और information की ज़रूरत होगी एक figure है जो share की performance के साथ अक्सर code की जाती है और ऐसा माना जाता है कि ये सारे statistics में से सबसे काम की figure है ये है P by E ratio इसे price to earning ratio कहा जाता है इसके और भी नाम है जैसे कि profit multiple या फिर एक company का earnings multiple अलाकि एक बहुत काम का major है लेकिन ये थोड़ा technical भी है तो इससे sense बनाने के लिए आपको थोड़ा logic लगाने की ज़रूरत पड़ेगी हम पहले ही नोट कर चुके हैं कि एक shareholder जब किसी company के annual result को review कर रहा होता है तो वो सबसे पहले एक figure देखने में interested होता है और वो figure है earnings per share P by E ratio इस figure के उपर focus करती है और indication देती है कि future performance को लेकर investors का विश्वास क्या है P by E ratio का formula है share के price को earning पर share से divide कर देना अगर एक company का share price $20 है और पिछले साल की earning per share $2 थी तो P by E 10 होगा इससे हमें पता चलता है कि इस वक्त investors एक share की अभी के earning के 10 गुना देने के लिए तयार है दूसरे शब्दों में वो profit का 10 गुना देने के लिए तयार है इससे ये बात समझ में आती है कि एक company की P by E ratio जादा होगी investors उसके share खरीदने के लिए अभी के profit के मुकाबले जादा पैसे देने के लिए तयार है वो ऐसा करने के लिए क्यों तयार है उनको यकीनन ही विश्वास होगा कि future में earnings per share बहुत तेजी से ग्रो करेगा वहीं दूसरी तरफ अगर किसी company की P by E ratio कम है तो ठीक इसका उल्टा भी सही है याने इस वक्त company का जो profit है investor उससे जादा देने के लिए तयार नहीं है और इससे ये suggest होता है कि future performance को लेकर उम्मीद कम है Lisa Van की case में याद है ना Lisa Van? हाँ जी, Lisa Van की case में investors profit का 18.9 गुना देने के लिए तयार है आखिर में हमारे पास एक ऐसा measure है जो सारी ही कमपनियों में compare किया जा सकता है yield से हटके P by E ratio share के price को total earn हो चुके profit के हिसाब से देखती है P by E के बारे में एक important चीज नोट करने वाली है ये future performance को current earning के relation में देखती है ये आपको ये नहीं बताती कि कौन सी कमपनिया successful है और कौन सी नहीं एक कमपनी की P E ratio सिर्फ इसलिए high हो सकती है क्योंकि इसने पिछले साल बहुत कम profit बनाया था क्योंकि अक्सर बड़े profit figure के मुकाबले में चोटा profit figure बनाना आसान होता है इसका नतीजा ये निकलता है कि high P E ratio उन यंग कमपनियों के साथ अक्सर जोड़ी जाती है जिनके साथ उम्मीद होती है कि ये future में बहुत तेजी से ग्रो करेंगे Lower P E mature business के साथ जोड़ी होई होती है जहाँ पर aggressive profit की growth limited होती है P E ratio इन्वेस्टर्स के बीच में इतनी ज़्यादा popular इसलिए है क्योंकि ये price के उपर comment कर रहे होती है आपने शायद लोगों को ये कहते होए सुना होगा कि एक share सस्ता है या एक share महंगा है लेकिन इसका मतलब क्या होता है अगर ये कहा जाए कि maxi price trading में share होने वाले share 100 डॉलर के है और mini price trading में trade होने वाले share 5 डॉलर के है तो क्या इसका मतलब ये है कि maxi price trading के share महंगे है और mini price trading के share सस्ते है ये ठीक वैसा है जैसा एक गाड़ी खरीदना होता है अगर कोई आपसे कहता है कि कोई इंसान 16,000 डॉलर में एक गाड़ी बेच रहा है तो क्या है महंगा है या सस्ता है इसका जवाब देने के लिए आपको गाड़ी देखनी पड़ेगी ठीक उसी तरीके से share के price को assess करने के लिए आपको company देखनी होगी इस बात का ध्यान रखिए कि shares में deal करने में benefit होता है कि आपके पास company के profit के share पर हक होता है इस profit को share के price से link करने पर ये ratio सिर्फ पर सिर्फ profit growth पर ही comment नहीं कर रही होती बलकि ये इस बात का इशारा भी दे रही होती है कि share कितने महंगे है अगर एक company की PE high है जहां पर value और growth investing के बीच का फर्क फुखता हो जाता है value investors अच्छे सौधे ढूंटे है और इसलिए वो कम PE वाली company की तरफ attracted होते है दुनिया के सबसे ज़्यादा successful investors में value investors आते है अब बात करते हैं growth investor की growth investors ऐसी company को consider करने में खुश है जिनकी PE high है क्योंकि वो ऐसी company ढूंड रहे हैं जो पहले ही solid performance दिखा चुकी है और उनके अंदर अभी भी grow करने की potential है पहले कुछ सालों की performance के आधार पर PE को interpret करने के कुछ rules है इसमें वो globalized economies भी शामिल है जो उबर कर सामने आ रही है एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर एक company profit नहीं बना रही है तो उसका PE नहीं होगा क्योंकि उसमें profit की figure ही नहीं है आईए देखते हैं P by E की नजर से अगर P by E हो ही नहीं PE का ना होना आमतोर पर ये दिखाता है कि company अभी नुकसान उठा रही है 10 से कम PE Low earnings growth anticipate की जा रही है 10 से 20 के बीच में PE Reasonable earnings growth anticipate की जा रही है और 20 से ज़्यादा PE High earnings growth anticipate की जा रही है P by E को interpret करना ये बहुत ज़्यादा broad assessment है और exception भी होंगे For example, अगर एक company का profit temporary तोर पर गिर जाता है तो P by E ratio बढ़ जाएगी साथ ही अगर एक company के perceived risk से उसके price में variation आ सकती है याने की investors उसके share के लिए अलग-अलग कीमत देने के लिए तयार होंगे आम तोर पर जिस company के साथ ज़्यादा risk जुड़ा हुआ होता है उसका share price उतना ही कम होता है और उसकी वज़ा से P by E ratio भी कम हो जाती है P by E ratio को assess करने का सबसे अच्छा तरीका है कि एक company के P by E ratio को उसके साथी company उसके साथ compare करके देखा जाए एक situation ऐसी है जहाँ पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होगी जब P by E ratio 0 होगी तो कोई profit नहीं होगा तो इस बात का कोई मतलब नहीं है कि share price profit की figure का कितने गुना है इस तरह से बिलकुल यूनिक collection में P by E ratio share price पर comment नहीं कर पाएगी हमने वो figures रिव्यू कर ली है जो financial press और investment website पर आम तोर पर report की जाती है तो हम इनको summarize कर सकते हैं कि इनसे क्या समझा जा सकता है share price जब 52 week high के पास होगा तो क्या होगा share जब अपने 52 week high के आसपास होगा और उसके साथ वाली कमपनिया अपने 52 week के high के आसपास भी नहीं होगी तो इससे एक इशारा मिलता है कि इस company का future trading prospect अपग्रेड हो रहा है जब share price अपने 52 week low के आसपास होगा तो क्या होगा शेर जब अपने 52 week low के आसपास होगा और उसके साथ वाली कमपनिया अपने 52 week के low के आसपास भी नहीं होगे तो इससे एक इशारा मिलता है कि इस company का future trading prospect डाउन ग्रेड हो रहा है 52 week low और high मिलकर क्या बनता है ये एक range बनाते है अगर range चौड़ी होगी तो उसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि share price volatile है और range संकरी होगी तो तो share volatile नहीं है याने reasonably stable है अब बात करते हैं yield के yield high होगी तो क्या मतलब है बड़े dividend ये जा रहे है जिससे ये suggestion मिलता है कि growth की opportunities limited है yield low होगी तो क्या पता चलता है low dividend ये जा रहे हैं और उससे दो suggestion मिलते हैं या तो profit reinvest किया जा रहा है ताकि future growth opportunities को exploit किया जा सके या फिर company financial दिक्कतों से जूज रहे हैं और healthy dividend नहीं दे पा रहे हैं अब आते हैं गर्मा गर्म P by E पर P by E हाँ है इसका मतलब है कि earnings per share में strong growth anticipate की जा रहे हैं P by E कम है इसका मतलब है कि earnings per share में खराब performance anticipate की जा रहे हैं और अगर P by E 0 है तो ये आमतोर पर यही बताता है कि business अभी नुकसान में चल रहा है मुझा इस बात पर जोर दे कर बता देना चाहिए कि ये सिर्फ general guidelines है और वक्त वक्त पर आपका सामना variation के साथ होगा लेकिन फिर भी ज्यादातर cases के अंदर यह आपको एक sense बनाने में मदद करेगा कि company अपनी trading की काबिलियत के हिसाब से कहां खड़ी होती हैं ज्यादातर stock exchanges के अंदर बहुत सारी companyya होती हैं तो personally potential investment opportunities तीजी से पहचानने के लिए एक तरीका यह है कि मैं अपनी attention P by E ratio और dividend तक ही सीमित रखता हूँ और इस हिसाब से चार combinations बनते हैं जिनके चार अलग-अलग नाम है high P by E और low yield याने high growth company high P by E और high yield याने powerhouse low P by E और low yield याने tough trading low P by E और high yield याने mature company जब हम यहाँ पर low और high values की बात कर रहे हैं तो उनको market की average value से उपर और नीचे मान कर चलिए इसका मतलब यह नहीं है कि आपको दोनों ही चीजों का अलग-अलग average निकालना पड़ेगा कमपनियों के selection पर एक नजर करने से आपको अंदाजा लग जाएगा कि average value क्या है ये करने के बाद आप देख सकते हैं कि yield और P E कम है या high आईए देखते हैं कि इन सारे P E और yield के combination को किस हिसाब से interpret किया जा सकता है ये मोटे-मोटे interpretations है आपको exceptions मिल ही सकते हैं लेकिन ये ज़्यादा तर मिलने वाली situations को cover कर लेते हैं एक high P E रेशियो पताती है कि business से उम्मीद लगाई जा रही है और वो future में strong earning की growth डिलिवर करेगी अब इसको जोरदार income के साथ जोड दीजिए लेकिन जोरदार income कहां से? high yield से तो high P E और high yield जुडने से एक मजबूत power house मिल जाता है तो इसमें चौंकने की बात नहीं है कि growth investor यानि कि वो investor जो एक भरोसे मंद income की stream चाहते हैं वो इस तरह की company को attractive मानेंगे high P E और low yield एक high P E जब low yield के साथ जुड जाती है तो ये इशारा होता है कि company अपने profit के बड़े हिस्से को business में invest कर रहे है इस उमीद में कि future में strong earning की growth होगी एक बार फिर ये growth investor के लिए attractive होगा लेकिन यहाँ पर attraction मुख्य तोर पर capital gain है low P E और high yield वो company है जिस पर ratio ठीक ठाक होती है लेकिन yield high होती है वो mature business हो सकती है अब क्योंकि growth opportunities limited होती है इसलिए वो shareholders को dividend देने के favor में होती है ये company उस type के investors को अपनी तरफ खीचती है जो एक भरोसे मंद income stream generate करने के लिए invest करते है low P E और low yield low P E जब low yield के साथ जुड़ जाती है तो ये आम तोर पर इशारा करती है कि business अच्छे दौर से नहीं गुजर रहा है और हो सकता है कि उसे cash flow के अंदर भी दिक्कत आ रही हो ये area है value investors का ये company इस वक्त खराब हालत से गुजर रही है और इसलिए इनकी कीमत कम है value investor ऐसी ही company को ढूण रहे होते हैं जिनसे उम्मीद होती हैं कि भविश्य में खूब सारी दौलत कमा सकते हैं इसलिए ये बहुत शांदार capital gain की opportunity देते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक बार जब आपने एक investor के तौर पर अपना objective decide कर लिया होता है तो P by E ratio और उसके साथ जुड़ी yield आपको interest वाली कमपनियों को पहचानने में मदद भी करती हैं और वक्त भी वचाती हैं अब आती है stage 2, reward जब आपने एक ऐसी कमपनी पहचान ली होती हैं जो आपके interest के हिसाब से हैं तो आप ज़रूरत है ये पता करने की कि ये company future में healthy rate of return दे पाएगी या नहीं यहां हम company को थोड़ा और गहराई में जाकर देखते हैं इसके पीछे उद्देश होता है कि आपको दो point के ओपर खुद को satisfy करना है नमबर एक business अच्छी तरह से manage हो रखा है और future में healthy profit देने की काभिलियत रखता है और नमबर दो company के share का जो इस वक्त price है वो company के profit potential की एक fair valuation represent करता है जब बात आती है shares में invest करने की तो ये stage 6R approach की सबसे पेचीदा stage है यहीं वो stage है जहां हम पिछले chapter में introduce की हुई 4 figure trick लगाते हैं आप जो भी company consider कर रहे हैं उसकी पिछले 2 साल की annual report ले लीजे ऐसा करने का सबसे आसान तरीका है कि आप company की website पर जाएं और उसमें एक section होगा investor relations इस section से आप ये report बिना किसी charge के download कर सकते हैं ये report download करने के बाद आप पिछले 2 साल के लिए इन figures को calculate कर सकते हैं कौनसी figures gearing, asset turnover, profit margin, return on equity इन figures को निकालने के बाद इने return on equity के flow chart में डाला जा सकता है return on equity की performance पर कोई भी बदलाव होगा तो ये flow chart हमें बता देगा और साथ ही साथ company कहां मस्बूत है और कहां कमजोर है ये भी बता देगा यानि की company की strength और weakness भी पता चल जाएगे और आपको पता चल जाएगा कि बिजनेस अच्छे से manage हो रहा है या नहीं बिजनेस कैसे रंकिया जा रहा है अगर आप इस बात से satisfied है और आप confident है कि ये future में भी अच्छी तरह से managed business रहेगा तो आप अपने ध्यान को pricing के मुद्दे तक लेकर जा सकते हैं हमारे पास एक ऐसा measure है जो हमें overall term के हिजाब से बता सकता है कि बिजनेस कितने अच्छे से manage हो रहा है ये measure है return on equity लेकिन अभी तक हमारे पास एक ऐसा measure नहीं है जो share के price को assess कर सके PE ratio एक इशारा देती है कि future में earning की growth को लेकर क्या उमीद रखी जा सकती है और साथ ही ये अंदाजा भी लगवा देता है कि share मेहंगे लग रहे हैं या फिर सस्ते लेकिन ये एक चीज नहीं बता था कि क्या share अच्छी value represent कर रहा है या नहीं value को cost से confuse मत कीजिए ये दोनों अलग-अलग चीज़े हैं Lamborghini की reputation है कि वो बहुत महंगी गाडिया बनाती है गाड़ी की quality कैसे है इस बात से आपको लग सकता है कि एक महंगा price tag अच्छी value को ही represent कर रहा होगा share इससे बिलकुल अलग नहीं है अगर हमें पता करना है कि share price अच्छी value का है या नहीं तो हमें company के report किये गए result और share price के बीच में एक link बनानी की जरूरत है पहले step पर Spotter Gooden की financial statement को revisit करते हैं balance sheet में assets थे 50 million, liabilities 30, shareholders funds 20 income statement ने बताया था कि sales है 80 million की, costs है 76 million, net income हुई 4 million balance sheet के हिसाब से अगर company अपने assets को 50 million dollar के लिए बेज देती है और अपनी 30 million dollar की liability को भी चुका देती हैं तो shareholders के पास 20 million dollar बचेंगे ये एक business की book value है, कम सकम theory में तो है इसका मतलब है कि अगर कल business खत्म हो जाता है, तो ये value मिलेगी एक company की book value identify करना एक काम की exercise है क्योंकि ये measure करने का एक ऐसा आधार देती है जो कि share price को assess करने में फायदे मंद होता है book value निकालने का formula है shareholders funds को number of shares से divide करना ये calculation करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कितने share issue किये गया है यने कि आपको annual report में थोड़ा सा और अंदर उतरना पड़ेगा आपको एक ऐसे section में जाना है जिसका नाम होगा notes to the accounts या फिर एक ऐसा ही कोई मज़दार title इन notice के अंदर आपको बताया जाएगा कि company ने कितने share issue करे है मान लीजे कि हमारी company के 4 million shares है तो इस case में हर share की book value 5 dollars होगी क्योंकि 20 million dollar के share fund है और 4 million shares ये हमें बताते हैं कि जितने भी share issue हुए है उनमें से हर एक share के जरिये company के साथ physically रूप में 5 dollar जुड़े हुए है normal हालत में किसी भी company के share में ये उमीद नहीं की जाती कि वो इस value के नीचे जाए लेकिन अगर ऐसा हो जाता है तो इसका मतलब है कि आने वाले वक्त में समस्या आने वाली है तो इस शुरुवाती stage पर भी हमने इस particular business के लिए share price के expectation को develop करना शुरू कर दिया है आगे बढ़ने से पहले हमें appreciate कर लेना चाहिए कि एक business की valuation निकालने के लिए दो तरीके हैं book value और market value हमें पहले से पता है कि book value का क्या मतलब होता है बात करते हैं market value की जब हम share की कीमत को share के number से multiply कर देते हैं तो हमें market value मिल जाती है जिसे market capitalization भी कहा जाता है आमतौर पर expect किया जाता है कि market value book value से ज़ादा होगे और इन दोनों की बीच का जो फर्क होता है उसे goodwill कहते है तो सवाल उठता है कि goodwill क्या है book value का मतलब होता है कि company के पास कितने liability चुकाने के बाद कितने assets है ये वो price है जो एक investor company की property, inventory, equipment और vehicles के लिए कीमत चुकाने को तयार होता है लेकिन एक investor इससे जादा देने के लिए तयार क्यों होगा goodwill लोग कहते हैं ये brand है ये customer base है ये management की expertise है ये सारी चीज goodwill की value को effect करती है लेकिन goodwill अपने आप में ही एक बहुत specific चीज है ये future profit का purchase price है जब आप एक company खरीदते हो तो आप सिर्फ उसके assets को ही acquire नहीं कर रहे होते हो बलकि आप उसके profit stream को भी acquire कर रहे होते है अगर आपको लगता है कि future profit अच्छे खासे होने वाले है तो आप उन पर अपना हाद जमाने के लिए ज़ादा कीमत चुकाएंगे वहीं दूसरी तरफ अगर आपको लगता है कि future के profit ना के बराबर होने वाले है तो आप बहुत कम कीमत चुकाएंगे अब हम company की share की value निकालने के लिए खोड़े और scientific हो सकते हैं अगर आप पता करना चाहते हैं कि एक share का price पैसे की अच्छी value आफर करता है या नहीं तो आपको सिर्फ ये देखना है कि goodwill की जो valuation है वो सही है या नहीं इससे हमें वो measure मिलता है जिसकी हमें तलाश थी वो measure जिसकी मदद से हम share price को assess कर सकते हैं ये होता है market to book ratio ये निकालने के दो तरीके हैं लेकिन दोनों ही अप्रोच से जवाब सही आएगा या तो आप market value को book value के सामने रख कर देख सकते हैं या फिर आप share की price को book value के सामने रख कर देख सकते हैं इन दोनों में से दूसरा तरीका ज़ादातर काम में लाया जाता है तो हम भी इसे का इस्तेमाल करेंगे इसका formula होता है share price divided by book value per share ये measure एक बात कह रहा है और उसका मतलब समझने के लिए हमें उन dynamics के बारे में समझना होगा जिनसे share की कीमते सेट होती है हम जो steps यहाँ पर cover करने वाले हैं असल में आपको उन सबसे गुजरने की जरूरत नहीं होगी लेकिन जब तक हम ये नहीं समझेंगे कि share price कहा से आता है तब तक हम कभी भी इस position में नहीं आ पायेंगे कि हम एक share को over value या under value समझ सके चीजों को बहुत simple रखने के लिए हम इस पूरे मामले को अगले साल के profit तक के ही रखेंगे प्रैक्टिस में ये करने के लिए कई सालों के profit performance को consider किया जाता है लेकिन दोनों ही सूर्तों में principle एक ही रहता है जब आप एक company के shares को खरीदते हैं तब आप consciously या subconsciously उसकी future position में एक position ले रहे होता है मानलीजे आपका सबसे अच्छा guess है कि ये spotter golden company एक बार फिर से 4 million dollar का profit बनाएगे तो balance sheet के हिसाब से shareholder ने अभी business में physically 20 million dollar लगा रखा है इसका मतलब है कि company से 20% return on equity की उमीद की जा रही है लेकिन share के price को total profit की figure उपर नीचे नहीं लेकर जाती हैं बलकि earning पर share लेकर जाती है company की future earning पर share जितनी ज़्यादा उपर जाने की उमीद लगाई जाएगी company का share का price भी उतना ही ज़्यादा होगा हमें पता है कि spotter golden के पास 4 million share है एक 4 million dollar के profit से earning पर share हो जाएगा 1 dollar और यहीं तै करेगी share का price कितना होगा एक quick challenge लेते हैं आपको एक ऐसा share मिल रहा है जो आपको हर साल profit में 1 dollar कमा कर देगा तो maximum price क्या होगा? जो आप इस share के बतले देने के लिए तयार हो जाएंगे इसके जवाब के लिए आपको decide करना होगा कि आप कितना rate of return पाना चाह रहे हैं मान लीजे कि अगर आप कम से कम 10% का annual return चाह रहे हैं अगर इतना return आपको मिल गया तो आप खुश रहेंगे इसी expectation को guideline की तरह इस्तमाल करते हुए हम पता करने की कोशिश करेंगे कि आप spotter goodend की share के लिए कितनी कीमत चुकाने को तयार है अगर आपको spotter goodend का share दो डॉलर में मिल रहा होगा तो आप जपट्ता मार लेंगे क्योंकि आप दो डॉलर की investment पर एक डॉलर कमा रहे होंगे यानि कि ये 50% rate of return है ये return बहुत अच्छा है अगर आपने एक share के लिए 4 डॉलर दिये होते हैं तो आपको 1 डॉलर के profit में 25% का rate of return मिलता जो return आप चाह रहे थे ये अभी भी उस return से काफी ज़ादा है असल में situation में आप maximum 10 डॉलर देने के लिए तयार हो जाएंगे क्योंकि 10 डॉलर तक आपको 10% का rate of return मिलेगा 10.01 डॉलर भी नहीं देना चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर आकर जो return आपको मिलेगा वो आपके minimum acceptable return से कम होगा इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि अगर ज्यादातर investors इसी तरह का rate of return ढूंड रहे हैं तो share की market price 10 डॉलर होगी एक बार देखे हमने क्या खिया हमने कमपनी के profit forecast से शुरुआत की और हम पता लगा रहे हैं कि share का price कितना होना चाहिए अब हम market to book ratio की तरफ वापस जा सकते हैं हम पहले से ही नोट कर चुके हैं कि spotter gooden के हर share की की कीमत 5 डॉलर है और हम ये भी देख चुके हैं कि अगर investors ये उमीद लगा रहे हैं कि company future में 20% return on equity देगी और अपनी investment पर 10% का minimum rate of return चाहा रहे हैं तो company का market price 10 डॉलर होगा अब market to book ratio निकाली जा सकती है market to book ratio का formula है share price divided by book value पर share हमारे case में share price है 10 डॉलर और book value पर share है 5 डॉलर तो market to book ratio आएगी 2 share का market price book value से दुगना होगा अब तीन और conditions पर काम करके देखते हैं ये थोड़ा बहुत ज़ादा involvement वाला लग सकता है लेकिन इस पर काम करना चाहिए क्योंकि अगर ये आपको समझ में आ गया तो आप सश्मुश समझना शुरू कर देंगे कि share market काम कैसे करता है numbers पर ज़ादा ध्यान मत लगाईए आपको सिर्फ logic समझने की ज़रूरत है अगर investor अज्यूम कर रहे हैं कि अगले साल का profit 3 million dollars हो सकता है तो इस हिसाब से return on equity हो जाएगा 15% ये हमें पता है कि 4 million shares issue के अंदर है तो earning पर share हो जाएगी 75 cents इस situation में अगर आपको 10% का return हासिल करना है तो आप हर share के लिए maximum 7.5 dollars देने के लिए तयार होंगे market to book ratio होगी 1.5 share का market price book value का 1.5 गुना होगा अगर company से उमीद की जा रहे हैं कि वो अगले साल 2 million dollar का profit देगी तो इसका मतलब है कि return on equity हो जाएगा 10% और इस figure को 4 million share से divide करने के बाद हमें 50 cents का earning पर share मिलेगा इस situation में 10% return हासिल करने के लिए आप हर share के लिए maximum 5 dollars देने के लिए तयार होंगे इस case के अंदर market to book ratio 1 हो जाएगी यनि कि share का market price उसकी book value के बराबर है और अगर इसी company से अगले साल 1 million dollar profit की उमीद की जाती हैं तो इसके हिसाब से return on equity हो जाएगी 5% 4 million shares के हिसाब से earning पर share हो जाएगा 25 cents इस situation में अगर आपको 10% return हासिल करना है तो आप 2.5 dollar से जादर देने के लिए तयार नहीं होंगे और यहाँ पर हमें market to book ratio मिलेगी 0.5 यनि की share का market price उसकी book value से आधा है अब 3-4 scenario के अंदर जो हमने अभी किया है इसको summarize करते हैं जब forecasted profit 1 million था तो forecast की गई return on equity 5% हो गई forecast किया हुआ EPS 0.25 dollars हो गया share price 2.5 dollar हो गई और market to book value 0.5 जब forecasted profit 2 million था तो forecast की गई return on equity 10% हो गई forecast किया हुआ EPS 0.5 dollar हो गया share price 5 dollar हो गया और market to book value 1 जब forecasted profit 3 million dollar हुआ तो forecast की गई return on equity 15% हो गई forecast किया हुआ EPS 0.75 डॉलर हो गया share price 7.5 डॉलर हो गया और market to book value 1.5 और जब forecast at profit 4 million पहुँच गया तो forecast की गई return on equity 20% हो गई forecast किया हुआ EPS 1 डॉलर हो गया share price 10 डॉलर हो गया और market to book value 2 forecast हुए profit और share के price के बीच में link इस किताब में जिन चीजों से आपको निपटना पड़ेगा उनमें से इस logic का सामना करना शायद सबसे मुश्किल होगा ये बात सच है कि company के forecasted profit और share value में जो link होता है वो थोड़ा बहुत involve होता है और ये आपसे concentration की demand भी करेगा लेकिन जैसा पहले कहा गया है एक बार जब आप logic को समझ जाएंगे तो future में जब आप share price देखेंगे तो आप बहुत जादा objective होंगे जब market to book ratio 1 थी तो company से उमीद की जा रही थी कि वो future में 10% का return on equity देगी हमने ये भी note किया था कि आप 10% के return से कम कुछ भी accept नहीं करेंगे ये market का rate of return है यानि कि वो rate of return जो market चाहती है जब market to book ratio 1 होती है तो company से उमीद की जाती है कि वो कम से कम minimum acceptable rate of return तो future में generate करेगी है वहीं दूसरी तरफ जब market to book ratio 0.5 होती है तो company से future में profit generate करने की उमीद तो होती है लेकिन इस बार return on equity 5% होती है और ये market के minimum acceptable rate का आधा है वहीं जब market to book ratio 2 होती है तो anticipate किया जाता है कि return on equity 20% है और ये return market की उमीद का दुगना है इन चीजों को एक साथ रखकर आप अंदाज़ा लगा सकते है इन market to book ratio आपको क्या बता रही है आईए देखते हैं इन तीनों चीजों का interpretation क्या है जब market to book ratio 1 से कम होती है तो company से उमीद की जाती है कि वो shareholders fund पर जो return generate करेगी वो market rate से कम होगा यनि कि funds ठीक से इस्तमाल नहीं हो रहे है जब market to book ratio 1 होती है तो company से उमीद की जाती है कि company shareholders के fund से market का rate of return generate करेगी जब market to book ratio एक से जादा हो जाती है तो company से उमीद की जाती है कि वो shareholders fund पर market से बहतर return generate कर पाएगी यनि कि funds बहुत अच्छे से इस्तमाल हो रहे है अब market to book ratio का interpretation देखते है market to book ratio company के future expectation के उपर comment करता है expectation ये है कि एक company इनि future में अपने shareholders fund को कितने अच्छे से manage कर सकती है ये काम जितने अच्छे तरीके से होगा ratio उतने ही ज़्यादा हो जाएगी इस statistic की ताकत ही वो वज़ा है जिसकी वज़ा से हम इसे समझने पर इतना ज़्यादा वक्त लगाते है इसकी ताकत ये हैं कि आप बहुत तेजी से जान सकते हैं कि एक share overvalued है या undervalued है या बिल्कुल ठीक है professional financial analyst बहुत सारी techniques का इस्तमाल करके एक share की price को assess करते हैं इन में से कुछ techniques बहुत पेचीदा financial model वाली होती है और उसके बाद भी बहुत मुश्किल है कि आपको दो ऐसे analyst मिल जाए जो एक दूसरे से agree कर रहे हैं बलकि हो सकता है आपको एक ऐसा analyst मिल जाए जो एक share के बारे में कह रहा हूँ कि अगले 12 महिने में गिरने वाला है वही दूसरा analyst आपको ये कहता हुआ मिल जाए कि ये आसमान फाड के आगे बढ़ेगा हम पहले भी एक बात बोल चुके है कि ये सब कुछ उसी एक बात में आकर समझ में आता है कि किसी को भी नहीं पता future में क्या होने वाला है मैं आपको बहुत basic approach दिखाने वाला हूँ जो share के price को assess करते हुए मैं आपनाता हूँ हम पहले establish कर चुके है कि market to book ratio और future के anticipated return on equity के बीच एक रिष्टा होता है For example, अगर हम उमीद कर रहे हैं कि एक company future में market rate of return के मुकाबले दुगना return on equity देगी तो हम उमीद कर रहे होंगे कि market to book ratio 2 हो इसी logic को follow करते हुए अगर हम उमीद कर रहे हैं कि एक company future में market rate of return के मुकाबले तिगुना return on equity देगी तो हम उमीद कर रहे होंगे कि market to book ratio 3 हो शेर के price को assess करने के लिए हम इसी रिष्टे का इस्तमाल करने वाले हैं मान लिजे कि आप एक company से उमीद करते हैं कि वो market rate से दुगनी rate of equity डिलेवर कर सकती है इस situation के अंदर आप उमीद करेंगे कि market to book ratio 2 के आसपास हो अगर अभी कि market to book ratio 2 से बहुत ज़ादा नीच है तो इससे हमें आइडिया लगता है कि share under value हो सकता है share price की return on equity से पता चल सकता है कि return on equity आपके हिसाप से कम है और इसलिए company जब शांदार तरीके से परफॉर्म करेगी तो उसमें capital gain का potential होगा अगर अभी की market to book ratio 2 से काफी उपर है तो इशारा मिलता है कि share over value है यहने कि share price एक ऐसा return on equity दिखा रहा है जो आपकी उमीद से ज़ादा है इससे suggestion मिलता है कि जब company अपनी expectation पूरी नहीं कर पाएगी तो share का price गिर जाएगा तो इससे हमें पता चलता है कि एक share price को assess करने के लिए हमें दो information की ज़रूरत है market to book ratio और forecasted return on equity हम जानते हैं कि market to book ratio की calculation कैसे करनी है बहुत सारी cases के अंदर ये करना ज़रूरी भी नहीं होगा क्योंकि market to book ratio एक ऐसे figure है जो बहुत सारी investment website के उपर आसानी से मिल जाती है forecasted return on equity tricky figure है जिसको पहचानने में थोड़ी मुश्किल आ सकती है इस बात का ध्यान रखिए कि किसी को भी नहीं पता ये figure असल में क्या होने वाली है तो हम सिर्फ एक पढ़े लिखे guesswork पर depend कर रहे है एक अच्छी शुरुवात ये होगी कि company के return on equity flow chart को देखा जाए और पिछले कुछ सालों में उसकी जो performance रही है उसे study किया जाए बाद में company ने कैसे return on equity दिये है year on year यानि कि साल दर साल return on equity बढ़ रहा है या घट रहा है क्या कोई ऐसी खबर आई है जिससे अंदाजा लगा सके कि future की performance भैतर होगी या खराब होगी अगर आप research कर सकते हैं तो देखे कि इसी sector में दूसरी company कितना return on equity हासिल कर पा रही है इन सवालों के जबाब आपको एक मोटा मोटा अंदाजा दे सकते हैं कि एक company future में कितने realistic return on equity हासिल कर सकती है यानि कि आपका अंदाज सचाई के कितने करीब हो सकता है आपको एक ऐसी company मिलती है जो देखने में अच्छी तरह से manage होई लग रही है market to book ratio है 1.5 इस साल का return on equity 21% था और पिछले साल का 17% हाल ही में आय होए एक news article से suggestion मिलता है कि इस पूरे sector के लिए चीज जनरली बहतर हो रही है इसके आधार पर आप मानते हैं कि 25% का future return on equity realistic है अब हमें सिर्फ इतना पता करना है कि अगर आपका 4 का सही होता है तो इस company की market to book ratio कितनी होगी इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि market rate of return क्या है इस figure को identify करने के लिए बहुत सारी studies की गई है और बहुत सारे अलग-अलग variety के conclusion निकले है मुझे चीज़े simple रखना पसंद है पिछले chapter में हमने देखा था कि ज़्यादा तर companyya कम से कम 10% return on equity हासिल करने की चाहत रखती है अगर हम इसको reasonable market rate of return की तरह मान लेते हैं तो हम अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी भी forecasted return on equity के लिए सही सही market to book ratio क्या होनी चाहिए है अगर market का rate of return 10% है तो कुछ situations बनेंगे आईए देखते हैं कि ये situations क्या होंगे 5% forecasted return on equity market rate से आधी होगे और इसका नतीजा निकलेगा कि forecasted market to book ratio 0.5 है 10% forecasted return on equity market rate के बराबर होगे और इसका नतीजा निकलेगा कि forecasted market to book ratio 1 है एक 20% forecasted return on equity market rate से दुगनी होगे और इसका result होगा कि forecasted market to book ratio 2 है और एक 30% forecasted return on equity market rate से 3 गुना होगा और इसका result होगा कि forecasted market to book ratio 3 है और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा हम यहाप पर मान कर चल रहे हैं कि market का rate of return 10% है आप इस number की जगा अपनी choice का कोई भी number डाल सकते हैं यानि आपके हिसाब से वो minimum rate of return क्या होगा जो investors accept कर लेंगे अब हम उसी company की तरफ वापस चलते हैं जो आपकी नजर में आई है आप उमीद कर रहे हैं कि ये company 25% का future return on equity देगी मान लेते हैं कि market rate of return 10% है तो इसका मतलब होगा market to book ratio 2.5 होगी लेकिन current market to book ratio सिर्फ 1.5 है इसका मतलब ये निकलता है कि आपने एक ऐसा share पहचान लिया है जो भी under value है तो शायद आपके सामने एक शांदार investment की opportunity है जब एक company के return on equity को देख रहे होते हैं तो उसके साथ जुड़े हुए market to book ratio को भी देखिए और ध्यान रखिए कि ये अलग-अलग industry के लिए अलग-अलग हो सकते हैं हम एक काम करते हैं एक दो general rule देख लेते हैं जो industry asset intensive होती हैं याने कि जिन industries में asset के दम पर ही ज़ादा तर काम होता है जैसे कि manufacturing industry वो industry उन sectors के मुकाबले बहुत कम return on equity देते हैं जहाँ पर कम assets की जरुवत होती हैं जैसे कि management consultancy उधार लेनी से भी असर पड़ता है हम पिछले chapter में establish कर चुके हैं कि जो companyya high gear वाली होती हैं उनमें कम gear वाली company के मुकाबले में काफी ज़ादा return on equity डिलिवर कर पाने की काबिलियत होती हैं इस approach को लगाते हुए हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब हम किसी भी market rate of return और future return on equity का अंदाजा लगा रहे होते हैं तो इनके अधार पर हम जो भी conclusion निकालने वाले हैं वो अंदाजा ही होंगे और अंदाजे गलत भी हो सकते हैं तो ये approach आपको guarantee नहीं दे सकते कि जो आपने share ढूंडा है वो under value है या over value है तो फिर हमें इसमें अपना इतना दिमाग क्यों लगाना है ये आपको एक sense देगी कि हो सकता है अभी कोई share under value है या over value है और ये किसी भी investor के लिए एक valuable information होती है market के लिए general behavior को थोड़ा समझने से भी इस मामले में बहुत मदद हो सकती है यहाँ पर सबसे पहले note करने वाली चीज है कि अगर general market forecast करने में accurate है तो आप share की जो भी कीमत दे रहे हो वो फिर relevant हो जाती है हम एक बार दोबारा से share price को forecasted profit से जुड़े हुए मुद्दे पर वापस चलते है आप देखेंगे कि अगर एक company से उमीद की जा रहे है कि वो 5% return on equity देगी तो earning पर share 25 cents होगा और आप उस share के लिए जो कीमत चुका रहे होंगे वो 2.5 dollars होगे इस situation में आपको आपकी investment पर 10% return मिल जाएगा वही दूसरी तरफ अगर एक company से उमीद की जा रहे हैं कि वो 20% return on equity देगे तो earning पर share हो जाएगा 1 dollar और अब जो share के लिए आप कीमत चुकाएंगे वो होगी 10 dollars लेकिन इस situation के अंदर भी आप अपनी investment पर 10% का return ही कमा रहे होंगे यह efficient market hypothesis नाम के एक principle का उधारण है यह principle कहता है कि अगर market हमेशा सही हो तो आप आग बंद करके कोई भी company उठा सकते हैं दूसरे शब्दों में यह principle सजस्ट करता है कि एक shareholder के तौर पर आपको मिलने वाला rate of return सेम ही रहेगा चाहे आप कोई भी company सिलेक्ट करे क्योंकि corporate performance के अंदर जो उतार चड़ाव आए होंगे वो share के price में पहले से ही factor हो चुके होंगे यह एक अच्छी थेयरी है लेकिन बहुत सा investor इससे disagree करते है सच तो यह है किसी को भी नहीं पता कि कल क्या होने वाला है अगले कुछ सालों की बात तो छोड़ी दीजे अगर आप दो लोगों को बिल्कुल एक जैसी information दे देंगे तो भी उनकी interpretation बहुत जादा अलग हो सकती है मान लीजे कि बाहर का temperature 20 degree है तो यह ठंडा है या गर्म कुछ लोग कहेंगे कि यह बहुत गर्म है और कुछ लोग कहेंगे यह बहुत ठंडा है इस बात पर कोई दोराय नहीं है यह temperature 20 degree ही है लेकिन यह ठंडा है अगर्म यहां interpretation आ जाती है corporate दुनिया के अंदर भी ऐसा ही होता है आप दो investors को एक ही company के बारे में same information दे सकते हैं और आपको बहुत अलग-अलग नजरिये मिल सकते हैं मैं एक बार London Stock Exchanges के एक major business के साथ जुड़ा हुआ था दो investment banks को बुलाय गया था ताकि उसकी market value को assist किया जा सके ताकि share के लिए एक launch price डिसाइड की जा सके जाहिर सी बात है दोनों ही बैंकों के पास business के results का पूरा access था और उनके पास management team के insights भी थे 18 महिने के बाद दोनों bank इस बात पर राजी हुए कि ये business 7 billion dollar से लेकर 12 billion dollar की बीच की worth रखता है ये ठीक ऐसा है कि आप अपने घर की value लगवाना चाहते हैं और आपको पता चला है कि ये 50 लाग से 1 करूर के बीच में है future का forecast करना एक बहुत ही inaccurate science है लेकिन इसका इतना inaccurate होना आपको return भैतर करनी की opportunity देता है हम forecasted profit और share price के link को investigate करते हुए आगे चलते हैं हमने establish कर लिया है कि अगर हमें company safe future में 5% return on equity देने की उमीद लगा रहे हैं तो share की कीमत 2.5 होगे अब मान लीजे कि management team एक ऐसी strategy से परदा उठा देते हैं इसके दम पर उन्हें लगता है कि वो return on equity को 5% से बढ़ा कर 10% अग ले जाएंगे अब उसके इसाब से अगर 10% return on equity की उमीद की जा रहे हैं तो share की कीमत बढ़कर 5 डॉलर हो जाएगे यनि कि उससे दुगना हो जाएगा वही situation के दूसरी तरफ एक और situation है जहां आप उमीद कर रहे हैं कि company future में 15% return on equity तो दे ही देगे इस situation में share की कीमत हो जाएगी 7.5 डॉलर अब मान लीजे कि management की team यहां भी एक ऐसी strategy लेकर आ रही है जो rate of return को 5% से बढ़ा कर 20% तक ले जाएगे अब अगर investor सच मुछ में मानते हैं कि 20% return on equity डिलिवर होगा तो share की कीमत बढ़ा कर 10 डॉलर हो जाएगे इस दूसरी situation के अंदर share की कीमत एक तिहाई बढ़ेगे यहने 7.5 से 10 डॉलर यह दोनों ही cases कुछ ऐसे जरूरी principles को highlight करते हैं जो shares खरीदते और बेशते वक्त आपको ध्यान रखने की जरूरत है सबसे पहला point तो यह नोट करना है कि यहाँ पर company से जो expectation है उनमें बदलाव की वज़ा से share का price उपर या नीचे हो रहा है company कितना अच्छा कर रही है वो irrelevant है अगर future की trading performance को लेकर expectation उपर की तरफ है तो share की कीमत उपर जाएगी ये बात logical है कि results बहतर होंगे तो share का price भी बढ़ेगा अब मान लीजे कि एक company लगातार 50% का return on equity डिलेवर कर रही है लेकिन हाली में कुछ चीजों की वज़ा से 40% return on equity ज़ादा realistic लग रहा है तो हाला कि 40% का rate of return भी बहुत शांदार है लेकिन share की कीमत गिरेगी इसका मतलब ये है कि अगर आप shares के उपर अपने return को maximize करना चाहते हैं तो आपको वो company नहीं ढूणनी है जो शांदार performance दे रहे हैं बलकि आपको वो company ढूणनी है जिन पर आपका विश्वास हो कि future में इनका return on equity बहतर हो सकता है मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि जरूरी नहीं है कि एक अच्छी company अच्छी investment भी हो दूसरा point जो हमें note करना है वो ये है कि जो company अंडर perform कर रही होंगी वहीं शांदार capital गीन दे सकती है इन company को बहुत आराम से तेजी से पहचाना जा सकता है क्योंकि आम तोर पर इन company की market to book ratio अपने साथ वाली company के मुकाबले में बहुत कम होगी जब हम profit focus को share की कीमतों के साथ लिंक कर रहे थे तब हमने देखा था कि जब future return on equity की expectation 5% से बढ़कर 10% हो जाती है तो उसका नतीजा ये निकलता है कि share की कीमत दुग नहीं हो जाती है वहीं दूसरी तरफ जब यही return on equity की expectation 15% से बढ़कर 20% होती है तो share की कीमत सिर्फ 33% बढ़ती है दूनों ही case में manager अपने shareholder के fund को इस्तमाल effectively 5% से बहतर कर रहे है लेकिन जो company underperform कर रही थे वही share की कीमत में ज़्यादा aggressive growth दिखाएगी ये एक theory नहीं है ये mathematical fact है ये हमें बताता है कि अगर आपको share से maximum gain हासिल करना है तो आपको ऐसी company ढूणनी चाहिए जो मौझूदा हालात में बहुत अच्छा करती हुई ना दिख रही हो दूसरे शब्दों में आप recovery stock या फिर emerging stock को ढूण रहे है यानि कि वो company जो या तो अभी मुश्किल दौर से घुजर रही है और बहुत करीबी future में अपने हालात को बदल कर दौलत बना सकती है और फिर वो company जो अभी शुरुवाती दौर के अंदर है लेकिन जब उनका असली potential सामने आएगा तो वो market को चौका सकती है यह है value investing और जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि दुनिया के ज़ादातर successful investors में से कुछ नहीं इसी के जरीए अपनी दौलत खड़ी किये है लेकिन इस बात का ध्यान रखिये कि यहाँ पर judgment call आप ले रहे है market यह उमीद लगा कर नहीं बैठी है कि company future के अंदर अच्छा करेगी यह उमीद आप लगा रहे है यहाँ mean point यह है कि अगर आप एक ऐसी company ढूण लेते हैं जिसका potential market ने नहीं पैचाना है तो आपको तेजी से काम करना होगा अच्छी खबर आने का इंतसार मत कीजिए क्योंकि तब तक देर हो चुकी होगी जो मैंने कहा है उसके हिसाब से logic यही बनता है कि जब एक company पहले से ही अच्छा कर रही होती है तो high return आसानी से हासिल नहीं किया जा सकता है ऐसी company की market to book ratio अपने साथ वाली company की मुकाबले में high होगी किसी भी company की evolution में आखिरकार एक point ऐसा आही जाता है जहाब performance को और बहतर कर पाना लगबग ना मुम्किन हो जाता है ऐसी company में दौलर बढ़ाने पर share price ज़रूर बढ़ेगा लेकिन जो company अइमर्जिंग है या पिर जिससे ये उमीद की जा रही है कि ये खराब हालात को बिल्कुल पलट के रख देंगे उन company के मुकाबले में नहीं इस situation में dividend growth के उपर जोर दिया जाएगा growth investor उन company को ढूणने की कोशिश कर रहे होते हैं जिनकी market to book ratio ठीक ठाक होते हैं और उनका track record भी अच्छा होता है लेकिन उनमें और जादा grow करने का potential भी होता है तो क्या इसका मतलब सिर्फ इतना ही है कि अगर आप value investor है तो आपको ऐसी company ढूणनी है जिनका market to book ratio कम हो पर दूसरी तरफ अगर आप एक growth investor है तो आपको अच्छी ratio वाली company ढूणनी है बिल्कुल भी नहीं है अब वक्त है एक rule इंटर्डियूस करने का मैं इस rule को कहता हूँ 50% rule इस rule के हिसाब से जब कोई भी इंसान एक share को बेशता है तो कोई और भी खरीद रहा होगा इसका मतलब है कि जब एक आदमी कह रहा है कि ये वक्त बेशने के लिए बहुत अच्छा है तो कोई दूसरा इंसान ये कह रहा होगा कि ये वक्त खरीदने के लिए बहुत अच्छा है इसका मतलब है कि 50% market हमेशा ही गलत होगी ये एक बहुत simple सा view है और इसके अंदर अलग-अलग तरह की बात ये नहीं आते कि लोग एक point पर किसी भी share को क्यों खरीदते हैं बेशते हैं लेकिन ये आपको एक ऐसे काम का discipline दे सकता है जो आप trade करते वक्त अपना सकते हैं अगर आप कुछ share इसलिए खरीदना चाहते हैं कि आपको लगता है वो सस्ते हैं तो ऐसा कैसे हो सकता है कि ऐसे लोग भी exist कर रहे होंगे जो उन्हें बेचने के लिए तयार है तो ऐसा कैसे हैं कि दूसरे लोग उसे खरीदने के लिए तयार है 50% का रूल सिर्फ इतना कहता है कि जब भी आप trade कर रहे हो तो आपको एक सवाल पूछने का discipline होना चाहिए वो सवाल ये हैं कि एक share सस्ता क्यों लग रहा है या फिर एक share महेंगा क्यों लग रहा है आगे बढ़ने से पहले हमें उन कंपनियों के बारे में बात कर लेनी चाहिए जिनकी market to book ratio 1 के आसपास पहुंचती है या फिर उससे नीचे चली जाती है एक बार ratio अगर एक से नीचे चली गई तो कंपनी की book value market value से ज़ादा हो जाती है दूसरे शब्दों में कहां जाए तो कंपनी के asset बिजनेस से ज़ादा valuable हो जाते है यहीं वो वक्त होता है जब business takeover के लिए सबसे ज़ादा vulnerable होते है और एकदम से गिद्ध दिखने लगते है इस तरह के acquisition के पीछे दो में से एक motivation होता है या तो acquire करने वाले के पास company को दुबारा से build करने की strategy होती है या फिर वो इस business को तोड़ कर इसके assets को बेचना चाहता है अगर takeover नहीं होता तो भी assets stripping हो सकती है यानि कि assets को बेचा जा सकता है क्योंकि company को cash के लिए assets बेचने की ज़रूरत पढ़ सकती है जब एक business की market to book ratio consistently एक से नीचे रहती है तो ये एक इशारा होता है कि business fail हो सकता है जैसा कि हमेशा होता आ रहा है share की dealing की सारी बातचीत future की expectation के उपर जाकर टिक जाती है अगर आपको ऐसी company मिलती है जिसकी market to book ratio एक के आसपास है या एक से नीचे है तो अगर एक business मामले को बदल सकता है तो आपके पास शानदार capital gain की opportunity होती है या फिर इसे premium पर यानि ज़्यादा price पर खरीदा जा सकता है अगर business और नीचे चला जाता है तो आपके लिए काफी बड़ा नुकसान हो सकता है और ट्रेडिंग रुख भी सकती है ये बात तो जाहिर हो जानी चाहिए कि shares की reward stage थुड़ी पेचीदा है पिछले chapter में हम return on equity से introduce होए थे जिससे पता चला था कि पास में shareholders fund कैसे manage हो रहे थे इस chapter में हम discuss कर रहे है market to book ratio ये हमें focus करवाता है कि shareholders fund से future में कितनी effectively manage होने की expectation रखी जा सकती है आपके फैसला लेने की process में मदद करने के लिए मैंने एक analytical device बनाया है इसका नाम है value matrix ये इन दो measure को एक साथ लाकर company के trading potential की एक तस्वीर बनाता है ये past में अचीव हो चुके return को future के anticipated return से link करता है return on equity और market to book ratio से एक graph बनता है जो इन दोनों के relationship को दिखाता है और फिर हमें अलग-अलग quadrants मिलता है इसको सरल भाषा में समझाय जाए तो हमारे पास 4 combination बनेंगे ये 4 combinations return on equity और market to book ratio के high और low होने के हिजाब से होंगे ये 4 combinations कुछ इस तरह से बनेंगे नमबर एक high market to book ratio high return on equity नमबर दो high market to book ratio low return on equity नमबर तीन low market to book ratio high return on equity नमबर चार low market to book ratio low return on equity अब इन चारों चीजों को हम जब एक graph में डालते हैं तो हमें matrix मिलती है याने के return on equity और market to book ratio के बीच में जो रिष्टा बनेगा वो इन 4 combinations में से एक होगा इस matrix में आगे बढ़ने से पहले हमें ये समझना होगा कि जब return on equity high या low होती है तब उसका मतलब क्या होता है और जब market to book ratio high या low होती है तो उसका मतलब क्या होता है हम जानते हैं कि जब market to book ratio एक से कम होती है तो एक इशारा मिलता है कि company से हमारी उम्मीद है कि company market rate से कम return डिलिवर करेगे वहीं दूसरी तरफ जब ये value 1 से उपर होती है तो हम ये उम्मीद करते हैं कि company market के average से उपर के return डिलिवर करें तो इन चार combination के purpose के लिए हम ये मान लेंगे कि market to book ratio में value 1 या उससे कम है और high के अंदर ये value 1 से ज़ादा है अब हम चलते हैं return on equity के तरफ हमने पिछले chapter के अंदर देखा था कि ज़ादा तर company एक ऐसा rate of return demand करती है जो long term cash deposit के return से कम से कम दुगना हो हम इसी logic को follow करते हुए इस बात पर पहुचे थे कि 10% साल से कम का return low return on equity माना जाता है तो जब हम value matrix बना रहे हैं तो हम 10% return on equity को break point मान के चलते हैं यानि कि अगर rate of return 10% से कम है तो इसे low कहा जाएगा और 10% से ज़्यादा है तो high आपके हिसाब से stock exchanges के लिए जो भी break point सही लग रहा हो आप उसके हिसाब से adjust कर सकते हैं लेकिन matrix के बागी principle नहीं बदलेंगे जैसे ही आपने इन दोनों measures के लिए break points को define कर लिया है तो किसी भी company को इन चारो combinations में से एक में रखा जा सकता है अब हम इन चारो combinations को एक एक करके समझेंगे पहले combination याने की high market to book ratio, high return on equity यह हमें बताता है कि company में shareholders funds के उपर healthy rate of return दे रही थी और उसका share price भी high है और future में भी ऐसा ही चलता रहेगा यह वो company होती है जो अच्छे तरीके से establish हो चुकी है यह भरोसे मंद है और यह company वो investor चुनते हैं जो future में share price की ठीक ठाक growth चाहते है और उसके साथ ठीक ठाक dividend आ जाए यह combination खास तोर पर growth investors को अपनी तरफ खीचता है इस combination में आने वाली company को मैं कहता हूँ shining stars अब चलते हैं दूसरे combination पर यानि कि high market to book ratio low return on equity यह combination हमें बताता है कि company past में shareholders funds के उपर एक healthy rate of return नहीं दे पा रही थे लेकिन इसका price कह रहा है कि future में इसकी performance बहतर होगी यह company आप पहले combination की मुकाबले में थोड़ी ज्यादा risky कमपनियां होती है लेकिन अगर market में इनकी full potential को अभी तक recognize नहीं किया है तो यह capital gain के लिए शांदार opportunity दे सकती है मैं इनको कहता हूँ rising stars अब बात करते हैं तीसरे combination की याने की low market to book ratio high return on equity यह हमें बताता है कि company past में shareholders funds पर एक healthy rate of return दे रही थे लेकिन company के share price के साथ यह expectation है कि future में performance गिर सकती है अगर market गलत होती है तो यह company आज शांदार capital gain दे सकती है यानि यह दूसरे combination से भी जादा risk है अगर आप यह company आज खरीद रहे हैं तो आप इस नजरिये से खरीद रहे हैं कि market में इनको लेकर अभी जो भी sentiment है वो misguided है इनको मैं कहता हूँ falling stars अब आता है हमारा चौथा combination यहने कि low market to book ratio low return on equity यह combination हमें बताता है कि company past में shareholders पर एक healthy return नहीं दे पा रही थी और share के price भी suggest कर रहे हैं कि आने वाले future में situation में किसी भी तरह के कोई बदलाव की उमीद नहीं की जा रही है अगर market गलत होती है तो यह company कभी कभी बहुत शानदा return दे सकती हैं लेकिन चारों में यही company सबसे जादा risk वाली भी होती है इस तरह की company ओमें investor अकसर recovery stock डोण रहे होते हैं यहने कि वो business जो मौझूदा हालात में तो struggle कर रहे हैं लेकिन उनके अंदर पूरा मामला पलट देने की काबिलियत है यह जो combination है यह value investor को अपनी तरफ खीचता है मैं इन्हें कहता हूँ space dust पिछले chapter में हमने देखा कि annual report से return on equity निकालना कितना आसान है इस chapter में हमने देखा कि share के current price को book value पर share के साथ combine करने पर हम जान सकते हैं कि company की market to book ratio क्या है यह calculation मिंटों में हो जानी चाहिए लेकिन अगर आपको यह महनत वाला काम लग रहा है तो ऐसी बहुत सारी investment website है जो अपने report में return on equity और market to book ratio दे देती हैं जैसे कि investing insight इस chapter के सारे measures की एक summary दे देती हैं और यह information London stock exchanges पर list हुई हर एक major company के बारे में होती हैं और यह भी बताती हैं कि company किस combination की है या फिर किस quadrant में आ रही है quadrant से घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको चारों combination समझ में आ चुके हैं तो इनको graph पर डालने से आपको समझ में आ जाएगा कि quadrant क्या है हमने पिछले chapter में note किया था कि ये website हर company के लिए return on equity का flow chart भी देती हैं अब हम एक ऐसी situation तक पहुँच गये हैं जहां हम 6R approach की reward वाली stage को थोड़ा structure कर सकते हैं stage 1 पर potential investment opportunity को पहचानने के बाद आपको एक return on equity का flow chart बनाना है और देखते हैं interest cover और dividend cover ताकि ये पता चल सके कि business कितने अच्छे तरीके से manage हो पा रहा है अगर आप management से खुश है तो आपको देखना है कि ये value matrix के किस combination में आता है अगर ये combination उस तरह की opportunity से mail खाता है जो आप ढूंड रहे है तो आपको अपनी forecasted market to book ratio को market की book ratio के साथ compare करना है तकि आप share की कीमत को assess कर सके ऐसा करने से आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये opportunity को और आगे pursue करना worth है या नहीं stage 3 पर जाने से पहले एक आखरी बात tax से आपके return पे जो असर पड़ेगा उसको हमेशा consider कीजे ये अलग-अलग देश में अलग-अलग हो सकता है लेकिन ये मत भूलिए कि हर डॉलर जो government receive करती है वो डॉलर आपने खाया होता है चेक कीजिए कि कोई tax efficient या tax free investment अवेलिबल है या नहीं जैसे की बहुत सारे देशों में retirement के लिए fund बनाने से tax break मिल सकते हैं और आपको share जैसी financial securities में directly invest करने का मौका भी मिलता है stage 3, risk shares के साथ 2 main risk जुड़े होता है capital loss, income loss capital loss तब होता है जब shares की value गिर जाती है जिसकी वज़े से आपकी investment का कुछ हिस्सा या फिर पूरी की पूरी investment खत्म हो जाती है आपकी income का loss तब होगा जब dividend की guarantee नहीं होगी जिनको share market के बारे में जानकारी नहीं है उनको ये पता चलने के बाद ऐसा लग सकता है कि ये एक बहुत risky business है लेकिन उसके बावजूद भी रोजाना इसमें हजारो करोड डॉलर इन्वेस्ट किये जाते हैं और ये जितना risk की दिखता है उतना है नहीं बलकि इस risk को कम करने के तीन तरीके हैं long term सूचिए, diversify कीजिए, company के fundamentals को समझिए जब shares को long term investment की तरह देखते हैं तो आप risk कम कर सकते हैं इस simple तरीके से short term में होने वाले price fluctuation का असर कम हो जाता है इसको और बैतर समझने के लिए एक company के share की price को कुछ सालों के दौरान देखते हैं मान लीजे, एक share है X और हम इसको 2 साल के वक्त में देख रहे हैं यानि कि 24 महीन है अब ऐसा तो नहीं होने वाला कि ये बिल्कुल सीधी लाइन में चलेगा मान लीजे कि ये 2 साल 2020 और 21 थे तो 2020 में ये share 10 डॉलर का था फिर मार्च तक आते आते 8 डॉलर हो गया अगस्त में 15 डॉलर तक पहुचा सितंबर में एकदम से 12 और साल के अंत तक किया 17 डॉलर 2021 में ये और भी तेजी से उपर नीचे हुआ फरवरी में आते आते ये share 30 डॉलर पहुच गया अपरेल में एकदम से गिरा और 20 पर रुका फिर उसने उपर जाना शुरू किया और सितंबर तक ये 28 डॉलर तक पहुच गया और उसके बाद साल के अंत में ये वापस से आकर 25 डॉलर पर रुक गया अब आप इस बात को समझ सकते हैं कि एक share की price वक्त के हिसाब से कितनी volatile हो सकती हैं इस share के price बढ़ तो उपर ही रहे हैं लेकिन बीच बीच में ये नीचे आकर fluctuate भी होते हैं ये जो short term fluctuations हुई है ये उन खबरों का नतीजा हैं जिनकी वज़ाए से company की future expectation के उपर असर पड़ सकता है अगर ऐसी खबरे काफी मात्रा में आ जाए तो ये share के price पर असर डालेंगे हो सकता है ये खबरे अफवास से जादा कुछ ना हो लेकिन असर तो पड़े गाई अभी उपर जाने का trend यानि कि ये long term trend जो है ये company के fundamental और wealth create करने की काबिलियत के दम पर बनता है साफ तोर पर नजर आ सकता है कि short term price की volatility में पैसा बनाने की opportunities है लेकिन जब बात success और failure की होती है तो सारा मामला market के mood पर आकर टिक जाता है यानि कि market के mood को कितने अच्छे तरीके से sense कर सकते है और ये काम बहुत जादा मुश्किल है हम यहाँ पर acceptable limit में risk को maintain करने की कोशिश कर रहे है और ऐसा करपाने का एक तरीका है long term पर अपना attention focus कर देना जब आप इस approach का adopt कर रहे होते हैं तो जिस share पर आप hold कर रहे हैं वो अगर आज गिर जाता है तो किसे फर्क पड़ता है आप खाओ पीओ आराम करो यहाँ matter करता है कि एक साल के वक्त में share price से आपकी क्या उम्मीद है long term thinking के साथ जुड़ा हुआ एक factor है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए यह factor है खरीद का timing अगर आप निशित करना चाहते हैं कि आप सबसे अच्छे price पर खरीद रहे हैं तो आपको यह समझने से मदद मिलेगी कि share के price long term trend में उपर नीचे यहने की fluctuate क्यों होते हैं इस share के universal truth पर मुझे लगता है कि सस्ता खरीदो और महेंगा बेचो यह logical भी है अगर आपको shares में पैसा बनाना है तो जाहिर सी बात है कि आप चाहेंगे आपने जितनी कीमत उनके चुकाई है उससे ज़ादा दाम आपको मिले असल जिंदगी यह कहती हैं कि बहुत सारे investors बिलकुल इसका उल्टा करते है जब market उपर जा रहे होती है और market में optimism होता है तो shares की कीमत हाए होती है क्योंकि बहुत सारे लोग खरीद रहे होते है यह लालच वाला phase होता है इस phase में investors मान लेते हैं कि companyya कुछ गलत नहीं कर सकते वो return को हर साल के साथ बढ़ते हुए देखते हैं और इस कटे हुए cake में अपना हिस्सा चाहते हैं तो वो share खरीदने के लिए दौड पड़ते हैं और ऐसा करने से वो price को उपर ले जाते हैं जब market depressed होती है तो share की कीमत कम होती है क्योंकि बहुत सारे लोग share को बेचना चाहते हैं ये डरवाला phase है यहाँ पर investors को तुरंट आने वाले future में तबाही ही दिख रही होती है वो अपने shares को बेचने के लिए उताव ले हो जाते हैं और ऐसा करते हुए वो shares की कीमतों को नीचे ले आते हैं ये लालाज और डरवाला जो phase है ये highlight करता है कि share performance सिर्फ discipline वर्सिस emotion है जब market depressed होती है तो बहुत सारे लोग बेचना चाहते है जब market उपर होती है तो बहुत सारे लोग खरीदना चाहते है इससे ये बात निकल के आती है कि एक average इंसान महेंगा खरीदना और सस्ता बेचता है और उसके बाद जब नुकसान होता है तो वो चौक पढ़ते हैं और ये क्या हुआ ऐसा क्यों करना है ऐसा तब होता है जब भीड इगटा होती है और panic का माहौल बन जाता है ऐसे माहौल में डर और लालच discipline को replace कर देते हैं अगर आप history देखेंगे तो ये बार-बार लगातार होता ही आ रहा है और लोग हमेशा ये कहते हैं कि इस बार ही अलग है इसलिए मैं एक चीज और कहता हूँ अगर आप भीड के पीछे-पीछे चल रहे हैं तो गड़ा खोदने के लिए कुछ ले लीजे हैं लेकिन एक और principle भी है जो कहता है आपको आपके emotions का उल्टा करना चाहिए इसको contrarian investing कहा जाता है जब market depressed हो तब आपको share खरीदनी चाहिए क्योंकि यही वो वक्त है जब share की कीमत कम होगी और जब market में जशन हो रहा हो तब आपको बीच देना चाहिए क्योंकि इस वक्त कीमत high होगी अगर आप long term के लिए invest कर रहे हैं और आपको अपने return maximize करने हैं तो डर के माहौल में share खरीदना share खरीदने का सबसे अच्छा वक्त है क्योंकि इस वक्त ये सस्ते होंगे सस्ते का मतलब ये नहीं कि 100 डॉलर का माल 10 में मिलेगा ये relatively सस्ते होंगे यानि कि अगर कोई चीज 100 डॉलर की है तो डर के माहौल की वज़ह से आपको 80 की मिल सकती है इसका ये मतलब नहीं है कि आपको लालच वाले फेज के दौरान share नहीं खरीदनी है आप खरीद सकते हैं लेकिन थोड़ा साफदानी से इस बात का ध्यान रखिए कि मार्केट का टॉप और बॉटम देख पाना बहुत ही ज़ादा मुश्किल है तो ऐसा करने की कोशिश मत कीजिए इसकी जगा आसान काम ये होगा कि आप देखे मार्केट डर के महल में कब है और मार्केट लालच वाले फेज में कब है इससे आपको साइन्स मिलेंगे कि शेर जनरली ओवरप्राइस्ट है या फिर अंडरप्राइस्ट लगाना बहुत जादा रिस्क वाला काम है क्योंकि फिर तो इसे एक कमपनी के भविश्य पर ही है आपका सब कुश्टिका हुआ है इसके मुकाबले एक कम रिस्की स्ट्रेजी ये होगी कि आप हजार हजार डॉलर को दस अलग-अलग कमपनीों में इन्वेस्ट करे अगर इन्वेस्ट से एक कमपनी आपकी इन्वेस्ट्मेंट के लिए खतरनाक साबित होती है तो बाकिया आपकी दौलत को बढ़ा भी सकती है तो आप एक कमपनी की जगह अलग-अलग कंपणियों में इन्वेस्ट करके अपने रिस्क को कम कर सकते हैं वही अगर आप अलग-अलग कंपणियों के साथ अलग-अलग इंडस्ट्री में भी इन्वेस्ट कर देते हैं तो आप इस रिस्क को और कम कर देते हैं लेकिन आप बहुत ज़ादा डायवर्सिफिकेशन नहीं करना चाहते हैं। अकसर कहा चाहता है कि बहुत ज़ादा डायवर्सिफिकेशन तभी सही होती हैं। जब इन्वेस्टर्स को बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता कि वो क्या कर रहे हैं। आपको लग सकता है कि डाइवर्सिफिकेशन की वज़ा से रिस्क कम हो गया है, लिकिन ये हाई रिटर्न के ओपोचुनिटी को भी कम कर देता है। इन्वेस्टिंग की आठ रहती हैं, कि ओपोचुनिटी जैसे ही आपको दिखे, उसे एक्स्प्रोइट कर दें। अगर आप अपनी इन्वेस्ट्मेंट को सैंकडो कमपनियों में बाट देते हैं और उनमें से कुछ कमपनी बहुत शांदार निकल कर आती हैं, तो उस शांदार रिजल्ट का आपके पोर्टफोलियों पर जो असर पड़ेगा, वो ना के वराबर होगा। तो डाइवर्सिपाइ कीजिए लेकिन अती मत कीजिए, एक ठीक ठीक साइज का पोर्टफोलियों 20-30 कमपनियों का होना चाहिए, रिस्क कम करने का एक और तरीका हैं कि आप बिजनेस को समझ ले, और ये समझने की कोशिश करी कि ये बिजनेस पैसा कैसे बनाता है, रिटर् साथ ही इसके future plans भी, साथ ही relevant खबरें पड़िये, ये steps आपको एक कमपनी की ट्रेडिंग की काबिलियत को समझने के लिए बहतर बनाने में मदद कर सकते हैं, क्या एक कमपनी के पास अच्छा business model है, जिस market में बिजनेस ओपरेट कर रहा है, उस market को चेक कीजिए, एक कमपनी उतनी ही अच्छी होती है, जितनी अच्छी वो market जिसमें वो सर्फ कर रही होती है, आपको क्या लगता है, दस साल के बाद भी ये कमपनी ट्रेड कर रही होगे, इसकी potential कमजोरी और ताकत क्या है, क्या इसकी management team अच्छे से काम कर पा रही है, इसकी management team profit बनाने की process को कितने अ जादा chances हैं कि आप एक बहतर investment का decision ले पाएंगे, आपको एक और point note कर लेना चाहिए, कि आपके investment के style से आपकी risk पर असर पड़ेगा, value investor अक्सर ये दावा करते हैं कि उनके पास safety का बहुत बड़ा margin इसलिए होता है, क्योंकि जिन shares को वो खरीद रहे हैं, वो पहले से ही खर जादा आसर नहीं पड़ता है, लेकिन ये अच्छी खबरों के लिए बहुत positive तरीके से response करते हैं, वहीं दूसरी तरफ, growth वाले stock में पहले से ही high expectation जुड़ी होई होती हैं, तो किसी भी तरफ की disappointment उन पर गहरा आसर डाल सकती हैं, इस argument के लिए growth investor कहते हैं कि value investors small और medium size वाली कमपनियों की तरफ attracted होते हैं, और ये कमपनिया कम liquid ज्यादा risky और ज्यादा volatile हो सकती हैं, सारी बात इस पर आ जाती हैं कि आप किस चीज के साथ ज्यादा comfortable हैं, अगर आपको अच्छे भरोसेवन return चाहिए, और आपको बहुत शांदार gains हासिल करने से कोई मतलब नहीं है, त जैसा कि wealth create करने वाली assets के साथ करते आ रहे हैं, हम shares की potential investment को assist करने के लिए तीन और factor को address करेंगे, liquidity, term और capital, ज्यादा तर share जरूरत पढ़ने पर बेची जा सकती हैं, तो liquidity बहुत बड़ा issue नहीं होता, लेकिन इस बात पर ध्यान रखिए कि sale की timing की वज़ा से आपके profit या loss के उपर असर पढ़ सकता है, अब हम चलते हैं term की तरफ, हम ये देख चुके हैं कि risk को कम करने का एक तरीका है long term सोचना, और share price में short term fluctuation से distract नहीं होना है, ये वो stage भी है जहां आपको long term objective तै कर लेने चाहिए, दूसरे शब्दों में आपको फैसला लेना चाहिए, कि आप valid नहीं है, आपने जो long term valuation का target shares के लिए रखा था, वो target हासिल हो चुका है, कोई बहतर चीज आचुकी है, कभी कभी जब मैं share खरीदने जाता हूँ, तो मेरे पास एक खास objective होता है, capital gain हासिल करना, इस situation में मैं एक long term valuation का target रखता हूँ, जैसे कि अगर मैंने 10 डॉलर के share खरी 15 डॉलर का price चुएगा, मैं इसे बेच दूँगा, यहाँ पर कोई भी emotion नहीं है, हम यह नहीं सोच रही कि share की कीमत और आगे बढ़ सकती है या नहीं, मैंने अपना objective हासिल कर लिया है, और यही matter करता है, मैं ऐसे बहुत सारे investors से मिलता हूँ, जो capital gain के लिए shares खरीदते हैं, और shares को बढ़ता हुआ देखते हैं, और shares को बेचने से इसलिए मना कर देते हैं, क्योंकि share के price और भी उपर जाने की possibility होती है, लेकिन उसके बाद वो इसे नीचे आते हुए ही देखते हैं, मैं अकसर एक बात कहता हूँ, कई बार एक सफल investor की निशानी बहुत जल्दी सकते हैं, यहां जो चीज relevant होती है, वो है dealing का charge और वो fees जो आपको हर बार खरीदते और बेचते वक्त देनी होती हैं, मान लीजे कि अगर आपसे हर transaction के लिए 10 डॉलर्स लिए जा रहे हैं, तो इसका मतलब है, जब आप एक share को खरीदेंगे, तब भी 10 डॉलर देंगे, और जब आप उन्हें बेचेंगे तब भी, याने की total $20, इस तरह की situation के अंदर आप $100 के share नहीं करीदना चाहेंगे, क्योंकि 20% तो सिर्फ trading की fees खा जाएगी, personally मैं अपनी trading की fees को investment के लिए एक percentage तक ही limit करके रखना पसंद करता हूँ, तो इस situation के अंदर में कम से कम $2000 की investment यह आपके उपर हैं कि आप कितनी trading fees देते हुए खुश रहते हैं, बस इस बात का ध्यान रखिए कि हर एक डॉलर जो आप fees के अंदर दे रहे हैं, वो डॉलर आप invest नहीं कर पा रहे हैं Share dealing anticipation पर चलते हैं, एक अच्छा footballer वो होता है जो ball जहां पर जिस वक्त हैं, वहां जाने की जगा, उस जगा जाए जहां ball होने वाली है इसी तरीके से आपको share में इस हिसाब से invest नहीं करना चाहिए, कि वो अभी कैसा perform कर रहे हैं बलकि आपको shares में इस हिसाब से invest करना चाहिए, कि आपको क्या लगता हैं, ये future में कैसा करेंगे जब आप 6R approach में review कर रहे हैं, तो पहले 4 stage के results को review करते हुए, इन चीजों का ध्यान रखे Market का generally mood कैसा है, stock market के index भढ़ रहे हैं या नीचे जा रहे हैं Market एक company के prospects के बारे में क्या महसूस करती हैं, शेर का price अपने 52 weeks के high या 52 week low के आसपास हैं Yield और PE कैसी नजर आ रहे हैं, company अपनी profit बनाने की process को कितने अच्छे तरीके से manage कर पा रहे हैं, interest cover और dividend cover कितना है आपकी future trading को लेकर जो anticipation है, उसके बारे में market to book ratio क्या बता रहे हैं Company value metrics के कौन से combination का हिस्सा है, forecasted market to book ratio, current market to book ratio से compare करने पर क्या बता रहे हैं Company के trading prospect से जुड़ी हुई कोई भी, किसी भी तरह की खबर तो नहीं आई अगर आप एक value investor है, तो आपको ये share undervalued क्यों लग रहा है अगर आप एक growth investor है, तो आपको क्यों लगता है कि company में अभी और grow करने का potential है क्या आप long term invest करने के लिए तयार है economy long term cycle के कौन सा हिस्से में क्या ये share purchase diversified portfolio का हिस्सा बनेगी ये सारी मुद्धे address करने के बाद भी अगर आपको लगता है कि share एक अच्छी investment opportunity है सिर्फ तब ही आपको अपने cash से अलग होना चाहिए तो आप एक share dealing का account कैसे खोलेंगे ये एक बहुत सीधी सीधी process है जादा तर bank आपको एक ऐसी share dealing की service देते हैं जिनमें आप सिर्फ execution कर सकते हैं इसके जरीए वो आपके लिए आपके बिना किसी advice के shares खरीदेंगे और बेचेंगे साथ ही बहुत सारी online share dealing services भी है एक service देने वाला मिलने के बाद आपसे एक bank account नॉमिनेट करने के लिए कहा जाएगा जो आपके share dealing के account के साथ जुड़ा हुआ होगा share खरीदने के लिए आपको अपने bank account से fund निकाल कर share dealing वाले account में डालने होंगे जब आप share भेजेंगे तब आप पैसे निकाल कर अपने bank account में डाल सकते हैं जो भी company आपको trading का account दे रही होगी वो आपकी share holding को electronically maintain कर रही होगे और आप अपने account पर किसी भी वक्त online जाकर देख सकते हैं कि आपने कौन से share hold कर रखे हैं आपने उनके लिए कितने पैसे दिये हैं आपका profit कितना है, आपका loss कितना है, आपको कितना dividend मिल रहा है और ऐसे ही सारी information आपको मिल जाएगी इधर उधर option देखने के लिए भी तयार रही है खास तोर पर जब आप एक service provider को चुन रहे हो तो fees के उपर नजर रखे क्योंकि ये fees एक provider से दूसरे provider तक बहुत जादा अलग हो सकती है खरीदने और बेशने पर fees के साथ-साथ कुछ brokers, monthly और quarterly fees भी चार्ज करते है जिन लोगों को technology नहीं पसंद है उनके लिए telephone के द्वारा share dealing की service भी available है लेकिन इसके साथ जुड़ी हुई trading fees थोड़ी सी ज़्यादा महेंगी होती है Stage 6, revisit Fact इकटे कर लेना बहुत आसान है लेकिन इन facts का सामना कर पाना फुड़ा मुश्किल हो सकता है अपने portfolio को regularly review कीजिए ज्यादा तर लोगों के लिए महिने में एक बार review करना सही रहता है और market जो कह रही है वो सुनने के लिए तयार रही है आप शायद एक company में इसलिए invest कर रहे हो क्योंकि आपको लग रहा हो आप बाकियों से ज़्यादा बहतर जानते है लेकिन अगर share का price नीचे गिरता जा रहा है तो हो सकता है market को कुछ ऐसा पता हो जो आपको नहीं पता लॉस से डरिये मत ये shares में invest करने का हिस्सा है अगर आपके share आपकी उमीद के हिसाब से परफॉर्म नहीं कर रहे है तो अपना पैसा दूसरे share में लगाने के लिए तयार रही है एसी companies identify कीजिए जो आपके interest की हो इस company को 52 week high और low yield और PE के context examine कीजिए एक return on equity flow chart बनाई है return on equity, gearing, asset turnover और profit margin निकालिए interest cover और dividend cover चेक कीजिए news articles पढ़िए market to book ratio देखे value metrics के combination देखे और देखे कि क्या share का price undervalued है या overvalued लग रहा है risk, long term सोचे अलग-अलग shares में investment कीजिए ध्यान रखिए आप जिस business में invest कर रहे हैं आप उसे समझते हैं research liquidity, term और capital consider कीजिए एक exit strategy बनाइए और देखे कि आप किन हालातों में बेचेंगे review क्या ये shares आपकी जरूरत के हिसाब से है revisit साफधान रहिए अपने shares को regularly review कीजिए अगर वो आपकी उमीद के हिसाब से perform नहीं कर रहे हैं तो action लेने के लिए तयार रही है property को एक बहुत सीधी सीधी investment की तरह देखा जाता है इसलिए लोग गलती से ये भी समझ लेते हैं कि बहुत कुछ जानने की जरूरत नहीं है property समझने में इतनी आसान है investment के साथ सबसे बड़ी दिक्कत ही यही है लोग इसे जरूरत से ज़ादा simplify कर देते हैं ये बात सच है कि property में invest करके अच्छा कासा पैसा बनाया जा सकता है और ये मुश्किल भी नहीं है बशर्ते आपको पता हो कि आप क्या कर रहे हैं बतकिस्मती से आप बहुत भारी नुकसान भी उठा सकते हैं अच्छे घर से experience वाले property investor भी कभी-कभी अपनी दौलत को तेजी से दीमक लगता हुआ देखते हैं property का main attraction ये है कि इसमें मिलने वाले potential reward savings account से कहीं जादा होते हैं इसमें reward इतनी जादा होती है कि चारो wealth बनाने वाली assets में से सबसे जादा potential reward ओफर करता है लेकिन एक कीमत पर shares में आपकी investment को diversify करनी की बहुत सारी opportunities होती है company में भी diversify कर सकते हैं और sectors में भी property एक ऐसी चीज है जो एक single asset के अंदर बहुत भारी investment मांगती है अगर आप बहुत सारी properties में भी invest कर देते हैं तो भी आप wealth बनाने के लिए एक ही sector की performance पर depend हो जाते हैं अगर property की market crash हो जाती है जो बहुत बार हुई भी है ऐसा होने से होने वाला नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है तो इसमें बिलकुल भी चौंकने की जरूरत नहीं है कि आपको अपना पैसा लगाने से पहले ही सारी मेहनत करनी पड़ेगी अगर आपको पैसा लेने के बाद पता चलता है कि आपने गलट decision लिया है तो उसे ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा याने की successful property investment planning के ओपर निर्भर करती है जैसा कि हम बाकी investment opportunities के साथ कर रहे थे यहां भी six hour approach लगाई जा सकती है सबसे पहले इसकी पहली stage recognize की बात करते है दो तरीकों से property में invest हुआ पैसा ग्रो करता है पहला property की value बढ़ सकती है दूसरा property को किराय पर चड़ा कर आप rent के जरीए income generate कर सकते है सबसे पहला challenge तो यही आता है कि आप अपने पैसे को कैसे grow करना चाहते है दूसरे शब्दों में आप इस market में किस तरह के participant बनना चाहते है इसी से पता चलेगा कि property में invest करने के लिए आपकी approach क्या होगी अगर आप एक property trade या फिर property developer बनना चाहते है तो आप बेचने के लिए खरीदने वाली approach से पैसा बनाएंगे वहीं दूसरी तरफ अगर आप एक landlord बनना चाहते है तो आप rent के लिए खरीदने वाली approach बनाएंगे आपको ये भी फैसला लेना होगा कि आप किस तरह की property में invest करना चाहते हैं इसके लिए आपके पास दो option है पहला residential property दूसरा commercial property यहां बात आती है कि आप किन को अपना customer बनाना चाहते हैं residential property के साथ deal करते वक्त आप property आम लोगों को बेच रहे होंगे या rent कर रहे होंगे दूसरी तरफ commercial property में आपके customer business होंगे वैसे तो लगभग दोनों properties एक जैसी हैं लेकिन इनमें दो fundamental फर्क भी होंगे सबसे पहला है price commercial property बहुत ज़्यादा महंगी होती है और ऐसा अकसर इसली होता है क्योंकि वो size में काफी बड़ी होती है अगर आप landlord बनना चाहते हैं तो किरायदारी का मसला भी है commercial properties में बहुत सालों के लिए किराय पर लेना कोई नई बात नहीं है वही जब residential property की बात होती है तो ये कुछ महिनों के लिए भी हो सकता है लेकिन commercial property में एक बहुत अच्छा फाइदा ये है कि अगर आप landlord है तो आपको एक ज़्यादा predictable income stream मिल सकती है इन दो मसलों को address करने के बाद ही आपको बाहर जाकर आपके हिसाब की investment opportunities तलाशनी चाहिए स्टेज 2 रिवार्ड property investment से जो आप रिवार्ड कमा सकते हैं वो इस बात पर depend करता है कि आप कौन से approach अपना रहे हैं हम बेचने के लिए खरीदने वाली approach से शुरू करते हैं basics को समझना बहुत आसान है आपको चाहिए कि आप कम कीमत पर खरीदें और ज़ादा कीमत पर बेचें ताकि आपके पास अच्छा खासा profit बचे ये approach सिर्फ capital growth को लेकर हैं क्योंकि इसमें कहीं भी income involved नहीं होती लेकिन जब आप surface से थोड़ा अंदर उतरते हैं तो आपको साफ साफ दिखता है कि ये सुनने में जितना simple लगता है उतना है नहीं इस process को तीन stage के अंदर बाटा जा सकता है पहला खरीदना दूसरा hold करना और तीसरा बेचना हर stage के साथ cost जुड़ी होती है और ये जुड़ी हुई cost आपके potential profit को कम कर देगी तो बेहत ज़रूरी है कि आप इनकी वज़े से performance पर होने वाले असर को अच्छे से समझ ले चाहें आप trader हो या फिर developer ये तीनों stage लागू होंगी ही सबसे ज़्यादा obvious है property को खरीदते हुए उस property का दाम आप trader है या फिर developer ये इसके उपर depend करेगा कि आप कितना पैसा देने के लिए तयार है अगर आप trader है तो आप एक ऐसी property ढूण रहे हैं जो market value से कम में available हो लेकिन एक developer पर market price दे कर एक ऐसी site लेने में ज़्यादा खुश होगा जिसमें future में profit कमा पाने का potential हो purchase price के साथ साथ buying cost में कुछ चीजें और भी है जिनका ख्याल रखना चाहिए जैसे legal fees और tax इसके अलावा holding cost उन खर्चों की बात करती है जो तब आपको उठाने पड़ते हैं जब आप किसी property के मालिक होते हैं एक trader के लिए सबसे बड़ी holding cost होगी mortgage का interest हम यहाँ यह मान के चल रहे हैं कि property खरीदने में loan का इस्तमाल हुआ होगा एक developer को भी इसी cost को जेलना पड़ेगा लेकिन साथी साथ उसे होती है ताकि कोई भी अनहुनी हो तो उसका सामना किया जा सके और साथ ही budget का भी ख्याल रखना चाहिए अगर आप इधर उदर खुले हाथ से पैसे खर्चते रहेंगे तो जब तक आपको पता चलेगा profit का potential गायब हो चुका होगा याद रखिए कि अगर एक बार जब इन cost को पहचान लिया जाता है तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि एक property से buying, holding और selling cost निकालने के बाद कितने profit की उमीद की जा सकती है मान लीजे कि एक property दो लाग डॉलर में खरीदी जा सकती है और इसमें additional cost लगभग 10,000 डॉलर की आएगी आप मान कर चल रहे हैं कि holding cost एक लाग बीस हजार डॉलर की होगी जिसमें एक लाग पांच हजार डॉलर property को रेनोवेट करने के लिए खर्श होगी और 15,000 डॉलर आपने emergency के लिए अलग रखे हुए है anticipated selling price है 4,000,000 डॉलर और इसके साथ 30,000 डॉलर की selling cost भी आएगी तो इन numbers के आधार पर हम पता लगा सकते हैं कि हमारा anticipated profit कितना होगा इसके लिए हमें एक income statement बनानी है जिसमें हमें सिर्फ sales की figure से सारी cost को घटा देना है हमारी sales होगी 4,000,000 की जिसमें से हम property के purchase price 2,000,000 को खटा देंगे साथी साथ property खरीदते हुए जो additional cost लगी थी उसे भी यानि की 10,000 डॉलर और holding cost में renovation cost है 1,50,000 और हमने emergency के लिए 15,000 अलग रखे हुए हैं साथी हमें पता है कि selling cost 30,000 होने वाली है तो हमारे पास anticipated profit बचता है 40,000 डॉलर का एक investor के लिए monetary profit matter नहीं करता बलकि rate of return matter करता है इसको calculate करने के लिए हम profit की figure को invest किये हुए fund की percentage की तरह देख सकते हैं इसका formula कुछ ऐसे बनेगा profit on sale divided by amount invested multiplied by 100 अगर सारी की सारी cost आपको ही देनी है यने की buying cost, holding cost और selling cost तो आपके investment की value आपका total खर्चा हो जाएगा यने की 3,60,000 लेकिन अगर आपको sale के दौरान या उसके बाद एक certain cost ही देनी है तो आप उसे अपने investment की value से निकाल सकते हैं इस example के लिए हम ये मान कर चल रहे हैं कि सारे के सारे खर्चे sale होने से पहले हो रहे हैं इस assumption के आधार पर potential rate of return कुछ इस तरह से निकलेगा हमारा profit on sales है 40,000 और investment है 3,60,000 डॉलर तो rate of return निकलेगा 11% ये property आपको 11% return कमाने का मौका दे रही हैं जो कि ठीक ठाक लग सकता है लेकिन property का reputation है कि वो बहुत शांदार return देती है और 11% उसके आज-पास भी नहीं है एक experienced investor property की तरफ इसलिए खीचा हुआ चला जाता है क्योंकि वो इस return को बहुत ही जादा बहतर बना सकता है अब हम जो चीज देखने जा रहे हैं वो इस chapter का सबसे ज़ादा exciting part है अगर आपके पास savings account है तो अपने rate of return को बढ़ाने का एक तरीका ये है कि आप अपनी savings को debts चुकाने में लगा है लेकिन property के मामले में ये बिलकुल उल्टा काम करता है आप चाहे trader हो, developer हो या फिर एक landlord हो तीनों ही case में debt बढ़ा देने से आपका rate of return बढ़ जाएगा property के investment में debt एक ऐसा है जिसे अलग नहीं किया जा सकता है debt को समझदारी से इस्तमाल कीजे और ये आपके लिए शानदार rate के रास्ते खोल देगा लेकिन अगर आप इसको लापरवाई से इस्तमाल करेंगे तो ये आपकी दौलत लटवा देगा जाधा तर investor property की तरफ इसलिए attracted होते हैं क्योंकि ये माना जाता है कि long term में ये एक अच्छी investment है और property के बढ़ते हुए rate inflation को हरा सकते हैं मान लीजे कि आपकी नजर एक ऐसे घर पर पढ़ती है जो 2,00,00 डॉलर का है और आपको लगता है कि अगले साल तक इसकी value 10 ठका बढ़ जाएगी चीजों को simple रखने के लिए हम मान लेंगे कि इसमें कोई भी additional cost नहीं आने वाली है इस property को खरीदने का intention सिर्फ इतना है कि एक साल के अंदर इसे 2,20,000 में बेचने की उमीद की जा रहे है ऐसा होने पर आपको 20,000 का शांदार profit होगा अब आपने invest करे थे 2,00,00 और आपका profit हो रहा है 20,000 का तो इससे आपका return on investment 10% निकल के आता है इस case में आपका rate of return property के rate बढ़ने के बराबर है इसके बराबर से अगर property की कीमत 10% से बढ़ रही है और inflation 5% है तो बहुत सारे individuals इसको invest करने के लिए एक अच्छा खासा incentive मानेंगे लेकिन जो serious investor होगा वो इस rate of return को बहतर करने के तरीके डूंडेगा मान लीजे के property की कीमत हर साल 10% बढ़ रही है लेकिन आप ज़्यादा कमाना चाहते है तो आप rate of return को कैसे बढ़ा सकते है ये वो मौका है जब आप अपने नए best friend से मिलेंगे debt ये आपके rate of return को बहुत शांदार तरीके से बढ़ा सकता है अब पूरी deal को खुद finance करने की जगा आप फैसला लेते हैं कि आप bank से एक लाख असी हजार का mortgage ले लेंगे अब इसके साथ दिक्कत ये है कि आपको loan के उपर interest देना पड़ता है अगर interest का annual rate 5% है तो आपको उस साल के लिए 9000 डॉलर चुका रहे होंगे इसका मतलब है कि अगर property की value 20,000 से बढ़ती है तो 9,000 की holding cost का भी धान रखना होगा ये cost interest के रूप में bank के पास जाएगी और आपका profit घट कर 11,000 डॉलर का ही हो जाएगा आप सोच रहे होंगे कि पिछले scene के मुकाबले में ये तो बहुत कम है तो ये सब का मतलब क्या है वक्त आ गया है rate of return देखने का ये करने के लिए हमें पहचानना होगा कि आपने इस project में कितने पैसे invest किये है हमें पता है कि bank ने 1,80,000 चुकाने है तो इस हिसाब से आपकी personal investment सिर्फ 20,000 की है इसके साथ ही जब आप ये property को loan करेंगे तो आपको interest के रूप में 9,000 भी देने पड़ेंगे तो अगले 12 मेने के लिए आपका total investment होगा 29,000 अब हमें इतना पता चल गया है तो हम आपके rate of return को निकाल सकते हैं हमारा profit on sale हुआ था 11,000 और total investment है 29,000 की तो इस हिसाब से हमारा rate of return हो गया है 38% बहुत बहुत मुबारक हो अपने rate of interest को 10% से 38% करने के लिए और ऐसा करने के लिए आपको सिर्फ पैसा उधार लेना पड़ा है property से अच्छा खासा पैसा ऐसे निकाला जाता है और यही principle है जिसने property से इतने सारे करोड़ पती बनाए है दूसरी अप्रोच यह है कि property को हम rent पर देने के लिए खरीद रहे है यानि कि हम एक property को इस intention के साथ hold कर रहे हैं कि इससे rental income बनेगे इससे दो potential फायदे होते हैं एक income दूसरी capital growth इसका नतीज़ा यह निकलता है कि बेचने के लिए खरीदने के मुकाबले में यह approach थोड़ी और involved हो जाती है जब आप अपने goals तै कर रहे होंगे तब आपको पहले पेचीदा मुश्किल का सामना करना पड़ेगा आपके पास दो options है सिर्फ income या फिर income और capital growth सिर्फ income वाले option का मतलब है कि आपका objective सिर्फ एक healthy income की stream बनाना है जिसमें अगर capital appreciate हो जाती है तो वो आपका bonus है अगर आप income और capital growth दोनों के दरफ जा रहे हैं तो objective होगा कि property को बेचने से पहले income की एक healthy stream बन सके हम income generation से शुरुआत करेंगे क्योंकि ये हर type के landlord के लिए relevant है एक landlord होने का मतलब है कि आपको हर साल एक positive cash flow generate करना है यानि कि जितने पैसे आपको चुकाने है मिलने वाले पैसे उससे ज्यादा ये ensure करने के लिए property की दुनिया में दो measure exist करते हैं एक gross yield और दूसरा net yield अगर आपको इन दोनों के बीच का फर्क नहीं पता है तो आप यखीन अंद एक गलत जगा पर आ गये हैं तो ऐसा करते हैं पहले इन दोनों के फर्क को समझ लेते हैं gross yield annual rent को market की current value से divide करने पर निकलता है अगर एक property से 32,000 dollar rent के रूप में आ रहे हैं और property की current value 4,000,000 dollar है तो gross yield निकलेगी 8% यनि कि इस property में invest किये हुए हर 100 dollar पर 8 dollar का rent हर साल generate हो रहा है किसी भी property को खरीदने से पहले उसके rental income का अंदाजा लगाने के लिए ये एक शानदार तरीका है आपको simply expected gross yield से property की value को multiply कर देना है मान लिजे कि आप ठीक 5,000,000 की property खरीदने के बारे में सोच रहे हैं और आपको local property agent ने advice कि है कि gross yield 6% के आज़ पास होती है इस valuable information से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि साल का rent कितना होगा अगर 5,000,000 dollar property की value है और expected gross yield 6% है तो estimated rental income 30,000 dollar होगी अलागि अभी आपने property नहीं खरीदी है लेकिन आप पहले से ही ये पता कर चुके हैं कि आपको लगबख 30,000 dollar के आज़ पास की rental income expect करनी चाहिए किसी भी तरह की property को rent के लिए खरीदने के वक्त शुरुआती point ये होना चाहिए और थोड़ी बहुत research से भी आपको ये information बहुत आसानी से मिल जाएगी Insight Investing UK की price movement और gross yield के बारे में regular update देती हैं gross yield हमारे काम की तो हैं लेकिन जब हमें एक rental property की viability को परखना होता है तो ये उतने काम की नहीं रहती property अपना खयाल खुद नहीं रख सकती इसलिए आपको property को maintain करने के लिए कुछ पैसा लगाना पड़ेगा तो इस हिसाब से net yield और ज़्यादा काम की चीज है net yield, gross yield की तरह सिर्फ rental income को consider नहीं करती है बलकि ये operating cost को भी अपनी calculation में शामिल कर लेती है और इसकी वज़ा से property की potential position का अंदाजा लग सकता है ये calculate की जाती है annual rent में से annual operating cost को minus करके और उसके बाद इसको property की value से divide करके इस context में annual operating cost में वो रोस मर्रा के normal खर्च भी आएंगे जो एक rental property के साथ जुड़े होते हैं जैसे कि insurance, rental agency की fees, decoration and maintenance लेकिन एक खर्चा और है जो हमेशा हट जाता है loan का interest interest इस बात से पता चलता है कि आपने property को किस तरह से finance किया है, property कैसे चल रहे हैं इसका उससे कोई लेना देना नहीं है हम अपने example पर वापस चलते हैं जहाँ पर rent 32,000 डॉलर का था और property की कीमत 4,000,000 डॉलर थे मान लीजे कि operating cost 8,000 होगी, तो net yield calculate करने के लिए आपको annual rent में से operating cost माइनस कर देनी है, याने 32,000 में से 8,000 माइनस करने है, तो आपके पास figure आएगी 24,000 डॉलर अब इस 24,000 को 4,000 से divide कर देना है, तो हमारे पास net yield आएगी 6%, याने की property में invest किये गए हर 100 डॉलर पर आपको loan के interest चुकाने से पहले 6 डॉलर का annual profit होगा, अपनी 4,000,000 डॉलर की investment पर आप इस rate of return को anticipate कर सकते हैं अगर कोई additional capital gain होगा तो वो इससे अलग है, अगर आप इस number से खुश हैं, तो investment आपके लायक है हम पहले देख चुके हैं कि उधार पर पैसे लेने से बेचने के लिए खरीदने वाली deal पर rate of return कितने शांदार तरीके से बहतर हो जाता है तो आपको ये जानकर खुशे होगी, कि इसी principle का इस्तमाल करके, आप rent पर देने के लिए खरीदने वाली अप्रोच पर अपने rate of return को बैतर कर सकते हैं इसे example के साथ-साथ चलते हैं, मान लीजे कि आपने इस property को खरीदने के लिए 3,60,000 डॉलर उधार पर लिए और इसके लिए आपको 5 टके का rate of interest लगाएं तो आपको हर साल 18,000 डॉलर्स interest के रूप में देने होंगे इसका मतलब है कि आपने सिफ 40,000 डॉलर ही अपने लगाए है annual rent अभी भी 32,000 है और उसके साथ जुड़ी हुए operating cost भी 8,000 ही है इस case में rate of return निकालने के लिए हमें annual rent में से annual operating cost और annual interest minus करना होगा और उसके बाद उस number को invest किये हुए amount से divide करना होगा इस case में हमारा annual rent है 32,000 annual operating cost है 8,000 और हमने investment की है 40,000 डॉलर्स की तो इस हिसाब से हमारा rate of return बनेगा 15% अब इस property की net yield तो 6% है लेकिन आप 15% का rate of return हासिल कर पा रहे हैं एक बार फिर हमने ये काम पैसे उधार लेकर ही किया है हमें ये note कर लेना चाहिए कि जब rent के लिए खरीदने वाली investment की value को देखते हैं तो उसमें loan interest नहीं जुड़ा होता है ऐसा इसलिए हैं क्योंकि ये साल के दौरान आने वाली rental income से ही दिया जाएगा और इसलिए landlord के लिए ये कोई अलग से financial commitment डिमांड नहीं करती है हमने अभी तक ये देखा है कि जब हमारा objective सिर्फ income generate करने का होता है तो rent करने के लिए property खरीदने को कैसे evaluate करना है लेकिन आप rent के लिए खरीदने वाली market में capital gain की उमीद रखते हुए भी कदम रख सकते हैं एक hybrid deal पर rate of return निकालने के लिए आपको property के annual increase को भी calculation में लेना होगा तो hybrid deal का rate of return कुछ ऐसे calculate होगा कि annual rent में से operating cost और interest minus किया जाएगा और उसमें property का annual जोड दिया जाएगा और इसको invest किये हुए amount से divide कर देंगे मान लीजे कि इस example में property की कीमत हर साल 4% से बढ़ रही है और इसका मतलब यह है कि अगले साल आप उमीद कर सकते हैं कि इस property की value 4 लाग डॉलर से बढ़ कर 4,16,000 डॉलर हो जाएगी तो इसका rate of return पर क्या असर पड़ेगा annual rent 32,000 है operating cost है 8,000, interest 18,000 और property की value बढ़ रही है 16,000 से और अभी भी हमने 40,000 की ही investment की हुई है तो 22,000 को 40,000 से divide करने पर हमारी rate of return निकल कर आती है 55% property के price तो 4% ही बढ़ है और net yield यह भी 6% ही थी लेकिन क्योंकि आपने पैसा उधार पर ले रखा था इसलिए आपका rate of return चलांग मार करके 55% हो गया यह एक शानदार trick है मैं इस बात पर जोर देना चाहूंगा कि यह estimated rate of return है जितने भी साल के लिए आप property को hold करना चाहते हैं उस वक्त में हर साल के लिए calculation होगी क्योंकि property की value हर साल बढ़ेगी जिससे आपके investment की value के उपर असर पड़ेगा annual rental और operating cost भी उपर नीचे हो सकती हैं हालंकि यह किसी को नहीं पता होता कि property के price क्या होने वाले है और हम सब लोग सिर्फ अंदाजाई चाहते हैं तो इस purpose के लिए यह calculation ठीक है एक और मसला है जिसको address करने की जरूरत है खासतोर पर जब आप rent के लिए खरीद रहे हैं अगर आप property के उपर potential capital gain चाहते हैं साथी rental income भी तो एक strategy है जो आपके काम आ सकती है इसका नाम है negative gearing इसको gearing से confuse मत कीजिए simple तोर पर कहा जाए तो negative gearing तब होती है जब rental income loan के interest और operating cost को पूरा करने के लिए काफी नहीं होती इस case में आप हर साल ज़्यादा पैसे दे रहे होंगे लेकिन लोग इस situation में आना ही क्यों चाहेंगे अगर annual rental interest और operating cost से 10,000 डॉलर कम है लेकिन property की value हर साल 20,000 से बढ़ रही है तो आपके पास cash तो कम है लेकिन आपकी wealth बढ़ रही है लेकिन एक positive cash flow होने के मुकाबले में ये strategy बहुत ज़्यादा risk वाली है जो भी लोग negative gearing को अपनाते हैं वो इस बात के उपर speculate कर रहा होता है कि property से मिलने वाले potential capital gain उसके income loss से ज़्यादा होंगे ये high risk तो है लेकिन ये कुछ situation के अंदर काफी useful हो सकता है जैसे कि जब किसे area के property के price दीरे दीरे बढ़ रहे होते हैं लेकिन rent relatively low होता है tax भी आपके rate of return के उपर असर डाल सकते हैं तो जब कभी आप property में invest करने के बारे में सोच रहे हो तब tax के असर को भी check out कर लीजिए आप जिस देश में रह रहे हैं उसके उपर निर्भर करता है कि आपको property खरीदते हुए tax देना पड़े या फिर rent देते हुए या फिर बेशते हुए या फिर तीनों का कोई combination दीसरी stage है risk बाकी investment की जगा property शुरुआत में ही काफी पैसा डिमांड करती हैं इसलिए बेहत जरूरी है कि इससे जुड़े हुए risk को अच्छी तरह से जाचा परखा जाए और उसके बाद ही इसमें पैसा लगाया जाए जब बेशने के लिए खरीदने वाली अप्रोच अपनाई जाती है तो दो risk होते हैं property की कीमत गिर सकती है या फिर cost बढ़ सकती है हो सकता है आप anticipated cost को calculate करने में बहुत अच्छे हो बहुत अच्छे मतलब एकदम रजनी कांत लेकिन आपकी profit बनाने की काबिलियत इसी बात से देखी जाती है कि आपको sales में कितने पैसे मिल रहे है property, market के साथ दिक्कत ये है कि share market की तरह ये भी बहुत उतार-चड़ाव वाली हो सकती है आप चाहे property के trader हो या फिर आप property developer हो ये मसला तो रहे गए लेकिन अगर आप property developer हैं तो ये मसला आपके लिए थोड़ा ज्यादा मसालेदार हो जाएगा क्योंकि property खरीदने और बेशने में एक लंबा time gap होता है जब आप बेशने के लिए खरीदने वाली अप्रोच को अपना आते हैं तो ये main risk उसके साथ जुड़ जाता है लेकिन profit margin को examine करने से इसको manage भी किया जा सकता है इसके लिए हम profit को sales के percentage की तरह देखते हैं यानि कि हमें जो भी profit अपनी property बेशने पर मिलता है अगर हम उसे उस amount से divide कर दें जिस कीमत पर हमने वो property बेची है और फिर उसे 100 से divide कर दें तो हमें उस profit margin की percentage पता लग जाएगी जो हमने उसे खरीदने से लेकर बेशने तक के बीश में कमाई है आईए, last वले example से ही मैं इसे आपको समझाता हूँ जिसमें property की कीमत दो लाग की थी और एक साल के वक्त में उसमें दो लाग बीस हजार के लिए बिखने का potential था इस property को हम एक लाग असी हजार डॉलर के loan से finance कर रहे थे और बचे हुए बीस हजार आप खुद दे रहे थे इसके साथ दिक्कत ये है कि आपको 9000 का interest देना पड़ रहा था जिसकी वज़ा से आपका profit कम होकर 11000 हो जाता है यानि आपकी total investment होती है 29000 और 11000 की profit पर आपका anticipated rate of return हो जाएगा 38% इन सारी बातों को देखते हुए हो सकता है आप अभी उचल के बोल पड़े कि कर दो, कर दो इसी में invest कर दो लेकिन क्या आपने risk के बारे में सोचा है risk का क्या 29000 डॉलर के investment पर 11000 का profit बनाना आएक अच्छी बात लग सकती है लेकिन जब बात आती है risk को जाचने की तो profit margin को देखना हमारी लिए जादा useful है तो 2,00,000 की sales पर 11,000 की profit से profit margin होता है 5.5% ये हमें बताता है कि अगर आपका selling price इन 5.5% से नीचे होता है तो आपका नुकसान हो जाएगा इसकी वज़ा से इस opportunity को कुछ अलग नजरिये से देखने का मौका मिलता है अब आप आगे बढ़ते हैं या नहीं ये बात हो सकने वाले risk पर आकर टिक जाती है profit margin जितना बड़ा होगा उतने ही ज़ादा chances है कि आप ultimately profit बना लेंगे आपके risk को minimize करने के लिए margin काफी है या नहीं ये फैसला इस बात पर निर्भर करता है कि आप एक trader है या फिर developer है एक general principle के तौर पर एक property trader प्रोपर्टी developer के मुकाबले में कम margin accept करने के लिए तयार होगा ऐसा होने के दो reason है उसकी purchase और sale के बीच में वक्त कम होता है और साथ ही किसी भी तरह की development cost इसके साथ नहीं जुड़ी हुए है जब rent के लिए खरीदने के अप्रोच की बात होती है तो तीन ऐसी चीज है जो उपर नीचे हो सकती है और एक profitable income stream बनाने में अर्चन पैदा कर सकती है पहली है उससे किसी income का ना होना दूसरी है उसकी कीमत ना बढ़ना तीसरी है उसके maintenance के खर्चों का बढ़ जाना जब बात आती है income की ऐसे मौके आते हैं जब आप property को rent पर ही ना चढ़ा पाए और अगर आपने चढ़ा दिया हो तो हो सकता है कि किरायदार आपको rent ना दे पा रहे हो जहां तक future में उसकी कीमत बढ़ने की बात है तो ज़रूरी नहीं है कि future में भी उनके दाम बढ़ते ही जाएंगे और तो और annual operating cost जैसे कि rental agency की fees और maintenance का खर्चा ये भी बढ़ सकते हैं आपको इन सारे risk को examine करने के बाद ही ये decide करना है कि ये आपकी investment के बढ़ने पर खत्रा है या नहीं दुख की बात ये हैं कि ऐसा कोई formula तो नहीं है जो आपके लिए ये फैसला ले सके ये सारी चीजें आपके judgment के उपर ही हैं इन risk को manage कर पाने की काबिलेत ही successful landlord को unsuccessful landlord से अलग करती हैं खुशकिस्मती से एक तकनीक है जो कम से कम इन risk को quantify करने में हमारी मदद कर सकती है इसका नाम है sensitivity analysis इसके कई रूप है क्योंकि इसके काम करने के कई तरीके हैं इसका काम ये पता लगाना है कि हमारी investment से जो हमें return मिल रहा है वो कितना है लेकिन ये काम एक ही करती हैं ये देखती हैं कि project का नतीजा लिए गए assumptions के लिए कितने sensitive हैं अब हमें simple और powerful technique की application को इस्तमाल करके देखेंगे अपने उस example पर वापस चलते हैं और उसके लिए 3,60,000 डॉलर उधार ले रहे थे अगर आपको याद हो तो interest था 18,000 annual operating cost थी 8,000 और annual rent का 32,000 तो rent की income में से बाकी सारे खर्चे निकालने के बाद हमारे पास profit बचता है 6,000 अब हम sensitivity analysis का इस्तमाल करके risk को assess करें अगर हम इस property पर होने वाले income में से हर तरह की cost को घटा कर देखें कि profit कितना आता है ये सारी figure estimate है यानि कि अंदाजे है अंदाजे गलत भी हो सकते हैं लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कि एक अंदाजा कितना गलत हो सकता है कि उसके बाद ये property profit नहीं बना पाएगी rental income से शुरू करते हैं focus है 32,000 डॉलर्स इस figure के आधार पर 6,000 डॉलर्स का annual profit anticipate किया गया है इसका मतलब ये भी है कि अगर annual rental income 6,000 से गिर कर 26,000 हो जाता है तो profit 0 हो जाएगा दूसरे शबदों में अगर rental income expectation से 19% कम हो जाती है तो property profitable नहीं रहेगी बिल्कुल यही चीज़ हम operating cost के उपर भी लगा सकते हैं अगर operating cost 8,000 से 6,000 जादा होता है तो profit 0 हो जाता है इसका मतलब है कि operating cost में 75% का increase होगा और आखिर में आता है हमारा interest अगर वो 18,000 डॉलर्स के estimate से 6,000 डॉलर्स जादा होता है तो भी हमारा profit 0 हो जाता है और 18,000 डॉलर्स के हिसाब से 6,000 डॉलर्स का बढ़ना एक 33% की increase है sensitive analysis आपको आपके estimate को challenge करने के लिए कह रही है क्या आप अपने rental income के अंदास पर 19% के हिसाब से कम हो सकते है या operating cost के estimate में 75% से जादा या फिर estimated interest में 33% से जादा इन सारी चीजों को percentage में देखने से ही आपको दिख जाएगा कि इनकी वज़ा से rental income के उपर risk कैसे आ सकता है अगर आप इस opportunity के साथ आगे बढ़ रहे हैं तो आपको इस figure को लेकर बहुत जादा confident होना पड़ेगा इस example में आपके पास 19% margin का error है याने की गलती करने की गुणजाईश 19% है बहुत सारे land not को लग सकता है कि ये उनके comfort zone के अंदर है लेकिन अगर margin का error सिर्फ 4% होता तो आपको आगे बढ़ते वक्त बहुत साथधानी से कदम रखने होंगे एक risk है जिसको इस discussion में शामिल नहीं किया गया है वो ये कि अगर property की value ही गिर गई तो और ये जान बूच के किया गया है अगर आप एक property सिर्फ income generate करने के लिए खरीद रहे हैं तो market के बदला आप तभी relevant होंगे जब वो rent पर असर डाल रहे हो लेकिन ये हो सकता है कि आप सिर्फ कुछी time के लिए इस property से income generate करना चाह रहे हो और आप हमेशा से ही इसे बेचना चाहते हैं अगर ऐसी बात है तो आपको अपना ध्यान capital gain maximize करने की तरफ लेकर जाना होगा लोजिकली अगर आप capital gain maximize करना चाहते हैं तो आपको घर उस वक्त खरीदना है जब उसकी कीमत बेहत कम हो लेकिन market का bottom देख पाना बेहत मुश्किल है लेकिन market कब weak है ये पता लगा पाना आसान है दूसरे शब्दों में जब house price पहले के मुकाबले काफी कम हो गई है बहुत से लोग property से मुँ इसलिए mode लेते हैं क्योंकि उनमें डर होता है कि कीमत और भी तो गिर सकती है इसकी वज़ह से अपने इरादे डगमगाने मत दीजिए ये बात सही है कि ऐसा होने का risk हमेशा ही रहेगा लेकिन property की कीमत में जो गिरावट आती है उससे लड़ने के लिए एक fact काफी है ये आप financial loss तब तक सफर नहीं करते जब तक property को बेचते नहीं property की कीमतों का गिरना उतनी एक बड़ी problem हो ही ये ज़रूरी नहीं है मान लीजे कि आप एक घर खरीदते हैं जिसकी कीमत है 2,00,000 डॉलर लेकिन अगले कुछ सालों में उसकी कीमत गिर के 1,90,000 हो जाती है अगर आप इस stage पर ये घर बेच देते हैं तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा तो हमारा मुद्दा है कि इस घर की कीमत फ्यूचर में बढ़ेगी या नहीं अगर कुछ सालों में इसकी value बढ़कर 2,60,000 हो जाती है तो आप deal के उपर profit बनाएंगे और अगर आपने net yield की calculation ठीक तरीके से की है तो आपको 4 सालों के लिए अच्छी खासी income का मज़ा लेने का मौका भी मिलेगा साथ ही इस पूरी deal के अंत में आपको ठीक ठाक capital gain भी हो जाएगा प्रोपटी की market कई उतार चड़ाव से गुजरती है बड़ी हुई कीमत का दौर भी आता है और गिरी हुई कीमत का भी वही प्रोपटी सालों तक बदलती हुई valuation का मज़ा ले सकती है इसी वज़ा से healthy capital gain हासिल करना timing की ओपर depend करता है अगर आपने सही timing पकड़ ली तो आप खूब दौलत कमा सकते हैं लेकिन अगर आपकी timing सही नहीं है तो नतीजा बहुत खराब हो सकते हैं तो क्या कोई ऐसी signal है जो आपको ये जानने में मदद कर सके हैं कि market boom कर रहे हैं या depressed है जब shares की बात थी तो share price की शुरुवाती assessment के अंदर हम P by E ratio का इस्तमाल कर सकते थे हम share के price को उसकी earnings के हिजाब से देख सकते थे एक high ratio suggest करती थी कि share price बढ़ी आज जाएगा वही दूसरी तरफ एक कम ratio एक नकारात्मग नजरिये की तरफ इशारा करती थी property sector में भी ऐसा ही एक measure है जिसको apply किया जा सकता है ये है house price to earnings ratio इसमें average house price को average earning के साथ रखकर देखा जाता है इसके formula में हम average house price को average earning से divide कर देते हैं अक्सर इस measure को इस्तमाल किया जाता है house price के cyclical nature को explain करने के लिए जब property के price household earning के मुकाबले कम होते हैं तो property आराम से effort की जा सकती हैं नए खरीदार market में कदम रखते हैं और उसके बाद price बढ़ाना शुरू कर देते हैं अब आता है कहानी में twist जो ले जाता है housing bubble की तरफ basic economic theory के मुताबिक जैसे ही सामान और service के price बढ़ते हैं demand गिर जाती हैं जादतर situations के अंदर ऐसा ही होता है लेकिन property में नहीं property में जब price बढ़ते हैं तो demand भी बढ़ जाती हैं घर जितने जादा महेंगे हो जाते हैं उतने ही जादा लोग उन्हें पाना चाते हैं ये behavior एक confusion की वज़े से होता है home owners घर में और investment में फर्क नहीं कर पाते property को सिर्फ एक ऐसी जग़ की तरह नहीं देखा जाता जहाँ पर रहा जाता है इसको दौलत बढ़ानी के एक तरीकी की तरह भी देखा जाता है price जितने उपर जाएंगे property में investment की अपील उतनी ही जादा हो जाएगी आखिर में एक ऐसा point आ जाएगा जहाँ पर housing का price earning के relation में sustainable नहीं रह जाएगा property की कीमत तब तक गिरेगी जब तक house price income के relation में दोबारा से अच्छी value में ना दिखने लगे खरीदार दोबारा से market के अंदर आते हैं और ये cycle दोबारा से शुरू हो जाती है इसलिए house price to earning ratio एक अच्छा indicator है ये बताने के लिए कि market कब depressed है और कब बूम कर रही है आपको ये इस ratio के लिए कभी भी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये internet पर और बहुत सारी investment की publications के अंदर आसानी से available हो जाती है जो basic thumb rule है वो कुछ इस तरीके से है जब house price to earning ratio उसकी long term average के मुकाबले में बहुत ज़ादा नीचे होती है तो market depressed होती है और वहीं दूसरी तरफ अगर ये बहुत ज़ादा ऊपर होगी तो market boom पर होती है ये measure आपको एक चीज नहीं बता सकता कि market कब high point पर पहुँच गई है और कब पलटने वाली है या फिर ये कि bubble कब फूटने वाला है इस discussion का ये मतलब नहीं है कि आप property से पैसे नहीं बना सकते बहुत सारे लोग बनाते हैं और अगर property से आपकी wealth को grow करने के opportunity नहीं मिलती तो ये chapter बेकार होता इसका मतलब ये है कि property को एक अच्छी investment समझने वाले सडक पर चलने वाले आम इंसान और एक property investor के बीश में बहुत फर्क होता है एक property investor प्लानिंग की एहमियत को समझता है एक property investor revenue और cost estimate को बहुत ध्यान से तयार करेगा इसमें estimate के साथ जुड़े हुए risk को भी assess करेगा और उसके बाद भी अगर प्लान अच्छा नहीं लग रहा तो वो deal से पीछे हट जाएगा लेकिन एक इनसान जो ये मान कर चल रहा है कि property अच्छी investment होती है वो इस सब के बाद भी पैसे लगा देगा उसकी गलिती ये होगी कि उसे लगता है property के price सिर्फ उपर ही जा सकते है जो credit crunch आया था उसने सब को याद दिलाया था कि अगर इस तरह की सोच बहुत ज़ादा फैल जाती है तो क्या हो सकता है अब आती है चौथी stage research की जब property में invest करनी की बात आती है तो liquidity एक मसला है property को बेचना एक बहुत लंबी process हो सकती है तो अगर आपको cash की ज़रूरत पढ़ जाती है तो property दौलत बनाने वाली सही asset नहीं है जल्द बाजी में property बेचने के चकर में ऐसा हो सकता है कि आपको market value से बहुत कम में बेचना पढ़े और इसकी वज़ा से आपको नुकसान उठाना पढ़ सकता है अब चलते हैं term पर ट्रेडर मान लेते हैं कि कुछ महिने में शांदार return आ जाएंगे property डेवलप पर भी इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं हलाकि property को डेवलप करने की वज़ा से ये return हासिल करने में थोड़ी देरी हो सकती है अगर आप landlord हैं तो rent की income तुरंत ही generate कर सकते हैं अलाकि कई सालों तक आपके पास आपकी capital का access नहीं होगा capital के मुद्दे पर चलते हैं बाकी की चारों दौलत बनाने वाली assets के मुकाबले में प्रोपर्टी एक ऐसी asset है जो सिर्फ एक asset के अंदर अच्छी खासी investment की डिमान करती है इसका मतलब सिर्फ इतना ही नहीं है कि आपका return सिर्फ इस बात के उपर ही निर्भर करता है कि ये इकलोती asset कैसा perform करेगी बलकि प्रोपर्टी जब बिक्ती नहीं है तब तक आपको दूसरी investment के opportunities आने पर उनका फायदा भी नहीं उठाने देगी पांचवी stage है review यहाँ पर एक reality चेक कीजिए ये बाकी सभी steps के अंदर से सबसे ज़्यादा ज़रूरी step है आप काफी सारा पैसा एक single asset के अंदर invest करने वाले हैं positivity का यहाँ पर कोई रोल नहीं है यहाँ जरूरत है realistic होने के आपके revenue और cost estimate कितने realistic है potential rate of return क्या है क्या debt लेने से potential rate of return बहतर हो सकता है अगर ये बेशने के लिए खरीदने वाली deal है तो profit margin क्या है अगर ये rent के लिए खरीदने वाली deal है तो क्या sensitivity analysis किसी भी area में किसी बात से परदा उठा रही है क्या आपके घर की कीमत और उससे होने वाली कमाई का अनुपात long term average से कम है या जादा अगर आपने बेचने के लिए खरीदना है तो क्या आप कई महिनों तक इतने बड़े amount को एक जगए invest करने के लिए तयार है अगर आपने rent के लिए खरीदना है तो क्या आप इतने बड़े amount को कई सालों तक invest करने के लिए तयार है पैसे invest करने से पहले इन सारे सवालों का जवाब देना बेहत ज़रूरी है अगर आप इस step तक पहुँच चुके हैं और आप अभी भी convinced है कि आप आगे बढ़ सकते हैं तो हो सकता है कि ये एक ऐसी opportunity हो जो आपकी दौलत को बढ़ा सके अगर आप एक property trader है तो आपको अशुर करने की ज़रूरत है कि आपकी property यां खरीदी जा रही है लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आप potential bias को attract करने के लिए क्या कर सकते हैं अगर आप property developer है तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी cost को regularly review कीजिए क्या cost बजट के अंदर है या फिर आप छूटे छूटे खर्चों को नजर अंदास करने लग गये हैं property की कीमत पर भी नजर रखी है क्योंकि इनकी वज़े से किसी भी project के profit potential के उपर सीधा असर पड़ेगा अगर आप एक landlord है तो भी आपको बहुत ध्यान से cost manage करने की जरूरत है लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप sufficient rental income बना रहे हैं आपको किरायदार तो मिल जाएगा लेकिन क्या पता वो वक्त पर किराया ना दे रहा हो तो आप ऐसी situation को सुधारने के लिए क्या तरीका अपनाएंगे क्या आपको किरायदार मिलने में दिक्कत तो नहीं हो रही है अगर ऐसा हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है वेल्थ क्रियेटिंग एसेट से भी ज़्यादा यहां आपको देखना है कि इस तरह की investment कैसा परफॉर्म कर रही है चलिए अप जाते जाते इस एपिसोड में सुनाई गई बातों को एक बार फिर से फ्रेश कर लेते हैं रेकंगनाइज फैसला लीजे कि आपको एक ट्रेडर होना है डेवलपर होना है या फिर लैंडलोड साथी ये भी फैसला लीजे कि आप residential प्रॉपरटी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं या फिर commercial प्रॉपरटी में reward, rate of return का estimate लीजे और देखें कि उधार पर लेने से rate of return बहतर हो सकता है या नहीं risk अगर बेशने के लिए खरीदा है तो profit margin देखें अगर rent के लिए खरीदा है तो sensitivity analysis का इस्तमाल करके अपनी rental income और cost income को assist कीजे research प्रॉपरटी बहुत ज़ादा ill liquid है ये अच्छी खासी investment की demand करती है और इसको एक long term investment की तरह ही देखना चाहिए review क्या ये प्रॉपरटी आपकी जरूरत के हिसाब से है revisit अब क्योंकि इसके अंदर इतनी भारी investment हो रखी होती है तो बेहत जरूरी है कि आप अपने forecasted revenue और cost को regularly review करे अगर आप खेलेंगे ही नहीं तो आप जीतेंगे भी नहीं ये एक छोटा लेकिन जरूरी chapter है इसके अंदर वो सारी चीज़े हैं जो पिछले 9 chapters में हमने की है मुझे लगता है कि stage पर आपने कुछ जरूरी बाते pick up कर लिए होंगे जैसे कि अगर आपको अपने return को maximize करना है तो आपको control लेना होगा और आपको ही अपने investment के fastly लेने होंगे क्योंकि आपके सिवाय आपके पैसे की परवा किसी और को नहीं है पैसे को grow करने के लिए आपको इस wealth बनाने वाली assets के अंदर invest करना होगा लेकिन rate of return और risk के बीश में एक trade-off है जब एक investment opportunity को assess किया जा रहा होता है तो risk के साथ साथ liquidity, term और capital को भी देखने की ज़रूरत होती है compounding आपके हासिल होने वाले return को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती है जिन चार investment opportunity से आप अपना पैसा grow कर सकते है वो है savings account, bonds, shares और property 6R आपको investment decision लेने के लिए एक discipline वाला तरीका देती है और ensure करती हैं कि आपने सारी relevant चीज़ों को account में लिया होगा साथ ही ये भी उमीद है कि आपने गहराई से समझा होगा कि ये चार बड़ी investment की opportunities असल में कैसे काम करती हैं और एक independent investor की तरह आप इनका फायदा कैसे उठा सकते हैं इन सारी चीज़ों से आपको एक जरूरी बात समझनी चाहिए कि investing मुश्किल नहीं है इसके principle बहुत सीधे हैं और इनको apply करना बहुत ज़ादा time consuming नहीं है अलाकि अगर आप एक successful independent investor बनना चाहते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप हर फैसला लेते हुए एक discipline वाली approach अपना है कोई भी इनसान सिर्फ किताब पढ़ने से दौलतमन नहीं हुआ है जब एक इनसान अपनी सीखी हुई knowledge को apply करता है तो ही वो अपने पैसे को grow करने की उमीद रख सकता है क्या आप सच में तयार है आपका पहला key investment decision लेने के लिए हर दिन आपके सामने एक choice होती है क्या आप अपने पैसे को grow करने के लिए action लेंगे या नहीं अगर आपको अपनी financial खुशाली को बहतर करना है तो आपको सो कर उठने के साथ ही पहला कदम लेना पड़ेगा आपको हर सुबह खुच से एक सवाल पूछना है आज मैं अपनी दौलत बढ़ाने के लिए क्या करने वाला हूँ बहुत सारे लोग बहतर होना चाहते हैं लेकिन पहली रुकावट आते ही हार मान लेते हैं वो सब कुछ कैसे करेंगे इसके उपर बिल्कुल भी वक्त ने लगाते हैं और उसके बाद जब कुछ नहीं होता है तो इसमें कोई चौकने वाली बात नहीं है मैं आपसे वो चीज करवा रहा हूँ जो मैंने तब की थी जब मैंने एक इंडिपेंडेंट इंवेस्टर होने का फैसला लिया था मैं आपसे कहता हूँ कि अगले कुछ मिनिट तक मेरी बात को सिर्फ सुनिये मत इन बातों को अपने उपर इतना आसर होने दीजिए कि आप एक्शन के मोड में आ सके मेरा विश्वास कीजे रिवार्ड्स वर्थ होंगे जिस सफर से मैं गुजरा हूँ उस सफर से गुजरने के बाद आप अपनी सोच से ज़ादा दौलत मन तो नहीं होंगे लेकिन ये आपको एक ऐसी पोजिशन में ले जाएगा जहां आने वाले सालों में आप अपनी दौलत को काफी अच्छे तरीके से बढ़ा सकेंगे अगर आप सश्मुश अपने पैसों को ग्रो करना चाहते हैं तो सबसे पहला कदम है अपनी परसनल बैलेंस शीट बनाना आप जो कुछ भी ओन करते हैं उसे जोड लीजिए और जो कुछ भी आपको चुकाना है उसे माइनस कर दीजिए ये आपको बता देगा आप अभी कहां पर खड़े हैं साल में एक बार ऐसा करना एक अच्छा तरीका है आपके पैसों को वक्त के साथ ग्रो होते हुए मॉनिटर करने का पहली बार ये आपको काम जैसा लग सकता है लेकिन मैं गैरेंटी के साथ कह सकता हूँ कि एक साल के बाद आपको कोई नहीं रोक पाएगा क्योंकि आप देखेंगे कि पिछले 12 महिने में आपका कितना पैसा ग्रो हुआ है इसके लिए आपको वो वेल्थ बनाने वाली असेट चुननी है जो आपके लिए सही हो आपका अगला चैलेंज ये हैं कि आपको फैसला लिना है कि आपकी जरूरत के हिसाब से वेल्थ क्रियेटिंग असेट्स की कौन सी फॉर्म आपके लिए सबसे ज़्यादा बहतर है मैंने एपिसोड 3 में हर एक इन्वेस्मेंट ओपोचुरिटी के फीचर्स को बताया था उन्हें याद कीजिए सिर्फ आप ही फैसला ले सकते हैं कि एक ओफर की फ्यूचर रिटर्न को हासिल करने के लिए आपको क्या-क्या सैक्रिवाइस करना होगा आईए अब उन सभी को एक बार फिर से रिवाइस कर लेते हैं सेविंग्स अकाउंट में रिटर्न कम है बॉंड्स में मीडियम है शेर्स में हाई है और प्रॉपर्टी में बहुत हाई प्रॉपर्टी में लिक्विडिटी हमेशा ही एक बड़ी चीज होती है लेकिन शेर्स, बॉंड्स और सेविंग्स में नहीं Savings और bond में risk बहुत बड़ी चीज नहीं होती है लेकिन shares और property में ये एक बड़ी चीज होती है Savings account में term और capital से उतना फरक नहीं पड़ता है लेकिन बाकी तीनों में पड़ता है अपनी investment का चुनाव करने के बाद अपने फैसले पर 6-hour approach लगा कर देखिए जब आप identify कर लेते हैं कि आपकी जरूरत के हिसाब से कौन सी wealth बनाने वाली asset में आप invest करने वाले हैं तब आपको कुछ investment फैसले लेने की जरूरत होती है लेकिन ये भी बेहत जरूरी है कि ऐसा करते हुए आप discipline में रहे 6R approach आपकी decision making process को एक structure देती है और अशोर करती हैं कि आप investment के हर पहलू को systematic तरीके से address करें इसमें पहला stage है opportunity को recognize करना दूसरे stage है potential reward को पहचानना तीसरा stage है risk को assess करना चौथी stage है performance को affect करने वाले दूसरे factors के उपर research करना पांचवी stage में पहली की 4 stage को review करना चछटी stage में अपने investment को regularly revisit करना सबसे पहली stage पर आप opportunity को recognize करते हैं अगर आपकी priority है कि आपको आपके funds inflation के खिलाफ protect करने हैं और आपको cash का access चाहिए तो logical choice है savings account आप जितने ज़्यादा वक्त के लिए अपने funds को invest करने के लिए तयार होंगे interest rate उतना ही ज़्यादा होगा अगर आप high value की transaction या फिर receipt और withdrawal को एक cost effective तरीके से करने के लिए तयार हैं तो भी interest के higher rate मिल सकते हैं bonds आपको लंबे वक्त के लिए income stream दे सकते हैं अगर आप risk कम करना चाहते हैं तो आपको investment grade वाले bond तक ही सीमित रहना चाहिए speculative grade वाले bond आपको ज़्यादा rate of return तो दे सकते हैं लेकिन ये थोड़े risky भी हो सकते हैं अगर आपका objective है आपको future में आपकी दौलत शांदार तरीके से grow करनी है तो share से एक अच्छा option है PE ratio और yield का quick scan आपको आपके interest की company यां पहचानने का जरिया हो सकते हैं दौलत को शांदार तरीके से बढ़ाने के लिए जो opportunity आमतोर पर pursue की जाती है वो है property जब properties के लिए देख रहे होते हैं तब आपको फैसला करना होता है कि आप एक trader होने वाले हैं developer होने वाले हैं या फिर landlord commercial property ज़्यादा महेंगी होती हैं लेकिन अगर आप एक landlord बनना चाहते हैं तो यह आपको ज़्यादा भरोसे मन long term income stream दे सकती हैं investment की opportunity को identify करने के बाद दूसरी stage पर हम अपना ध्यान potential reward की तरफ लेकर जाते हैं अगर आप savings account consider कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखिए real rate of return को check कीजिए bonds आपको savings account के मुकाबले में ज्यादा rate of return offer कर सकते हैं bonds के case में redemption yield check कीजिए इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आप bond को उसका term खत्म होने से पहले ही बेज देते हैं तो आप शायद वो redemption yield हासिल ना कर पाए अगर आप shares में invest कर रहे हैं तो rate of return पता नहीं होता है क्योंकि किसी को भी नहीं पता होता है कि companyya future में कैसे perform करने वाली है return on equity आपको बताता है कि एक company past में अपने shareholders fund को कितना अच्छे तरीके से manage कर पा रहे है return on equity के flow chart को बनाने से आपको company के strength और weakness में एक valuable insight मिल सकती है interest cover और dividend cover आपको company की interest दे पाने की काभिलियत और dividend को maintain करने की काभिलियत में insight दे सकती है market to book ratio आपको एक इशारा दे सकती है कि company के future trading prospect को लेकर investors का क्या नजरिया है return on equity और market to book ratio को value matrix में combine करने से आप देख सकते हैं कि company चारों में से किस combination के अंदर आती है जो की shining star से लेकर space dust तक है forecasted market to book ratio को current market to book ratio के साथ compare करने से आपको share price को assess करने का एक तरीका मिल जाएगा property के case में main चीज है planning cost और revenue की stream का estimate निका लिए अगर आप एक property developer है तो emergency के लिए कुछ पैसे रखिए और छोटे-छोटे मामूली खर्चों की तरफ सतर्क रहें rate of return calculate कीजे देखिए कि अगर आप debt का इस्तमाल करते हैं तो anticipated rate of return बहतर हो सकता है क्या third stage में risk assess किया जाता है अलाकि बहुत सारे लोग savings account को लगभग risk free मानते हैं लेकिन असलियत में ऐसा नहीं है अपने financial institutions को बहुत सावधानी से चुनिए अपनी savings को अलग-अलग institutions में डालना consider कीजिए अगर आप bond से मिलने वाले higher rate of return की तरफ attracted है तो आपके लिए दो बड़े risk है अगर आप bond को उनकी redemption date से पहले बेचने के बारे में सोच रहे हैं तो ये मत बूलिए कि bond की कीमत interest rate में जो बदलाव आता है उससे उल्टी दिशा में जा सकते हैं अगर interest rate बढ़ता है तो हो सकता है bond की कीमत कम हो जाए और इसका उल्टा भी उतना ही सही है issuer default कर सकता है तो हमेशा ही उनकी credit rating चेक कीजिए जब बात आती है shares की तो तीन strategy लगा कर आप risk को बेहत कम कर सकते हैं short term price movement की जगा long term gain पर focus कीजिए अपनी investment को अलग-अलग company हों में डालिए business में invest करने से पहले इस बात का ध्यान रहें कि आपको business का थोड़ा बहुत idea है अगर आप property में invest करने वाले हैं तो risk की तरफ खास ध्यान देनी की ज़रूरत है क्योंकि आप बहुत बड़ा amount एक single asset में invest करने वाले हैं रिस्क को कम करने के लिए सबसे जरूरी चीज है साफधानी से planning करना अगर आप बेशने के लिए खरीदने वाली strategy को अपना रहे हैं तो profit margin चेक कीजिए ताकि आप assure कर सके कि अगर price किसी गलत दिशा में जाता है तो profit margin उसको cover करने के लिए काफी है अगर आप rent करने के लिए खरीदने की strategy अपना रहे हैं तो sensitive analysis आपको simple लेकिन असरदार तरीका दे सकता है आपके rental income और cost estimate को assess करने का 6R approach की पहली 3 stage ही सबसे ज़्यादा वक्त लेती हैं अलाके अगली 3 stage इतना ज़्यादा वक्त नहीं लेती लेकिन ये भी उतनी ही important है चौती stage पर आप investment की performance पर असर डालने वाले दूसरे factors के उपर research करते हैं ये factors है liquidity, term और capital अगर आप savings account में पैसा डाल रहे हैं तो liquidity term और minimum capital requirement के हिसाब से आपको offer किये गए interest rate अलग हो सकते हैं इसलिए terms और conditions देखिए अगर आप bonds में invest करने वाले हैं तो बेहत ज़रूरी हैं कि ये आपकी cash की ज़रूरत को timing और capital investment के हिसाब से match कर सके इसके लिए redemption date और minimum investment confirm कीजे अगर आप एक long term income stream बनाने का सोच रहे हैं तो एक bond ladder बनाना consider कीजे shares काफी liquid होते हैं लेकिन अगर आप इसे बहुत short notice पर बेशने का फैसला लेते हैं तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है तो share खरीदने से पहले ही शुरूरत में अपने objective को तैय कर लीजे कि आप क्या हासिल करना चाहते हैं और कितने वक्त में ताकि आपके पास एक exit करने की strategy हो अगर आप property consider कर रहे हैं तो ध्यान रखिए कि ये चारों wealth बनाने वाली assets में सबसे कम liquid है याद रखिए कि आप एक बहुत बड़ा amount एक single asset के अंदर डालने वाले हैं ये महिने के लिए भी हो सकता है और सालों के लिए भी 5th stage पर आपकी judgment मैदान में उतर थी है आपको देखना होगा कि investment opportunity के performance पर असर डालने वाले general features, potential rewards, जुड़े हुए risk और दूसरे factors के बारे में आपने क्या पता किया है ये फैसला आपको लेना है कि ये investment opportunity आपकी जरूरत को पूरा करती है या नहीं अगर आप पिछली 4 stage के अंदर अच्छे से काम कर रहे थे तो ये फैसला लेना बहुत ज़ादा मुश्किल नहीं होना चाहिए जब आपने फैसला ले लिया है और अपना पैसा लगा दिया है उसके बाद भी process खत्म नहीं होती है हालाद बदल सकते हैं और बदलते ही है 6 stage में आपको अपनी investment regularly revisit करने की जरूरत है मुझे personally लगता है कि महिने में एक बार revisit करना काफी है इससे आपकी time की commitment भी कम रहती है और आपकी investment कैसे return दे रही है ये देखने के लिए ये एक अच्छी exercise भी हो सकती है पिशली 5 stage के अंदर इतनी कड़ी महनत के बाद अपनी सारी महनत पर पानी फेर देना बहुत शर्म की बात होगे तो आपके हाथ में सब कुछ है ये principles, ये opportunities और ये techniques जो आपको एक सफल independent investor बनने में मदद करेंगे और साथ ही आपका पैसा गुरू करने में भी यहाँ पर किताब खत्म होती है और आप मामले को अपने हाथ में लेते हैं बस एक बात याद रखिए अगर आप खेलेंगे नहीं तो आप जीत भी नहीं पाएंगे Essential Tips नमबर एक, एक personal balance sheet बनाईए देखिए कि आपकी इस वक्त वर्थ क्या है और इसके बाद हर साल एक balance sheet बनाईए ताकि आप अपनी progress को monitor कर सके नमबर दो, वो wealth बनाने वाली assets को चुनिए जो आपकी लिए सही हो हर investment opportunities के trade-off और returns को review कीजिए नमबर तीन, 6-hour approach अप्लाई कीजिए जब आप investment opportunities को assess और manage कर रहे हो तो discipline रहिए